हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel CodeHelp. हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 61 पर। लास्ट लेक्चर में सीख लिया कि यार Queue क्या होती है, डबली एंडेड Queue क्या होती है, सर्कुलर Queue क्या होती है, किस प्रकार एसटीएल का यूज आप कर सकते हैं, किस प्रकार इनकी इंप्लीमेंटेशन आप कर सकते हैं बिल्कुल स्क्रैच से क्लास क्रिएट अगर आप करना चाहें, ठीक है। तो वो चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर हम बहुत सारे सवाल सॉल्व करने वाले हैं और आपके Queue वाले कॉन्सेप्ट को एकदम स्ट्रांग बनाने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं अपने पहले सवाल के साथ, वार्म अप करने वाले हैं। तो पहला सवाल कहता है Queue Reversal. पहला सवाल कहता है Queue Reversal. अगर आप ध्यान से देखें क्वेश्चन के अंदर आपको बोला कि आपकी Queue के अंदर ये सारे एलिमेंट पड़े हुए हैं और आपको इनको जस्ट Reverse करना है, ठीक है। क्वेश्चन ने बोला कि आपकी Queue जो है वो कुछ इस प्रकार दिखती है, एक दो तीन चार पाँच छः, ये एलिमेंट हैं। यहाँ पे एलिमेंट है four three one ten two six. इसका नाम लेट से Queue दिया हुआ है। हमें क्या बोला क्वेश्चन ने कि यार ये आपका इनपुट है, आपको इसको जस्ट Reverse करा देना है, यानी यहाँ पर सिक्स होना चाहिए, यहाँ टू होना चाहिए, यहाँ टेन होना चाहिए, वन थ्री फोर। इस प्रकार आपको इस Queue को Reverse करवा देना है। ये आपका आउटपुट है जी। समझ में आ गई? क्वेश्चन ने बोला इनपुट है, मैंने ये दिया हुआ भाई आपको, और आपको मुझे जस्ट Reverse करके देनी है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सेम हमने स्टैक के साथ भी किया था कि स्टैक को Reverse कैसे करते हैं, बहुत आसान था। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ पर अगर हम जाएं तो कंपनी टैग्स के अंदर कुछ कुछ कंपनी, ओहो अमेजॉन का नाम दिया हुआ है, एक्सपेक्टेड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे ऑफ एन है और expected space complexity auxiliary of N है। इस प्रकार हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है। दो सोल्यूशन है मेरे पास। अप्रोच की बात करें भैया, किस प्रकार आपके दिमाग में सोल्यूशन आ रहे हैं अभी समझ में आ जाएगा। बिल्कुल स्क्रैच से पकड़ेंगे इस चीज़ को यार कि दिमाग में सोल्यूशन कैसे आता है, किस प्रकार सोचना होता है। अप्रोच डिस्कस करने से पहले फटाफट अपने स्पॉन्सर को शाउट आउट देते हैं और फिर कंटिन्यू करते हैं।
This video is sponsored by Crio, the world's only work experience based learning platform to learn the latest technical skills. Crio ने एक नई चीज़ लॉन्च की है, इसको हम कहते हैं एक्सटर्नशिप अपॉर्चुनिटी। यहाँ पर ये हेल्प कर रहे हैं डेवलपर्स की to showcase their skills and get placed in top की प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज। और भाई एक्सटर्नशिप्स होता क्या है? Externships are just professional project building opportunities जहाँ पर आप रियल टेक प्रॉब्लम पर काम कर रहे होंगे। So to become a Crio launch developer आपको करना क्या है, आपको सिर्फ एक Coding टेस्ट क्लियर करना है। जब आप उसको क्लियर कर लेते हैं तो आप एक्सटर्नशिप प्रोजेक्ट पर काम करेंगे, अपनी स्किल्स को और एनहांस करेंगे और एक बड़ी कंपनी के अंदर, एक हाई सिटीज कंपनी के अंदर जॉब ग्रैब कर लेंगे। और मज़े की बात यह कि सब कुछ फ्री है, आपको कुछ भी पे नहीं करना है to become a Crio launch developer. आपकी मेहनत ही आपकी ओनली इन्वेस्टमेंट है। आपको करना क्या है, एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, उस लिंक पर आप जाएंगे और अपने Coding असेसमेंट का स्लॉट बुक कर लेंगे, क्लियर करेंगे, एक्सटर्नशिप प्रोजेक्ट करेंगे और फिर प्लेस्ड होके मुझे पार्टी दे देंगे। धन्यवाद।
अब हम बात करते हैं अप्रोच के बारे में।
मैंने बोला मैंने आपको लास्ट में अभी जस्ट एक डेटा स्ट्रक्चर समझाया था जिसको यूज़ करके आप कोई भी ऑर्डर को Reverse कर सकते हैं, है ना। तो मेरी पहली अप्रोच क्या थी, मुझे क्या दिख रहा है, मुझे इसको इसमें करना है, बेसिकली Reverse करना है। और Reverse करने के लिए मैंने आपको डेटा स्ट्रक्चर जस्ट अभी दो वीडियो सिखाया था, है ना। तो मैंने क्या बोला, अगर मैं स्टैक का यूज़ कर लूँ, अगर मैं स्टैक का यूज़ कर लूँ तो, तो मैं इस Queue को Reverse कर दूंगा। भैया कैसे? मुझे ये पता मैं स्टैक के अंदर कोई भी चीज़ डाल के वापस निकालूंगा, कोई भी चीज़ को स्टैक में डाल के अगर वापस निकालूंगा तो उसका ऑर्डर चेंज हो जाएगा। लेट्स से मैं one two three four stack में डालता हूँ तो कैसे जाएगा, वन टू थ्री फोर। अब जब मैं वापस निकालूंगा तो पहले क्या निकला, पहले फोर निकला, फिर थ्री निकला, फिर टू निकला, फिर वन निकला। तो जब डाला था तो था वन टू थ्री फोर, पर जब निकाला है तो फोर थ्री टू वन। तो स्टैक आपका Reverse करने का काम कर देता है। ये बात समझ में आ गई। तो मेरी पहली एल्गो क्या बन जाएगी कि यार क्या करूं, Queue से वन बाय वन एलिमेंट निकालो एंड स्टैक में डालो। ये बात समझ में आ गई। फिर उसका सेकंड स्टेप क्या कहता है कि यार स्टैक से वन बाय वन एलिमेंट निकालो एंड Queue में डालो। इन शॉर्ट काम हो गया, डन। इतना ही करना है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी लगी है, दो ट्रेवर्सल है, O of N plus O of N. Time complexity क्या आ गई, O of N. Time complexity क्या आ गई, O of N. N is basically number of element in the queue. और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है भाई, मैंने एक स्टैक क्रिएट कर लिया एन साइज का, O of N. In short जो मेरे क्वेश्चन ने डिमांड की थी मैंने उस प्रकार का एक सोल्यूशन बना दिया। समझ में आ गई चीज़। तो इन शॉर्ट अगर मैं ध्यान से देखूँ इस वाले के बारे में तो लेट से मैंने यहाँ पर एक स्टैक बना दिया, तो स्टैक में पहले फोर आएगा, फोर आ गया, फिर three one ten two six, three one ten two six, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, पहला स्टेप तो हो गया, पहला स्टेप क्या था, Queue से स्टैक में डालो। अब मैंने क्या बोला, अब वापस इसी स्टैक से निकालो और Queue में डालो। तो सिक्स निकाल के यहाँ पे क्या आ गया, सिक्स आ गया, टू निकाल के यहाँ पे क्या आ गया, टू आ गया, टेन निकाल के यहाँ पे क्या आ गया, टेन आ गया, वन निकाल के यहाँ पे क्या आ गया, वन आ गया, थ्री निकाल के यहाँ पे क्या आ गया, थ्री आ गया, फोर निकाल के यहाँ पे क्या फोर आ गया। कंपेयर कर लो इन दोनों को भाई, सेम चीज़ है। तो पहली अप्रोच तो आपको समझ में आ गई यार, स्टैक का यूज़ करके कर सकता हूँ। सेकंड अप्रोच, हम लोग स्टैक का यूज़ कर सकते हैं तो रिकर्जन से भी तो हो सकता है, रिकर्जन से भी तो हो सकता है, तो रिकर्जन के द्वारा भी सॉल्व किया जा सकता है इसको। तो अगर क्वेश्चन ये कहता है कि ये एक Queue है, इसके अंदर मान लो कुछ एलिमेंट है four two one five six कुछ भी ऐसा है ना, इस प्रकार का मेरा इनपुट पड़ा हुआ है, तो रिकर्जन के द्वारा भी तो हो सकता है। मैंने क्या बोला, रिकर्जन का मतलब क्या होता है कि दोस्त एक केस सॉल्व कर दो, बाकी तो मैं अपने आप कर दूंगा, एक केस सॉल्व कर दो, बाकी रिकर्जन संभाल लेगा। ये हमने सीखा अपने रिकर्जन प्लेलिस्ट के अंदर। तो हमने क्या बोला, एक केस सॉल्व कर लेते हैं और बाकी रिकर्जन अपने आप सॉल्व कर देगा। तो मैंने क्या बोला, फोर को बाहर निकाल लो, मैंने बोला फोर को साइड में रख लो, फोर को साइड में रख लो, और जो बाकी पार्ट है ना, जो बाकी पार्ट है, बाकी पार्ट क्या है, बाकी पार्ट ये है two three one five six. Recursion को बोलो, रिकर्जन को बोलो उनको Reverse करा के लाए, हमारी जिम्मेदारी नहीं, रिकर्जन अपने आप कर देगा। रिकर्जन भाई Reverse करा के लाओ। तो रिकर्जन जब वापस आया उसने क्या दे दिया मुझे, इनको Reverse करके दे दिया।
उसने क्या दे दिया मुझे, इसको Reverse करके दे दिया कि यहाँ पे सिक्स आ गया, फाइव आ गया, वन आ गया, थ्री आ गया, टू आ गया, ठीक है। अब जब आप यहाँ से वापस जाएंगे, अब जहाँ से वापस जाएंगे तो वापस जाते हुए मैंने क्या बोला, फोर को यार डाल देना इसमें, जो भी आपका सोल्यूशन है ना ये six five one three two, तो मैंने क्या बोला, ये रहा six five one three two, वापस जाते हुए मैंने क्या बोला इसमें फोर भी लगा देना, तो आपका आंसर जो है रिटर्न हो गया वो क्या हो गया भाई, six five one three two और फोर। समझ में आई? तो हमारे पास दो अप्रोचेज हैं भाई, मैं चाहूँ तो मैं स्टैक से कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो मैं रिकर्जन से कर सकता हूँ। दोनों चीज़ आपको समझ में आ चुकी है ना। स्टैक के टाइम पे हमने जब मैं स्टैक पढ़ा तो रिकर्जन से Reverse करना सीख लिया था। तो मैं एक बार यहाँ पे स्टैक वाली अप्रोच, जो अप्रोच नंबर वन है उसके द्वारा सॉल्व करने का ट्राई करते हैं। मैंने बोला मैंने एक स्टैक ले लिया, stack of int type S. अब मेरी एल्गोरिथम क्या कहती है कि यार Queue में सारे एलिमेंट निकालो और वो सारे स्टैक में डाल दो, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि वाइल जब तक मेरी Queue एम्प्टी नहीं होती तब तक मैं सारे एलिमेंट निकालता रहूँगा और स्टैक में डालता रहूँगा। मैंने बोला int element is equals to queue dot front queue dot pop, और मुझे स्टैक में पुश करना है। स्टैक में पुश कर दिया मैंने ये एलिमेंट इस प्रकार। ये पहला स्टेप था। सेकंड स्टेप क्या था कि स्टैक से निकालते रहो और Queue में डालते रहो। तो मैंने बोला जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं होता, जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं होता मैं एलिमेंट निकालता रहूँगा, S dot top dot pop, और Queue में डालता रहूँगा ये भाई Queue डॉट पुश, ठीक है। और मैंने इस आंसर को रिटर्न कर दिया, रिटर्न Queue, ठीक है। इसको रन करके देख लेते हैं भाई एक बार, इसको रन करके देख लेते हैं, सही चल रहा है। इसको सबमिट करके भी देख लेते हैं भाई, सबमिट करके देख लेते हैं एक बार, तो प्रॉब्लम सॉल्व सक्सेसफुली, ठीक है। तो ये सारे के सारे टेस्ट केसेस हमने पास कर लिए हैं, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार हमें समझ में आ गया कि मेरे पास दो तरीके हैं भाई, मैं स्टैक का यूज़ करना चाहूँ मैं स्टैक का यूज़ कर सकता हूँ, और मैं रिकर्जन का यूज़ करना चाहूँ मैं रिकर्जन का यूज़ कर सकता हूँ। बहुत बढ़िया। स्टैक वाली complexity, time complexity, space complexity मैंने बता दी। रिकर्जन में टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो आपको नजर आ ही रही है यार, ऑफ एन है, है ना। एक बार आप स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी नजर मारेंगे, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी नजर मारेंगे, होमवर्क मुझे बताएंगे, वैसे तो आपको पता ही है बट फिर भी एक राउंड नजर मारेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन हमारा है कि find first negative integer in every window of size K. तो मेरे पास एक एरे है यार, इसके अंदर कुछ इस प्रकार एलिमेंट पड़े हैं, minus eight, two, three, minus six, ten. मुझे विंडो साइज के के द्वारा दिया गया है कि यार दो की विंडो में, तो उसने मुझसे बोला कि यार दो साइज की विंडो में मुझे जो पहला नेगेटिव एलिमेंट आएगा ना वो बता देना बस। तो मैंने पहली दो साइज की विंडो निकाली, तो ये आपकी स्टार्टिंग दो साइज की विंडो है, इसमें दो एलिमेंट आ गए ना। इसका आंसर क्या आता है, पहला नेगेटिव नंबर क्या है, माइनस आठ। फिर उसके बाद क्या है भैया, अगली दो साइज की विंडो कौन सी है, ये वाली है, इसके अंदर पहला नेगेटिव नंबर क्या है, नेगेटिव नंबर ही नहीं है। अगर नेगेटिव नंबर नहीं है तो आंसर जीरो ले लेना।
फिर मैं आगे गया कि अगर ये वाली दो साइज़ की विंडो की बात करूँ तो इसमें पहला नेगेटिव नंबर क्या है, इसमें पहला नेगेटिव नंबर माइनस सिक्स है। उसी प्रकार अगर मैं ये वाली दो साइज़ की विंडो उठा लूँ तो इसमें पहला नेगेटिव नंबर क्या आ रहा है, इसमें पहला नेगेटिव नंबर माइनस सिक्स आ रहा है। तो जो मेरा आंसर हो गया वो इस प्रकार हो गया कि माइनस आठ zero minus six minus six, ठीक है। तो इस प्रकार आप एक विंडो प्रोसेस करते जा रहे हैं और उसमें देख रहे हैं कि पहला नेगेटिव नंबर कौन सा है, ठीक है। इसको हम इस प्रकार एक स्लाइडिंग विंडो वाली अप्रोच के द्वारा सॉल्व करने वाले हैं। मैंने क्या बोला कि मेरे को आंसर निकालना है, मुझे इसको सॉल्व करना है, तो मेरी अप्रोच किस प्रकार होने वाली है, मेरी अप्रोच किस प्रकार होने वाली है, चलो सोचते हैं। तो मैंने क्या बोला, मैंने रिसेंटली एक डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा था डबली एंडेड Queue वाला, तो उसका मैं प्रयोग करके देखता हूँ और कैसे सॉल्व करना है ये समझते हैं। उसका मैं प्रयोग करता हूँ और मैं समझता हूँ किस प्रकार मुझे इसको सॉल्व करना है। चलो, तो मैंने क्या बोला, अगर मैं एक डबली एंडेड Queue बना लूँ, अगर मैं एक डबली एंडेड Queue बना लूँ और उसमें क्या करूँगा, उसमें क्या करूँगा, पहले फर्स्ट के एलिमेंट डाल देता हूँ, पहले उसमें फर्स्ट के एलिमेंट्स डाल देता हूँ, ठीक है। तो उसमें मतलब फर्स्ट के मतलब जो आपकी पहली विंडो है, पहली विंडो आ जाएगी। मैंने यहाँ पे लिख दिया फर्स्ट विंडो यहाँ पे आ गई, फर्स्ट विंडो यहाँ पे आ गई, ठीक है। उस फर्स्ट विंडो का कोई आंसर होगा यार, उस फर्स्ट विंडो का कोई आंसर होगा, वो देख लेना। उसके बाद मैं क्या करूँगा, आपकी पहली विंडो तो यहाँ पे आ गई, ये आ गई, बट अगर आप ध्यान से देखें जब अगली विंडो में जाते हैं तो क्या होता है, जब भी आप अगली विंडो में जाते हैं तो क्या होता है, एक नया नंबर ऐड होता है और एक नया नंबर रिमूव होता है। इसी प्रकार मैं इस विंडो की बात करूं तो एक नया नंबर ऐड हो गया, एक पुराना नंबर रिमूव हो गया। उसी प्रकार मैं इस विंडो की अगर बात करूं तो एक नया नंबर इस विंडो में आ गया और एक पुराना नंबर रिमूव हो गया। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? तो डबल एंडेड Queue क्यों यूज करी है? क्योंकि मुझे पता है डबल एंडेड Queue में जब एक नया नंबर ऐड होगा तो मैं उसको क्या बोलूंगा, पुश बैक, कि यार ये तो इस तरफ से ऐड हो गया, और एक नंबर रिमूव होगा तो उसके मैं क्या बोलूंगा, पॉप फ्रंट। ये तो चाहिए था मुझे, ये तो चाहिए था ना मुझे, तो मैंने इस प्रकार से ही इसको यूज़ कर लिया। आप कोई और डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करना चाहते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे को इसमें मज़ा आ रहा है, मैंने ये यूज़ कर लिया भाई, ठीक है। तो इस प्रकार मैंने सोचा और मुझे क्या लगा कि मैंने पहली के की विंडो तो मैंने इस प्रकार फोर लूप के द्वारा लिख ली होगी। अब आगे क्या करूंगा मैं, आगे क्या करूंगा, कुछ इस प्रकार का एक लूप लगा दूंगा, कुछ इस प्रकार का एक लूप लगा दूंगा जिसमें एक नंबर ऐड होगा और एक नंबर रिमूव होगा और इसके अंदर मैं किसी लॉजिक के द्वारा अपना आंसर निकाल दूंगा। भैया वो लॉजिक क्या होने वाला है? मैंने बोला यार जो भी फ्रंट में, जो भी फ्रंट में एलिमेंट होगा वही मेरा आंसर होगा भाई, क्योंकि मैंने बोला ना मुझे First negative integer चाहिए, तो अगर मुझे फर्स्ट देखना तो मुझे फ्रंट से देखना पड़ेगा, First negative integer मुझे फ्रंट से मिलने वाला है, है ना। दोबारा अप्रोच को समझते हैं। मैंने बोला पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप ये है कि मैं फर्स्ट के साइज विंडो को प्रोसेस कर लूँ, फर्स्ट के साइज विंडो को प्रोसेस कर लूँ। तो मेरे पास एक डबली एंडेड Queue है, ठीक है, और मैंने क्या बोला इसके अंदर शुरू के साइज की विंडो को प्रोसेस कर लेता हूँ। तो मैंने क्या देखा, पहला नंबर जो है नेगेटिव है। बेसिकली मुझे आंसर क्या चाहिए, मुझे सिर्फ नेगेटिव नंबर चाहिए ना, तो मैं सिर्फ नेगेटिव नंबर को इस Queue के अंदर डालूंगा, बाकी नंबर डालूंगा नहीं। तो मैंने बोला क्या तुम नेगेटिव हो, उसने बोला हाँ हम नेगेटिव हैं। तो अगर तुम नेगेटिव हो तो तुम्हारा इंडेक्स में स्टोर करा लूंगा यार, जीरो वन, यहाँ पे अच्छा सा एक कलर चूज करते हैं, जीरो वन टू थ्री फोर। तो उसने बोला कि हाँ भाई नेगेटिव हूँ, माइनस एट ने बोला, तो तुम अगर नेगेटिव हो तो मैंने यहाँ पे जीरो स्टोर करा लिया, जो कि बेसिकली इस माइनस एट का इंडेक्स है, ठीक है। अब ये के टू साइज की थी, मतलब पहली विंडो ये थी, तो इसके अंदर टू को पूछे क्या तुम नेगेटिव हो, उसने बोला नहीं मैं नेगेटिव नहीं हूँ। तो इन शॉर्ट पहली विंडो प्रोसेस करते हुए आपके डबली एंडेड Queue में सिर्फ एक ही एलिमेंट था, ठीक है। फिर मैंने क्या किया कि मुझे आंसर निकालना है, एक आंसर रख लो यार। तो आंसर हमेशा क्या होने वाला है, जो भी फ्रंट से मैं देखूंगा ना यार, जो भी फ्रंट से मैं देखूंगा वही मेरा आंसर होगा। तो मैंने क्या बोला, डी क्यू का फ्रंट स्टोर कर ले भाई, समझ आ गई, एक आंसर तो निकल गया। हो सकता है कि मान लो एक भी नेगेटिव एलिमेंट ना हो, तो उस केस में आपका आंसर क्या हो जाएगा, उस केस में आपका आंसर क्या हो जाएगा, या तो डी क्यू डॉट फ्रंट होगा या फिर जीरो होगा। अगर मान लो कि आपके डी क्यू के अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है तो उस केस के अंदर आपका आंसर जीरो स्टोर हो जाएगा। समझ में आ गई। अब आगे बढ़ते हैं, नाउ प्रोसेसिंग आगे वाली विंडोज, नाउ प्रोसेसिंग आगे वाली विंडोज, है ना, समझ गए। फटाफट लिख देते हैं आपके लिए ताकि आपको और आसानी हो। अब मुझे क्या दिखा कि एग्जाम्पल के अंदर क्या था, एग्जाम्पल के अंदर minus eight, two, three, minus six और टेन था। मैंने अब तक क्या किया, मैंने ये वाली विंडो प्रोसेस कर ली है। अब जो है मैं आया हूँ, अब मैं आया हूँ इस वाली विंडो पर, अब मैं आया हूँ इस वाली विंडो पे। इसमें मुझे क्या पता है, इसमें मुझे ये पता है कि मैं यार एक एलिमेंट मुझे रिमूव करना पड़ सकता है, ठीक है। तो मैंने सबसे पहले एक रिमूवल वाला लॉजिक लिख लिया, सबसे पहले मैंने एक रिमूवल वाला लॉजिक लिख लिया। तो बेसिकली अब मैं क्या करने वाला हूँ, एक फोर लूप लगाऊंगा जो कि आपका केथ इंडेक्स है, केथ इंडेक्स से लेके आपके एन माइनस इंडेक्स तक चलेगा। तो मैंने एक लूप लगा दिया जो कि आपका केथ इंडेक्स से लेके लेस देन एन तक चलने वाला है। तो इसके अंदर मैंने क्या बोला कि रिमूवल वाला लॉजिक लिखो पहले तो, कि जो एलिमेंट इस विंडो में नहीं आते हैं उनको रिमूव कर दो, है ना। जैसे इस वाले केस में विंडो आपकी टू कॉमा थ्री है, माइनस एट तो इसमें आता ही नहीं है, उसको रिमूव कर दो डबल एंडेड Queue से। तो रिमूवल का लॉजिक लिख दिया कि भाई ऐसा करो, इफ जो भी एलिमेंट आपका यहाँ पड़ा हुआ है, इफ जो भी एलिमेंट आपका डी क्यू डॉट फ्रंट पे पड़ा हुआ है, डी क्यू डॉट फ्रंट पे पड़ा हुआ है, उस क्या पड़ा हुआ है, एक इंडेक्स ही पड़ा होगा, माइनस करंट इंडेक्स, अगर ये ग्रेटर देन इक्वल टू के है तो भाई इसको पॉप करा देना, पॉप फ्रंट करा देना। लिख दिया लॉजिक, बहुत बढ़िया। भैया ये greater than equal to के क्या है, तो बेसिकली मैंने ये चेक किया है कि मेरा कोई करंट इंडेक्स होगा, लेट से इस केस में मेरा करंट इंडेक्स आई होगा यहाँ पर, तो मैंने इस आई को कंपेयर करा लिया जो भी मेरा डी क्यू के अंदर इंडेक्स स्टोर्ड है। तो हमारा इंडेक्स क्या स्टोर्ड था, ये जीरो स्टोर्ड था। समझ आ गई। तो मैंने उसको रिमूव कर दिया। फिर क्या करना है, मुझे एडिशन करना है। एडिशन किसका करना है, जो भी मेरा करंट इंडेक्स है, इस केस में आई जो है मेरा करंट इंडेक्स है। तो सिंपल चीज़ है, चेक कर लो यार क्या आपकी जो आई वाली वैल्यू है वो नेगेटिव है, अगर वो नेगेटिव है तो सिंपल उसका इंडेक्स स्टोर कर लो भाई, उसका इंडेक्स स्टोर कर लो भाई, सिंपल।
ठीक है, इतना काम आपने कर लिया और फिर सिंपल अपना आंसर स्टोर कर लो भाई। आंसर आपका दो चीज़ में कुछ हो सकता है, अगर आपका D Q dot size greater than zero है, यानी कोई ना कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है डब्ल्यू हंड्रेड Queue में, तो सिंपल आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी Queue का फ्रंट। अगर मान लो साइज जो है वो इक्वल टू जीरो है तो आंसर क्या होगा, जीरो हो गया, हो गया सॉल्व। थोड़ा लंबा लग सकता है कोड करते करते आपको ये समझ में आ जाएंगे, टेंशन ना लें। तो मैंने क्या बोला, सबसे पहले तो मुझे डब्ल्यू हंड्रेड Queue चाहिए, डब्ल्यू हंड्रेड Queue चाहिए किस टाइप की, मैंने बोला कि डेटा किस टाइप का, डेटा भाई लॉन्ग लॉन्ग इंट टाइप का। तो मैंने बोला लॉन्ग लॉन्ग इंट टाइप की दे दो मुझे, इसका नाम रख दो डी Queue. फिर मैंने बोला मुझे एक आंसर बनाना है इस टाइप का, इसके अंदर आंसर स्टोर करूंगा इसके अंदर, बहुत बढ़िया, ये भी कर लिया। अब मैंने क्या बोला, प्रोसेस करो first window of K size, ठीक है। तो मैंने एक लूप चलाया, for int I is equal to zero, I less than K, I plus plus, K जो है वो तो कैप्स में है। इसके अंदर मुझे क्या करना था, इसके अंदर मुझे बस चेक करना है कि अगर मेरा करंट एलिमेंट जो है if A of I less than zero negative है तो मुझे क्या करना है, उसके इंडेक्स को अपने डब्ल्यू हंड्रेड Queue में स्टोर करना है, D Q dot push back I, खत्म हो गया पहले एलिमेंट प्रोसेस। अब एक बार आंसर निकाल लो, store answer of first K sized window कैसे निकलेगा, सिंपल है, if D Q dot size is greater than zero, यानी कि अंदर कोई ना कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है, तो इस केस में answer is equals to A of D Q dot front, ठीक है। एल्स, एल्स वाला केस क्या कहता है कि यार यानी कोई एलिमेंट बचा ही नहीं है, एलिमेंट कोई पड़ा ही नहीं है, तो आंसर डॉट नहीं आएगा दोस्त, यहाँ पे आंसर डॉट पुश बैक आएगा, वेक्टर है ना वो। उसी प्रकार answer dot push back zero, इतना हो गया। फिर मैंने क्या बोला कि बाकी विंडोज़ को भी चेक करो यार, प्रोसेस फॉर रिमेनिंग विंडोज़। मैंने क्या किया, एक लूप चलाता हूँ, int I is equals to K से कहाँ तक, आई लेस देन एन तक, एन क्या है, एन कैप्स में है, आई प्लस प्लस। इसमें मुझे क्या करना है, पहला पार्ट रिमूवल वाला होना चाहिए। तो मैंने क्या बोला कि यार इफ, मुझे क्या चेक करना था, मुझे क्या चेक करना था, if D Q dot front यानी जो इंडेक्स पड़ा हुआ है माइनस आई, उल्टा करना चाहिए क्योंकि आई जो है बड़ा बड़ा होगा, है ना, आई जो है वो बड़ा होगा, तो I minus D Q dot front अगर greater than equal to K है तो इसका मतलब भैया आप जो हैं वो विंडो से बाहर के हैं, मतलब के आप करंट के साइज विंडो में नहीं आते, तो आपको मुझे हटाना पड़ेगा। इसको चेक करने से पहले एक बार चेक करना कि डी Queue जो है एम्प्टी ना हो यार, मतलब डी Queue जो है वो एम्प्टी ना हो, बिल्कुल सही, D Q dot E M T P, ठीक है, एंड ये ठीक है, ताकि मतलब ये मैं, मैं ये नहीं चाहता कि डी Queue एम्प्टी और मैं उसका फ्रंट एंड एक्सेस करना चाह रहा हूँ, है ना, बेवकूफ़ी हो जाएगी। तो पहले मैंने चेक कर लिया एम्प्टी नहीं होनी चाहिए। इस केस के अंदर मैंने क्या बोला, इस केस के अंदर डी Queue भाई पॉप फ्रंट कर देना, बहुत बढ़िया। ठीक है, अगला केस अगला केस मैं बात कर रहा हूँ एडिशन के बारे में, कि मुझे एडिशन भी तो करना है किसी एलिमेंट का, करंट एलिमेंट का। तो मैंने करंट एलिमेंट को बस सिंपल पूछा कि भाई क्या तू जो है नेगेटिव नंबर है? उसने बोला हाँ। अगर उसने हाँ बोला तो मैंने बोला D Q dot push back I. बहुत बढ़िया। अब मैं सिंपल आंसर स्टोर कराने आया कि आंसर स्टोर करा लो, तो मैंने सिंपल अपना ये सिंपल जो लॉजिक ऊपर लिखा हुआ था ये चिपका दिया यहाँ पे। ठीक है, तो इस प्रकार आपने आंसर भी स्टोर कर लिया। अब हम एक बार फटाफट आगे बढ़ जाते हैं कि यार आंसर भी स्टोर हो गया, अब आंसर को रिटर्न करा देता हूँ। तो रिटर्न आंसर, ठीक है, इसको एक बार रन करके देख लेते हैं भाई, इसको एक बार रन करके देख लेते हैं। यही एल्गोरिथम हमारी, ये हमने लिखा था यहाँ पे आईपैड के ऊपर है, ये सेम चीज़ है ना। रन करके देखते हैं, छोटा सा आ रहा है कहीं पे, क्या कह रहा है ये कि के वॉज नॉट डिक्लेयर्ड, के जो है वो बड़ा के है यार। अब रन करके देखो, अब रन करके देखो, आंसर सही आ रहा है। मैंने बोला सबमिट करके देखो, सबमिट करके देखो फटाफट। ओहो, दस हज़ार टेस्ट केसेस, वाओ। तो इस प्रकार आपने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया। एल्गोरिथम दोबारा समझा देते हैं एक बार। हमने क्या बोला कि यार आपको ना एक एरे दिया हुआ है इस प्रकार का कि एरे के अंदर minus eight comma two comma three comma minus six comma ten इस प्रकार एलिमेंट है। तो क्वेश्चन ने क्या बोला कि जो विंडो है वो दो साइज की है, के is equal to. तो जो पहली विंडो होगी वो ये होगी। तो मैंने क्या बोला, ऐसा करो पहला स्टेप बनाओ जहाँ तुम फर्स्ट विंडो को प्रोसेस करते हो, जहाँ तुम फर्स्ट विंडो को प्रोसेस करते हो। फर्स्ट विंडो को प्रोसेस करने का क्या मतलब है? मैंने बोला एक डबली एंडेड Queue बनाओ यार, एक डबली एंडेड Queue बनाओ, उसमें जो जो नेगेटिव नंबर है वो सारे स्टोर कर लो डबल एंडेड Queue के अंदर। ठीक है भैया, नेगेटिव क्यों पॉजिटिव क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि भाई क्वेश्चन ही कह रहा है कि मुझे सिर्फ नेगेटिव नंबर में इंटरेस्ट है, बाकी में इंटरेस्ट नहीं है। तो मैंने बोला जो भी नेगेटिव नंबर है ना उन सबके इंडेक्सेस आप इस डबली एंडेड Queue में स्टोर कर लो। ठीक है, तो आपने वो सारे इंडेक्सेस स्टोर कर लिए होंगे पहली विंडो के लिए, कर लिए। उसके बाद मैंने क्या बोला, आंसर निकाल लेना भाई, जो भी पहले की विंडो का, फर्स्ट के साइज विंडो का आंसर निकाल लेना। ये बात समझ में आ गई। अब मैंने क्या बोला, आप आगे बढ़ेंगे। मैंने क्या बोला कि आप एक फोर लूप चलाओ के से लेके एन तक, ये इंडेक्सेस हैं भाई। तो इन शॉर्ट मैंने बोला यहाँ से यहाँ तक के लिए एक लूप चला दो, यहाँ से यहाँ तक लूप चला दो, जिसमें बाकी सारी विंडोज़ को हम प्रोसेस करेंगे। तो अगली विंडो जो बनती है वो ये बनती है। जब नई विंडो बनती है तो क्या होता है कि पुरानी विंडो का एक एलिमेंट रिमूव होता है और एक नया एलिमेंट ऐड होता है, एक रिमूवल होगा। तो रिमूवल के अंदर लॉजिक लिख दिया यहाँ पे, ये रिमूवल लॉजिक है। फिर हमने क्या बोला, एक नया एलिमेंट ऐड होता है, तो एडिशन का एक लॉजिक लिख दिया, ये लिख दिया भाई नया एडिशन का लॉजिक। अब जो नई विंडो बनी है उसका एक आंसर निकालना पड़ेगा भाई, तो ये आंसर निकालने का लॉजिक लिख दिया। सब कुछ स्टेप बाय स्टेप है, नॉर्मल जो दिमाग में आ रहा है वही कर रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा नहीं कर रहे, सिंपल है। ठीक है, एक बार ये चीज़ हो सकता है किसी बच्चों को लगे क्या ही लिख दिया, क्या ही दिमाग लगा दिया, कुछ भी नहीं है दोस्त। इसका सिंपल सिंपल ये मतलब है कि जो भी चीज़ यहाँ पे फ्रंट में पड़ी हुई है, जो भी चीज़ फ्रंट में पड़ी हुई है, क्या वो करंट वाली के साइज विंडो में आती है कि नहीं आती।
क्या वो करंट वाली केस विंडो में आती है कि नहीं आती? आती होगी तो रख लो, नहीं आती हो तो हटा दो, सिंपल सा लॉजिक है ना। ध्यान रखें इस क्वेश्चन के बारे में, इसको खुद ही प्रैक्टिस करें और मजा आएगा। भैया क्या ये ऑप्टिमल अप्रोच है जिससे हमने सॉल्व किया है? मैंने बोला नहीं यार, बिल्कुल भी ऑप्टिमल अप्रोच नहीं है ये, ये ऑप्टिमल अप्रोच नहीं है भाई, ठीक है। हम क्यूज पढ़ रहे थे तो मैं थोड़ा क्यूज की एप्लीकेशन पर बेसिक दर्शाना चाह रहा हूँ कि आप हम Queue किस प्रकार अप्लाई करने वाले हैं। इसकी ऑप्टिमल अप्रोच कुछ और है, वो आपके लिए होमवर्क है। मेरा इंटेंट यहाँ पर यह है कि मैं आपको क्यूज के द्वारा इसको सॉल्व करना सिखाऊं। ऑप्टिमल अप्रोच यहाँ पे आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। इसको देखेंगे एक बार। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कहता है reverse first K element of Queue. क्या मतलब है इस बात का, लिख लेते हैं। Reverse first K elements of Queue, ठीक है। क्या कहता है क्वेश्चन भाई? क्वेश्चन ने कहा कि मेरे पास ना Queue में कुछ एलिमेंट पड़े होंगे, let's say one two three four five, और लेट्स से के की वैल्यू जो है वो थ्री है। तो उसने क्या बोला कि यार ये मेरा इनपुट होगा कि ये मेरी Queue में एलिमेंट पड़े हैं और इस प्रकार के की वैल्यू थ्री है। उसने मुझे बोला फर्स्ट के एलिमेंट, यानी ये शुरू के तीन एलिमेंट को Reverse कर दो, इनको Reverse कर दो। तो मेरा आउटपुट किस प्रकार आ गया? आउटपुट आ गया थ्री टू वन, यानी इस पार्ट को आपने Reverse कर दिया और ये एज इट इज आपने उतार दिया। तो ये मेरा आउटपुट है भाई। मैं चाहता हूँ कि मुझे इस प्रकार का आउटपुट मिल जाए। मैंने बोला Reverse करने की कह रहा है भाई, ये तो स्टैक कर देगा, ये तो स्टैक कर देगा भाई। तो इन शॉर्ट एक एल्गोरिथम बनाते हैं फटाफट, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, कुछ भी इसमें जादू मंत्र नहीं है। फटाफट यहाँ पे एल्गोरिथम बना लेते हैं। तो मैंने क्या बोला, मुझे फर्स्ट के एलिमेंट Reverse करने हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, पहला स्टेप क्या करता हूँ, fetch first K element from queue, जो आपकी Queue है, एंड पुट इनटू स्टैक। समझ में आ गई? तो इससे क्या होगा, इसके बाद क्या होगा कि आपने ये तीनों एलिमेंट फेच करके स्टैक में डाल लिया, तो Queue में सिर्फ ये बचा। तो आपकी Queue अब इस प्रकार की है, Queue में सिर्फ दो एलिमेंट बचे हैं, फोर और एक फाइव। और जो आपका स्टैक है उसके अंदर तीन एलिमेंट है, पहले आपने वन डाला, फिर टू डाला, फिर थ्री डाला। तो ये आपका वन आया, ये आपका टू आया और ये आपका थ्री आया। चलो आगे बढ़ जाते हैं। सेकंड स्टेप क्या कहता है कि यार फेच बेसिकली Reverse करना है तो स्टैक से निकाल के वापस डाल दो, Reverse हो जाएंगे। Fetch element from stack and put into queue, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपकी Queue का जो अब स्टेटस है वो इस प्रकार का है कि भाई यहाँ फोर पड़ा है, यहाँ फाइव पड़ा है, और स्टैक से आपने थ्री निकाला पहले, तो ठीक है यहाँ थ्री आ गया। फिर आपने टू निकाला होगा तो यहाँ पे टू आ गया, फिर आपने वन निकाला होगा तो यहाँ पे वन आ गया। बहुत बढ़िया। बट मैं तो ऐसा कुछ चाहता हूँ ना कि थ्री टू वन और फोर फाइव पीछे होना चाहिए। मैंने बोला हो जाएगा। थर्ड स्टेप, अगर ये जो साइज़ है ये के है और ये जो साइज़ है ये एन है, तो ये साइज़ क्या हो गया, एन माइनस के हो गया। तो मुझे क्या करना है, मुझे एन माइनस के नंबर्स को यहाँ से उठा के पीछे लाना है। तो थर्ड स्टेप क्या कहता है, थर्ड स्टेप क्या कहता है कि भाई fetch n minus k, fetch first n minus k element from queue and push back कि भाई शुरू से निकालो, पीछे से डाल दो। तो अब आपका आंसर क्या हो गया? आपका आंसर हो गया थ्री टू वन और फिर आपने फोर डाला होगा, फिर फाइव डाला होगा, फोर फाइव ये तो चाहिए था, यही तो रिक्वायर्ड था भाई, three two one four five, ये देख लो। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तब यहाँ ईजी भी लिखा हुआ मतलब ऐसा कोई इसमें खतरनाक है नहीं। तो एल्गो वाइज अगर मुझे यहाँ पे लिखना हो, आपको बताना हो तो कुछ भी नहीं है एल्गो यार, एल्गो बहुत आसान है। स्टेप वन की बात करते हैं, स्टेप वन क्या कहता है? स्टेप वन कहता है कि स्टार्टिंग के एलिमेंट उठाओ और स्टैक में डालो कि यार pop first k from queue and put into stack. तो एक स्टैक बना लेते हैं, स्टैक इंट एस, आपने एक स्टैक बना लिया। आपने बोला एक लूप चलाता हूँ, कहाँ से कहाँ तक, बेसिकली के टाइम चलाना है। इसमें क्या किया आपने, एक वैल्यू निकाली, वैल्यू क्या हो गई, जो भी Queue के फ्रंट में पड़ा हुआ है, ठीक है, Queue को पॉप कर दिया और आपने वो स्टैक में डाल दी। इस टाइम अभी पहले क्वेश्चन के अंदर हम देख चुके हैं सेम चीज़ है ना, तो ये वैल्यू आपने स्टैक में डाल दी। चलो पहला काम तो आपने कर दिया। सेकंड स्टेप क्या कहता है, स्टेप टू क्या आता है, स्टेप टू कहता है fetch from stack and push into queue. तो इसका मतलब क्या है, मैंने बोला जब तक स्टैक एम्प्टी नहीं होता, while S dot S empty, तब तक मुझे क्या करना है, वैल्यू निकालो, int value is equal to S dot top, S को पॉप कर दो और इसको Queue में डाल दो, Queue डॉट पुश, ये वाली वैल्यू। स्टेप टू भी हो गया। अब स्टेप थ्री, स्टेप थ्री कहता है कि यार fetch first n minus k element from queue and push back. तो मैंने क्या बोला, एक नंबर लेता हूँ int is equal to n minus k, ठीक है। एन का मतलब क्या है, एन का मतलब है Queue का साइज, ये ले लिया आपने। अब मैंने बोला एक लूप चलाओ टी टाइम्स तक, while while t minus minus मैं क्या करूँगा, जब तक टी माइनस मतलब इतने टाइम्स तक, एन माइनस के टाइम्स तक मुझे क्या करना है, मुझे Queue से एलिमेंट निकालना है। Int val is equals to queue dot front, queue को पॉप कर दिया और फिर मुझे क्या करना है, Queue में ही वापस डालना है, Queue डॉट पुश वैल, खत्म, इतना करना है। मैंने बोला आंसर रिटर्न कर दो यार, आंसर में क्या भेजना है, Queue भेजना है, तो आंसर रिटर्न कर दिया, Queue भेज दिया। कंपाइल रन करते हैं, कंपाइल एंड रन करते हैं, सही आंसर आ रहा है, बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। एक बार सबमिट करके देख लेते हैं, सबमिट करके देख लेते हैं, फिर सारे के सारे टेस्ट केसेस पास हो गए। दोबारा लॉजिक समझते हैं, लॉजिक सेम यार वही, हमने क्या बोला कि हमें स्टार्टिंग के एलिमेंट Reverse करने हैं, ठीक है, स्टार्टिंग के एलिमेंट उठा के स्टैक में डाल दिए और फिर स्टैक से वापस निकाल के Queue में डाल दिए, बहुत बढ़िया हो गया Reverse. बट अभी दिक्कत सिर्फ ये है कि जो Reverse एलिमेंट आया ना वो पीछे की तरफ आ गए यार, वो पीछे की तरफ आ गए हैं, मुझे अभी स्टार्टिंग के एलिमेंट हटाने पड़ेंगे। तो मैंने बोला स्टार्टिंग एलिमेंट को हटा के वापस यहाँ लगा दो ना यार, कैसे लगाओगे कि स्टार्टिंग के एलिमेंट को पॉप कराते जाओ और पीछे डालते जाओ, सिंपल।
सिंपल, है ना। तो इस प्रकार मैंने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। और भैया इसमें स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है, मैंने बोला स्टैक बना दिया भाई तुमने एक, किस साइज़ का बनाया है, मैंने बोला के साइज़ का बना तुम्हारा स्टैक है, तो ओ ऑफ के तुम्हारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हो गई। और हमने बोला कि भैया इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, तो इसको फटाफट समझ लेते हैं भाई टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। पहला लूप जो है आपका के टाइम्स तक चल रहा है, पहला लूप आपका के टाइम्स तक चल रहा है, ये वाला लूप की बात कर रहा हूँ। फिर उसके बाद ये सेकंड लूप है, ये भी के टाइम्स तक चल रहा है, ये भी के टाइम्स तक चल रहा है। फिर उसके बाद आपका ये एक और लूप चल रहा है जो कि एन माइनस के टाइम तक चल रहा है, ठीक है। मुझे दिख रहा है साफ साफ कि मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है ओ ऑफ एन हो जाएगी। यहाँ पर अगर के को ध्यान से देखें तो के एट मैक्स एन हो सकता है, के एट मैक्स एन हो सकता है, ऑफ एन हो गया, के एट मैक्स एन हो सकता है, ऑफ एन हो गया, और ये क्या हो जाएगा, एट मैक्स एन हो गया, तो ओ मतलब बेसिकली आपका कांस्टेंट हो गया टाइम, है ना। तो इन शॉर्ट आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो ओ ऑफ एन तक ही होने वाली है। समझ में आई ये चीज़ें में। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी में हमने के साइज़ का स्टैक बना रखा है। इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। इसका नाम है first non repeating character in a string, ठीक है। तो फटाफट से इसको लिख लेते हैं ताकि आपको चीज़ और अच्छे समझ में आ जाए। इसको जूम करते हैं। हमने बोला कि first non repeating character in a stream, ठीक है। क्या कहता है ये? कहता है कि आपके पास ना एक स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स आ रही होगी, एक स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स आ रही होगी कि आपके पास क्या हुआ इनपुट में, पहले ए आया, फिर उसके बाद एक और ए आ गया, फिर उसके बाद एक बी आ गया, फिर एक सी आ गया। इस प्रकार एक स्ट्रीम ऑफ कैरेक्टर्स आपके पास आ रहे हैं। आपको बताना है first non repeating character in stream कि जब ए आया था, जब लेट से सिर्फ इतना ही पार्ट आया था, तब क्या था आंसर में, Non-Repeating कैरेक्टर, ऐसा कैरेक्टर जो कभी रिपीट नहीं हुआ और वो फर्स्ट होना चाहिए। पहला Non-Repeating कैरेक्टर बताना है आपको। तो इसमें आपका आंसर क्या हो गया, ए, क्योंकि ए तो अभी एक ही बार है, दो बार तो आया नहीं, रिपीट तो हुआ नहीं। फिर क्या हुआ, आपका ये वाला ए आ गया, तो आपका टोटल कितनी स्ट्रिंग होगी, तो स्ट्रिंग इस प्रकार की होगी। तो क्या हुआ कि ए जो है वो रिपीट कर गया, तो यार इसमें तो कोई ऐसा आपको कैरेक्टर ही नहीं है जो Non-Repeating हो, है ना। तो इस केस में आपको ये हैश टैग ये प्रिंट करना है, ये प्रिंट कर दिया आपने। फिर अब क्या हुआ, आपकी टोटल स्ट्रिंग इतनी होगी बी आने के बाद, तो ए ए बी, ए तो रिपीट कर रहा है बट बी रिपीट नहीं कर रहा, बी सिंगल टाइम है, तो आपका आंसर क्या हो गया, बी हो गया। इसी प्रकार आपकी स्ट्रिंग क्या होगी, इतनी होगी, इसमें ए ए तो रिपीट कर रहा है, बी बी रिपीट नहीं कर रहा, तो आपका आंसर ये हो गया। तो इन शॉर्ट आपका आंसर इस प्रकार आ रहा है। लेट्स से अगली इनपुट स्ट्रिंग क्या है, पहले आपका जेड आया, ठीक है, इतनी स्ट्रिंग में Non-Repeating है, ठीक है, तो आपका आउटपुट में क्या आंसर आ गया, जेड आ गया। उसके बाद लेट से एक और जेड आ गया, तो इतनी स्ट्रिंग के अंदर क्या है, जेड रिपीट कर गया, जब रिपीट कर गया तो आंसर कुछ बचा ही नहीं है, हैश मार दिया, क्योंकि कोई भी Non-Repeating कैरेक्टर नहीं बचा हुआ। लेट से यहाँ पे एक सी आ जाता है, तो इस पूरी स्ट्रिंग के अंदर जेड तो रिपीट कर गया बट सी रिपीट नहीं कर रहा, सी सिंगल टाइम है, तो आपका आंसर ये हो जाता, ठीक है। इस प्रकार चल रहे हैं हम यहाँ पे। तो इसमें मतलब given an input stream of A, Of N characters consistently only of lower case ठीक है, हमेशा लोअर केस अल्फ़ाबेट होंगे। Task is to find the first Non-Repeating character. So तो हमारा टास्क ये है कि हमें first Non-Repeating character find out करना है, ठीक है। Each time character is inserted into stream, तो जब भी स्ट्रीम में नया नया कैरेक्टर ऐड होता जा रहा है, जैसे मैंने आपको बताया कि पहले सिर्फ इतना पार्ट था, फिर उसके बाद ये इतनी स्ट्रीम हो गई, फिर उसके बाद इतनी हो गई, इस प्रकार, ठीक है। उस हिसाब से आपको आंसर निकालना है। जैसे कि यहाँ पर जब देखो ए बी सी में जब सिर्फ ए था तो First Non-Repeating character क्या था, ए था। जब दो बार ए आ गया तो कोई भी Non-Repeating कैरेक्टर है ही नहीं, तो आपने आंसर हैश बोल दिया। फिर ए ए बी हो गया तो यहाँ पे ए तो रिपीट कर रहा है, तो First Non-Repeating कैरेक्टर क्या हो गया, बी हो गया। फिर ए ए बी सी हो गया, इसमें ए तो रिपीट कर रहा है पर पहला Non-Repeating क्या है, अभी भी बी ही है, तो इसलिए इसका आंसर भी बी ही आ गया। बहुत बढ़िया। इसमें वाला टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस प्रकार होनी चाहिए और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इस प्रकार होनी चाहिए। चलो समझ लेते हैं इस चीज़ को भी, ठीक है। हमें मतलब किसी क्वेश्चन में दिया नहीं होगा ऐसे कितने इतने में करना, यहाँ से मतलब देख के साफ आइडिया लग रहा है हमें क्या यूज़ करने वाले हैं हम स्पेस में, तो ऐसा कहीं दिया नहीं होगा, इसको भूल जाओ अभी ऐसा कुछ कहीं लिखा हुआ है, ठीक है। नहीं तो अप्रोच हम फटाफट निकाल लेंगे उसको पढ़ने के बाद तो, ठीक है। तो हम चलते हैं अप्रोच पे, किस प्रकार इसको सॉल्व करना है, किस प्रकार इसको सॉल्व करना है। मैंने बोला बहुत आसान क्वेश्चन है, एक मिनट में आप इसको कर देंगे, एक मिनट में, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उससे ज़्यादा। चलो हमने क्या बोला, हमने क्या बोला कि हमें क्या चाहिए, हमें Non-Repeating कैरेक्टर चाहिए, हमें एक Non-Repeating कैरेक्टर चाहिए। तो एक कैरेक्टर कितनी बार आया है उसके लिए मुझे एक काउंट स्टोर करना पड़ेगा कहीं ना कहीं। तो मैंने बोला मेरे पास ना एक डेटा स्ट्रक्चर है जो कि बेसिकली काउंट स्टोर कर रहा होगा कि यार ए जो है ना वो इतनी बार आया, जो बी है ना वो इतनी बार आया, जो सी है ना जो इतनी बार आया, इसी इस प्रकार ही सेम जो जी है वो इतनी बार आया। इन शॉर्ट मैंने बोला कि मेरे पास लेट से एक मैप पड़ा हुआ है जो कि किस टाइप का है, करेक्टर से एंड टाइप का है, तो मुझे बता देगा कि ये पर्टिकुलर करेक्टर इतनी बार आया है। मैंने इसको बोल दिया, इसका नाम काउंट रख दिया। समझ में आ गई ये चीज़? ये मेरे पास एक डेटा स्ट्रक्चर है। मैं चाहूँ तो मैं सिंपल एक एरे बना सकता था यार, छब्बीस साइज़ का, वो भी चल जाता, जिसमें ज़ीरो जो है वो ए को दर्शा रहा होता और उसमें मैं काउंट स्टोर कर लेता, वन जो है वो बी को दर्शा रहा होता, ट्वेंटी फाइव जो है वो जेड को दर्शा रहा होता, उसके अंदर काउंट स्टोर कर लेता। मेरी मर्जी है, मैं ये करना चाहूँ, मैं ये करना चाहूँ। लेट से मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि ये मैं ये करना चाहता हूँ, मेरी मर्जी ये है। अगर मैं ये करता तो मुझे स्टार्टिंग में एरे को जीरो इनिशियलाइज करना पड़ता कि यार स्टार्टिंग में सारी की सारी वैल्यू जीरो है, क्योंकि बेसिकली मैं काउंट स्टोर करने वाला हूँ। स्टार्टिंग में कोई भी कैरेक्टर आया नहीं होगा स्ट्रीम में तो जीरो मान लिया। आपकी मर्जी है, आप कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहते हैं, ठीक है। तो मेरे पास एक डेटा स्ट्रक्चर होना चाहिए जहाँ पे मैं काउंट स्टोर करूँगा, काउंट से तो मैं पता लगाऊंगा कौन सा कैरेक्टर पहली बार आया है, दसवीं बार आया है, पांचवी बार आया, उस, है ना। तो काउंट मेरे पास होगा तो वहाँ से मैं बता सकता हूँ कि अगर ये कैरेक्टर सिर्फ एक ही बार है तो भाई साहब ये तो Non-Repeating कैरेक्टर है, या फिर ये कैरेक्टर अगर एक से ज़्यादा बार है तो ये तो भाई रिपीटिंग कैरेक्टर है, है ना। सिंपल चीज़ है। चलो एक चीज़ समझ में आ गई। फिर मैंने क्या बोला यार मेरे को ना एक Queue चाहिए होगी। मैंने क्या बोला कि मेरे को एक और डेटा स्ट्रक्चर चाहिए, मेरे को एक और डेटा स्ट्रक्चर चाहिए कि जो जो चीज़ें मेरे पास आती रहे ना, जो जो नया नया स्ट्रीम मेरे पास आती जा रही है उसके काउंट को भी बढ़ाता जाऊँ और एक जगह उसको स्टोर करता जाऊँ कि यार ये आ गया, ये आ गया, और उसके आधार पे प्रोसेसिंग करता जाऊँ। इन शॉर्ट मैंने क्या बोला कि मेरे को ना एक Queue चाहिए, मेरे को ना एक Queue चाहिए।
मेरे को एक Queue चाहिए। तो लेट से मेरी स्ट्रिंग जो है इस प्रकार आ रही है ए ए बी सी तो पहले आपका ए आया, तो मैंने क्या बोला पहला स्टेप क्या है, आप इस ए के लिए ना इसका काउंट बढ़ा दो। तो आपने बोला बेसिकली कि count of A plus plus, आपने इसको बढ़ा दिया, ठीक है। सेकंड चीज़ मैंने क्या बोली कि सेकंड चीज़ इस ए को ना इस Queue में डाल दो। तो आपने बोला कि भाई आपकी Queue डॉट पुश, इसका नाम अगर Queue है, तो आपने इसमें क्या डाल दिया, ये वाला ए डाल दिया जो भी आपका आया था, ठीक है। तो यहाँ पर ए आ गया, बहुत बढ़िया। ये बात समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई। तो हम क्या बोलेंगे बेसिकली, अब हम हमेशा ना फ्रंट वाला एलिमेंट चेक करेंगे। हम Queue के हमेशा फ्रंट वाला एलिमेंट चेक करेंगे कि यार Queue के फ्रंट में जो पड़ा हुआ है ना वो रिपीटिंग है या Non-Repeating है, ये बता दो बस मुझे, रिपीटिंग है या Non-Repeating है। तो मैंने क्या बोला, Queue के फ्रंट को चेक कर लो भाई, वो रिपीटिंग है या Non-Repeating है, ठीक है। अगर वो रिपीटिंग कैरेक्टर है तो मुझे वो चाहिए नहीं, मुझे उसकी नीड ही नहीं है, तो उसको पॉप कर दो। अगर वो Non-Repeating है तो भाई उसे प्रिंट करा दो, या उसे जो भी आपको प्रिंट करना है या फिर आंसर में स्टोर करना है। समझ में आ रही है बात, समझ में आ रही है? या फिर ऐसा भी हो सकता है कि मान लो Queue ही एम्प्टी हो <laughs> अगर Queue ही एम्प्टी हो जाए तो मैं बोल सकता हूँ कि कोई आंसर ही नहीं है यार, इस केस में आंसर अपना हैश या माइनस वन, जो भी आपकी क्वेश्चन में आपको बोला उस प्रकार। तो मुझे क्या समझ में आता है कि मैंने एक डेटा स्ट्रक्चर बनाया जहाँ पे मैं काउंट स्टोर करने वाला हूँ इस प्रकार का, तो मैंने उसमें काउंट स्टोर कर लिया भाई, मैंने उसमें काउंट स्टोर कर लिया। फिर मैंने एक डेटा स्ट्रक्चर Queue यूज़ कर लिया जहाँ पे बेसिकली मैं जो भी स्ट्रीम आती जा रही है उसको डालता जा रहा हूँ कि यार ए आया तो ए डाल दो, अब ए आया एक और ए डाल दो, अब बी आया अब बी डाल दो, इस प्रकार डालूंगा। फिर जो भी मेरा फ्रंट में एलिमेंट पड़ा होगा ना यार, मैं उसको देख रहा हूँ क्या वो एक रिपीटिंग कैरेक्टर है। भैया पता कैसे लगा रिपीटिंग है, मैंने बोला काउंट चेक कर लो ना यार, अगर उस कैरेक्टर काउंट कर देना मैंने तो वो रिपीटिंग है, समझ गए। अगर नहीं है तो भैया वो Non-Repeating है। या फिर आपकी Queue एम्प्टी हो गई, लेट से पॉप करते करते आपकी Queue एम्प्टी हो गई, तो आपने रिटर्न हैश कर दिया कि भाई कोई Non-Repeating कैरेक्टर है ही नहीं हमारे पास। समझ में आ गई, यही अप्रोच है आपकी, इतना ही करना है बस, सिंपल। भैया ये वाला डेटा स्ट्रक्चर का यूज़ क्यों करा, मैंने बोला काउंट के लिए। भैया काउंट की नीड क्यों पड़ गई है, क्योंकि भाई मुझे पता लगाने कोई रिपीटिंग है Non-Repeating है। तो भैया Non-Repeating और रिपीटिंग कैसे पता लगाओ काउंट से? मैंने बोला अगर कोई भी चीज़ अगर किसी भी कैरेक्टर काउंट ग्रेटर देन वन आ रहा है तो यानी बहुत सारी बार है, बहुत सारी बार है तो यानी कि वो रिपीटिंग है। ओके, ये इफ कंडीशन होगी। और हेल्थ कंडीशन में आपका क्या हो गया, Non-Repeating आ गई। समझ गए काउंट वाला लॉजिक क्यों क्यों यूज़ करा है लॉजिक, क्यों चाहिए मुझे डेटा स्ट्रक्चर, वाई वाई वाला पार्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। फिर आते हैं भैया Queue क्यों यूज़ करी हुई है। मैंने बोला मेरे पास जो भी स्ट्रीम में कैरेक्टर आता जा रहा है ना उसको मैं इसमें डालता जाऊंगा। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको ट्रैवर्स कर रहा हूँ इन सारे कैरेक्टर्स को, पहले मैं यहाँ पे आ गया, फिर मैं यहाँ पे आ गया, फिर मैं यहाँ पे आ गया, फिर मैं यहाँ पे आ गया, है ना, बात समझ में आ रही है। तो मैंने ये मन में लेके चल रहा हूँ कि यार Queue के फ्रंट में जो होगा ना वो एक Non-Repeating कैरेक्टर होना चाहिए। अगर वो एक रिपीटिंग है तो मैं पॉप करता रहूँगा, सिंपल सी चीज़ है ना। तो इन सब कैरेक्टर्स का ट्रैक रखने के लिए मैंने Queue यूज़ कर लिया, और Queue के अंदर कौन सी चीज़ होनी चाहिए वो रिपीटिंग Non-Repeating के आधार पर रखेंगे। रिपीटिंग कैरेक्टर है तो पॉप कर दूंगा, Non-Repeating होगा तो प्रिंट कर दूंगा। समझ में आई ये चीज़? एक बार प्रिंट करने का ट्राई करते हैं, आपको चीज़ें अभी फटाफट क्लियर हो जाएंगी। मैंने क्या बोला कि मुझे एक मैप चाहिए, लेट से हमने एक मैप बना लिया, अनऑर्डर्ड मैप क्रिएट कर लिया, कैर कॉमा इंट टाइप का, इसका नाम लिख दिया मैंने काउंट। बढ़िया। फिर मैंने Queue क्रिएट कर ली भाई, Queue क्रिएट कर ली। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद क्या हुआ, हमने बोला कि भाई एक आंसर चाहिए मुझे, क्योंकि मुझे आंसर में स्ट्रिंग रिटर्न करनी है, क्योंकि मुझे स्ट्रिंग रिटर्न करनी है आंसर में। तो मैंने एक आंसर क्रिएट कर लिया जो कि स्टार्टिंग में एम्प्टी स्ट्रिंग है, एम्प्टी स्ट्रिंग, स्पेस भी नहीं डालना। तो हमने ट्रैवर्स किया हमारी इनपुट स्ट्रिंग पे आई इक्वल टू जीरो से लेके I less than a dot length I plus plus. इसके अंदर क्या करेंगे, करेक्टर उठा लिया जो भी करंट करेक्टर है, character is equal to A of I, character C H, ठीक है। अब क्या हो सकता है, मैंने क्या बोला इसका काउंट बढ़ा दो। मैंने बोला पहले तो जो भी कैरेक्टर है ना इसका काउंट इंक्रीज कर दो। तो क्या बोला, count of character plus plus, बढ़िया एक काम हो गया। फिर मैंने बोला Queue में पुश करो, ये मैंने बोला Queue डॉट पुश, जो जो भी आपका करेक्टर आया। अब मैंने क्या बोला, अब मैंने बोला कि यार चलो ये वाला दो काम तो मैंने कर दिए, ये दो काम तो मैंने कर दिए, अब अगर कोई भी चीज़ रिपीटिंग है तो उसको पॉप कर दो। मैंने बोला कि यार जब तक आपकी Queue एम्प्टी नहीं होती ना प्रोसेसिंग करो, Q dot E M T Y. क्या हो सकता है कि ये जो भी आपका करेक्टर है ना, count of queue dot front, ये Queue के फ्रंट में जो भी करेक्टर पड़ा हुआ है उसका काउंट ग्रेटर देन वन है। अगर काउंट ग्रेटर देन वन है तो यानी वो एक रिपीटिंग करेक्टर है। अगर रिपीटिंग करेक्टर है तो इसका मतलब मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे वो नहीं चाहिए तो मैंने पॉप कर दिया। एल्स, एल्स में आ गया यानी कि Non-Repeating कैरेक्टर मिल गया। अगर Non-Repeating कैरेक्टर मिल गया तो मुझे क्या करना है, मुझे उसका आंसर में स्टोर करना है, तो मैंने आंसर में डाल दिया आंसर डॉट पुश बैक, क्या जो भी वो करेक्टर है जो फ्रंट में मिला मुझे, समझ आई। और जब मुझे आंसर मिल ही गया तो मुझे कंटिन्यू करने का फ़ायदा नहीं है, ब्रेक कर देते हैं, लूप से बाहर निकल जाओ, लूप से बाहर निकल जाओ, ठीक है। अब लूप से बाहर लाइन नंबर थर्टी फोर पे आप तभी पहुंचोगे, या तो आप ब्रेक करके आए हो या फिर आपकी Queue एम्प्टी होगी तो बाहर आए हो, दो ही तरीके बाहर निकलने की, या तो आप ब्रेक करके आए होगे या फिर आपकी Queue एम्प्टी हो गई है। अगर आपकी Queue एम्प्टी हो गई है, जैसे हमने यहाँ पर देखा, अगर आपकी Queue एम्प्टी हो गई है तो इसका मतलब आपका कोई भी Non-Repeating कैरेक्टर है ही नहीं, सारे कैरेक्टर रिपीट कर रहे हैं। तो मैंने बोला अगर आपकी Queue एम्प्टी हो गई है, इफ अगर आपकी Queue एम्प्टी हो गई है तो इसका मतलब पता है क्या है कि आपके पास कोई भी Non-Repeating कैरेक्टर नहीं है। तो उस केस में मुझे क्वेश्चन ने क्या बोला कि इसमें हैश डाल देना दोस्त, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने कहीं बोला हुआ है if there is no such character then append hash to the answer, तो मैंने डाल दिया भाई, ये भी डाल दिया, बढ़िया, ये बात समझ में आ गई। मैंने क्या बोला इतना ही था भाई कोड, इतना ही करना था बस, आंसर रिटर्न कर दो बस। रन करते हैं, रन करते हैं, सही चल गया। मैंने बोला सबमिट करते हैं, सबमिट करते हैं, क्या आंसर आता है। और ये हमने इसको पास करा लिया, बहुत बढ़िया। इस प्रकार हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। फटाफट समझते हैं क्या हुआ है, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि भाई ये काउंट के लिए हमने एक डेटा स्ट्रक्चर यूज़ कर लिया, फिर ये Queue आपके कैरेक्टर ट्रैकिंग के लिए कि कौन से कैरेक्टर को प्रोसेस कर रहा हूँ, करंटली मेरे पास कौन सा कैरेक्टर है इसको मैं प्रोसेस करना चाहता हूँ, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रैकिंग पर्पज़ के लिए मेरे पास Queue पड़ी हुई है, और उसके बाद मैंने अपनी एल्गो लगा दी कि भाई सबसे पहले कोई भी कैरेक्टर आता है तो उसे काउंट इंक्रीज कर देना, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है भाई, उसके बिना बता ही नहीं पाऊंगा रिपीटिंग है Non-Repeating है। उसका Queue में उसको डालना क्योंकि मुझे ट्रैक करना है। अब Queue के फ्रंट है मुझे हमेशा चेक करना है कि यार जो Queue के फ्रंट में कैरेक्टर पड़ा है वो आंसर है या नहीं है। आंसर वो कब होगा, जब वो Non-Repeating होगा। Non-Repeating कैसे पता लगेगा, उसका जो काउंट है वो वन के इक्वल होगा। तो मैंने बोला अगर काउंट ग्रेटर देन वन है तो यानी वो रिपीटिंग है, रिपीटिंग है तो पॉप करते जाओ। एल्स वाला केस यानी वो Non-Repeating है, Non-Repeating है तो भाई से प्रिंट कर लो, या फिर जो भी आंसर स्टोर करना वो कर लो। या फिर अगर तुम्हारी Queue ही एम्प्टी है तो सीधा बोलो भाई आंसर है ही नहीं, रिटर्न हैश। सिंपल सिंपल है भाई। मीडियम प्रॉब्लम लिखी हुई है पर है ये ईजी मेरे हिसाब से, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला क्वेश्चन कहता है circular tour. बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा प्यारा क्वेश्चन है। Queue, Queue के अंदर है ये वाला क्वेश्चन मैंने ऑनलाइन असेसमेंट के अंदर बहुत बार देखा, एटलीस्ट तीन बार देखा मैंने ऑन कैंपस, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा, तब कितना ही मैं इसको एम्फोसाइज कर लूँ कम ही होगा। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है कि suppose there is a circle जिसके अंदर की एन पेट्रोल पंप है। क्वेश्चन कहता है कि यार हम मान लो कि तुम्हारे पास एक सर्कल है और इसमें ना एन पेट्रोल पंप है, इसमें एन पेट्रोल पंप मान लो कि एक पेट्रोल पंप यहाँ पे है, फिर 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 एक पेट्रोल पंप यहाँ पे है और एक यहाँ पे है। तो आपको दो डेटा दिया हुआ है, two sets of data given है कि amount of petrol that every petrol pump has. तो आपको ये पता है कि एक पेट्रोल पंप के पास कितना पेट्रोल है, कितने लीटर पेट्रोल है भाई, मैंने बोला एक्स लीटर पेट्रोल है। सेकंड क्या इन्फॉर्मेशन है कि distance from that petrol pump to the next petrol pump. इसके पास यही पड़ा हुआ है कि भाई नेक्स्ट पेट्रोल पंप कितनी दूर है, नेक्स्ट पेट्रोल पंप डिस्टेंस कितनी दूर है, मैंने बोला इसको फाइव किलोमीटर। मतलब ऐसे ही आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ बस। आपको एक ऐसा स्टार्टिंग पॉइंट ढूंढना है जहां से अगर मैं ट्रक स्टार्ट करूं तो वो पूरा सर्कल जो है वो कंप्लीट कर ले, जहां से अगर मैं ट्रक स्टार्ट करूं तो वो पूरा सर्कल कंप्लीट कर ले। चलो इस प्रकार का क्वेश्चन है, तो इसको फटाफट समझने की कोशिश करते हैं क्या कहना चाहता है ये क्वेश्चन। तो इसने बोला है कि कोई ऐसा पॉइंट ढूंढो जैसे जहां से मैं स्टार्ट करूं तो जो मेरा ट्रक है ना वो कंप्लीट करके वापस वहां तक पहुंच पाए, कंप्लीट करके वापस वहां तक पहुंच पाए। इस प्रकार चलना है। देखते हैं क्या मतलब है इस बात का। इनपुट में एन है और ये मेरे पास चार इनपुट पड़े हुए हैं, इनको सॉल्व करने का ट्राई करते हैं, इनको सॉल्व करने का ट्राई करते हैं। तो ये मेरा इनपुट है, ये मेरा इनपुट है, यहाँ पे एक, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे। तो पहला जो है वो क्या है फोर कॉमा सिक्स, अगला है सिक्स कॉमा फाइव, अगला है सेवन कॉमा थ्री, अगला है फोर कॉमा फाइव, इंडेक्स क्या है ज़ीरो वन टू थ्री। इस प्रकार मुझे ऐसा स्टार्टिंग पॉइंट ढूंढना है जिसके द्वारा मैं एक सर्कल पूरा कर लूँ, ठीक है। तो इसका मतलब सर्कल पूरा करने का मतलब है कि लेट से मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ तो मैं फिर यहाँ भी आराम से पहुँच जाऊँ, फिर मैं यहाँ भी आराम से पहुँच जाऊँ। आराम से पहुँच जाऊँ क्या मतलब है कि मैं, मेरे पास इतना पेट्रोल हो कि मैं वहाँ तक पहुँच पाऊँ। एक यूनिट ऑफ पेट्रोल से आप एक यूनिट ऑफ डिस्टेंस कवर कर सकते हैं। फिर मैं यहाँ से यहाँ पहुँच जाऊँ और फिर लास्ट से मैं, क्योंकि ये circular tour है, तो लास्ट से मैं वापस घूम के यहाँ पहुँच जाऊँ। इस प्रकार की कोई चीज़ करनी है मुझे, ठीक है। तो इस प्रकार से मैं बोल सकता हूँ कि यार मैंने circular tour कंप्लीट कर लिया, एक सर्कल कंप्लीट कर लिया, समझते हैं। तो यहाँ पे जो फोर कॉमा सिक्स लिखा हुआ ना, इसका मतलब है petrol comma distance, P comma D, कि इतना पेट्रोल पड़ा हुआ और इतना डिस्टेंस पे आपका अगला लैप लैपटॉप कह रहा हूँ, पेट्रोल पंप, ठीक है। तो मैंने बोला लेट से मेरे पास एक वेरिएबल पड़ा हुआ है, लेट से मेरे पास एक वेरिएबल पड़ा हुआ है जो कि कहता है कि भाई बैलेंस, बैलेंस का क्या मतलब है कि भाई इस डी डिस्टेंस को कवर करते करते एट द एंड मेरे पास कितना पेट्रोल बच जाएगा। मुझे डी डिस्टेंस कवर करना है, अगर मैंने कवर कर लिया तो मेरे पास कितना पेट्रोल बैलेंस में बचेगा। तो मुझे डिस्टेंस कितना कवर करना है, मुझे छः किलोमीटर कवर करना है। पेट्रोल कितना है, पेट्रोल चार है। तो इन शॉर्ट मेरा आंसर क्या हो गया, चार माइनस छः माइनस दो। अरे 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 अरे, अगर भैया ये लेस देन जीरो आएगा और दूसरा किसका है ग्रेटर देन जीरो आएगा, अगर ग्रेटर देन जीरो आएगा तो, तो भाई नॉर्मल है, सही लग रहा है, आगे जा सकते हो, आगे जा सकते हो। अगर लेस देन जीरो आ गया कि भैया और पेट्रोल की नीड है इसका मतलब, तो भाई साहब ट्रैवल नॉट पॉसिबल है इस केस में, ट्रैवल नॉट पॉसिबल है, है ना। अभी बस आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। तो लेट से अगर हमने यहाँ से स्टार्ट किया होता तो मेरा बैलेंस जो है वो माइनस टू आ जाता, तो यानी यहाँ स्टार्ट लगाना बेवकूफ़ी है। तो स्टार्ट को लेट से मैं यहाँ पे शुरू करता हूँ कि मैं यहाँ से ट्रक लेके जाऊँगा, तो यहाँ मेरा बैलेंस कितना आ रहा है, यहाँ मेरा बैलेंस कितना आ रहा है, यहाँ मेरा बैलेंस आ रहा है कि मुझे पाँच किलोमीटर कवर करने हैं और मेरे पास पेट्रोल है छः, तो सिक्स माइनस फाइव वन, भाई साहब one is greater than equal to zero, in short ये सही है, है ना। यानी यहाँ से मैं आगे जा सकता हूँ, यानी यहाँ से मैं आगे जा सकता हूँ, पॉसिबिलिटी है। पर बैलेंस कितना बचा है, वन बचा है। चलो तो अब अब आगे हम गए, मैंने बोला कि यार अगला पेट्रोल पंप तीन किलोमीटर दूर है और पेट्रोल मेरे पास सात है, ठीक है। तो पुराने वाला बैलेंस कितना है, वन, वन में सेवन कर दिया तो कितना मेरे पास टोटल आठ लीटर पेट्रोल हो गया, है ना, आठ यूनिट ऑफ पेट्रोल हो गया। डिस्टेंस कितना कवर करना है, तीन, तो आठ माइनस तीन मेरे पास टोटल पाँच लीटर पेट्रोल हो गया, जो कि ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है। तो यार ये बढ़िया, यानी मैं यहाँ से यहाँ भी जा सकता हूँ। मेरे पास टोटल कितना बच रहा है पेट्रोल, अभी पाँच लीटर बच रहा हुआ है, अभी पाँच लीटर बच रहा है, है ना। अब मैं अगर यहाँ पे जाऊँ तो मुझे पाँच किलोमीटर बाद अगला पेट्रोल पंप है और पेट्रोल मेरे पास चार है, तो टोटल पेट्रोल कितना हो गया, पहले का पाँच, अब का चार, नौ, तो नौ यूनिट ऑफ पेट्रोल है मेरे पास और कवर करना है कितना मुझे, चार। तो इन शॉर्ट बैलेंस क्या हो गया, बैलेंस हो गया मेरा पाँच लीटर, ठीक है। अभी भी पॉजिटिव आ रहा है, तो यहीं मैं यहाँ से यहाँ तक जा सकता हूँ। अब फटाफट ये कवर करो, कितना, छः कवर करना है और चार पेट्रोल है, तो पहले पेट्रोल निकाले, टोटल पेट्रोल क्या होगा, पाँच प्लस चार नौ, नौ लीटर। कवर कितना करना है, छः, नौ माइनस छः greater than equal to zero आ गया, तीन greater than equal to zero आ गया। इन शॉर्ट मैं यहाँ से भी आगे जा सकता हूँ। तो मैंने क्या देखा कि अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ ना यार, तो मैं एक सर्कल पूरा का पूरा कंप्लीट करके आ जाता हूँ। तो इन शॉर्ट अगर मुझसे कोई इस क्वेश्चन का आंसर पूछेगा तो मैं बोलूँगा भाई यहाँ पे स्टार्ट की वैल्यू जो है वन होगी, इंडेक्स वन की मैं बात कर रहा हूँ, राइट। एक बार समझ लेते हैं। तो आपको दिख रहा आंसर में यहाँ पे आउटपुट वन आ रहा है, ठीक है। तो ये तो हमने देखा कि आंसर वन क्यों आ रहा है, ये आपको क्वेश्चन समझाने के लिए था। अप्रोच की बात कर लेते हैं आप, अप्रोच की बात कर लेते हैं आप। तो फटाफट अगर मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा दूँ कि यार इस प्रकार का आपका ये एरे है, इसमें चार एलिमेंट पड़े हुए हैं, ठीक है। वो चार एलिमेंट क्या हैं, वो है फोर कॉमा सिक्स, फिर वो है six comma five, seven comma three, four comma five. चलो इंडेक्स क्या है, zero one two three. Approach, पहली अप्रोच भैया क्या होगी, और ऐसा बताना जो हम भी सोच सकें, बहुत बढ़िया। तो मैंने क्या बोला कि ब्रूट फोर्स क्या कहेगा, ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या कहेगी कि हर जगह से स्टार्ट करके देख लो। पहले तुम एक जगह से स्टार्ट करके देख लो क्या यहाँ से पूरा पॉसिबल है, फिर तुम इस जगह से स्टार्ट करके देख लो क्या यहाँ से पूरा पॉसिबल है, फिर तुम इस जगह से स्टार्ट करके देख लो क्या यहाँ से पूरा पॉसिबल है, फिर तुम इस जगह से स्टार्ट करके देख लो क्या यहाँ से पूरा पॉसिबल है, हर जगह स्टार्ट कर लो। तो दो लूप लग गए। अब एक बार आपने इसके लिए देखा, एक बार आपने इसके लिए देखा, एक बार इसके लिए पूरा ट्रैवर्स किया, एक बार इसके लिए किया। तो इन शॉर्ट आपको दिख रहा है कि यार यहाँ ब्रूट फोर्स की कॉम्प्लेक्सिटी क्या आ रही है, ओ ऑफ एन स्क्वायर आ रही है, N equal to number of element in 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 inside the ये पेट्रोल पंप वाला एरे, ठीक है, या फिर आपको एन यहाँ पे दिया हुआ। तो ठीक है, एक अप्रोच तो हमें समझ में आ रही है भैया, जहाँ पे मैं हर एक ब्लॉक के लिए एंटायर ट्रैवर्स करके देख रहा हूँ कि यार अगर यहाँ स्टार्ट करूँ तो आंसर आएगा, अगर यहाँ से करूँ तो, अगर यहाँ से करूँ तो, अगर यहाँ से करूँ तो, इस प्रकार चलने की कोशिश कर रहे हैं हम, ठीक है। तो एक अप्रोच आपकी ये हो गई यार, एक अप्रोच आपकी ये हो गई। अब बात करते हैं अगली अप्रोच के बारे में और क्या हो सकता है, इसको फटाफट मैं साफ कर लेता हूँ। अब आते हैं अप्रोच नंबर टू पे। अप्रोच नंबर टू, ठीक है। अप्रोच नंबर टू क्या कहती है, अप्रोच नंबर टू क्या कहती है समझते हैं एक बार, ठीक है। तो अप्रोच नंबर टू क्या कहती है, अप्रोच नंबर टू कहती है मान लो अगर ये मेरा एरे है जो गिवन है, तो मान लो यहाँ पर ही आपका फ्रंट लगा हुआ है, क्यू बेस्ड अप्रोच है ये, और यहाँ पर ही आपका रियर लगा हुआ है, यहाँ पर ही आपका रियर लगा हुआ है। एल्गोरिथम क्या कहती है, तो ये एल्गोरिथम कहती है कि भाई यहाँ पर ही आपका स्टार्टिंग में फ्रंट लगा है और यहाँ पर ही आपका स्टार्टिंग में रियर लगा हुआ है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है कि भाई इफ ट्रैवल पॉसिबल है, इफ ट्रैवल पॉसिबल है, ट्रैवल पॉसिबल कब होता है कि भाई जब मेरा जो पेट्रोल है ना, पेट्रोल माइनस डिस्टेंस जो है वो greater than equal to zero हो, अगर ये है तभी तो मैं अगले ब्लॉक तक पहुंच पाऊंगा, नहीं तो मेरा पेट्रोल बीच में खत्म हो जाएगा, है ना। पेट्रोल माइनस डिस्टेंस जो है वो greater than equal to zero अगर हुआ तो तो मैं अगले ब्लॉक तक पहुंच पाऊंगा, यानी ट्रैवल पॉसिबल है वन ब्लॉक से अदर ब्लॉक तक। तो इस केस में क्या करना, अगर ट्रैवल पॉसिबल है तो रियर प्लस प्लस कर देना, ठीक है। और अगर तुम ऐसा करते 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 अगर तुम्हारा front is equal to is equal to rear हो जाए तो इसका मतलब है तुमने सर्कल कंप्लीट कर लिया, तुमने सर्कल कंप्लीट कर लिया। समझ में आई ये चीज़? अगर एक ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक तक ट्रैवल पॉसिबल है, ठीक है, तो उस केस में तुम क्या करोगे, रियर को आगे बढ़ा दोगे, रियर को आगे बढ़ा दोगे। अगर ऐसे करते करते तुम फ्रंट और रियर दोबारा वापस ले आए, जैसे तुमने बोला कि यहाँ से ट्रैवल पॉसिबल है तो रियर आगे बढ़ गया, फिर तुमने बोला कि यहाँ से ही पॉसिबल है तो रियर फिर दोबारा आगे बढ़ गया, तुमने बोला कि यार यहाँ से ही पॉसिबल है रियर यहाँ बढ़ गया, फिर तुमने बोला कि यार यहाँ से ही पॉसिबल है तो रियर हट के यहाँ से वापस यहाँ पे आ गया, तो आपका फ्रंट और रियर दोनों इक्वल हो गए, आपका फ्रंट और रियर दोनों इक्वल हो गए। और जब ये इक्वल होते हैं तो आपने बोल दिया कि भैया सर्कल कंप्लीट हो गया और ट्रैवल पॉसिबल है और आंसर यही आएगा। समझ में आई ये चीज़? समझ आई आई ये चीज़? बट लेट्स से अगर ट्रैवल पॉसिबल नहीं है, इसका एक एल्स केस भी होगा, इसका एक एल्स केस भी होगा। सो लेट्स से एग्जांपल एक बार देख लेते हैं, एग्जांपल एक बार फटाफट समझने की कोशिश करें ताकि आपको और आसानी हो जाए समझने में, है ना। तो अगर हम मान लो मान लो कि रियर यहाँ पर लगा होता, ठीक है, हम यहाँ से चलने की कोशिश करते हैं तो हमें क्या पता है कि four minus six greater than equal to zero false आ रहा है भाई, फॉल्स आ रहा है यानी ट्रैवल पॉसिबल नहीं है, एल्स केस में चले जाओगे। तो इस केस में हम क्या करते हैं, यानी इस वाले डब्बे से अगले डब्बे तक ट्रैवल पॉसिबल नहीं है, तो इस केस में क्या होगा, आप फ्रंट को हटाकर अगले वाले ब्लॉक पर ले आओगे, फ्रंट को हटाकर अगले वाले ब्लॉक पे, अगला ब्लॉक मतलब मैंने क्या बोला, फ्रंट को हटाकर जो भी रियर प्लस वन वाला ब्लॉक होगा ना यार, वहां पर ले आओगे। समझ में आ गई? ठीक है, तो इस प्रकार करना है। अब कुछ बच्चों का डाउट होगा भैया फ्रंट प्लस प्लस किया करते थे यार, ये कौन सा रियर प्लस वन आपने समझा दिया। मैंने बोला फ्रंट प्लस प्लस करने का फायदा नहीं है दोस्त। मान लो कि हमें इस प्रकार के एरे में है जहाँ से ऐसा कुछ कुछ चल रहा है कि आप यहाँ से यहाँ तक पहुँच सकते हैं, आप यहाँ से यहाँ तक पहुँच सकते हैं, बट आप यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच सकते, इम्पॉसिबल है, आपका पास पेट्रोल ही नहीं है। लेट से आपने यहाँ से स्टार्ट किया था, आप जो है यहाँ से यहाँ पहुँच गए, इतना पेट्रोल था, फिर आप यहाँ से भी यहाँ तक पहुँच गए, इतना पेट्रोल था, बट आप यहाँ से यहाँ तक नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है। तो इस केस में मान लो अगर फ्रंट यहाँ पे था और रियर यहाँ पे था, तो जब मुझे पता लगा ना यार कि मैं यहाँ से यहाँ नहीं जा सकता, तो मैंने क्या बोला आ, कि यार चलो ऐसा करो फ्रंट को हटाओ और यहाँ से स्टार्ट करो। पर आप बोलोगे भैया फ्रंट को तो हम एक बार आगे बढ़ाते हैं, फ्रंट को तो यहाँ पे होना चाहिए था। तो मैंने बोला फ़ायदा नहीं है दोस्त, अगर तुम यहाँ से यहाँ पहुँच गए और फिर यहाँ से यहाँ पहुँच गए और फिर तुम यहाँ नहीं पहुँच पा रहे हो, तो इस बात की गारंटी है कि तुम यहाँ से शुरू करते तब भी नहीं पहुँच पाते, यहाँ शुरू करते तब भी नहीं पहुँच पाते। भैया ऐसा क्यों? क्योंकि भैया जब आप इस ब्लॉक से इस ब्लॉक में आए होंगे तो आप कुछ ना कुछ बैलेंस पेट्रोल भी तो लेके आए होगे ना, greater than equal to zero types. अगर आप यहाँ से यहाँ पहुँच गए और यहाँ से आगे नहीं जा पा रहे हैं, इन शॉर्ट जब आपने यहाँ से स्टार्ट किया तो आप यहाँ नहीं पहुँच पा रहे हैं, तो इस बात की गारंटी है कि बीच वाले किसी भी डब्बे से स्टार्ट कर लो, आप ये क्लियर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि भैया इसने जब यहाँ से यहाँ पे आया होगा तो इसने कुछ योगदान तो दिया होगा ना। अगर आपने इसको हटा दिया और यहाँ से सीधा स्टार्ट कर दिया तो योगदान तो कम ही होने वाला है, योगदान तो कम ही होने वाला है। तो इसलिए हम क्या करने वाले हैं इस केस में, इस एल्स केस के अंदर हम फ्रंट को रियर प्लस वन से स्टार्ट कर देंगे। ये बात समझ में आनी चाहिए, ये बात समझ में आनी चाहिए, इंपॉर्टेंट है ये, है ना। ठीक है, तो हमें क्या समझ में आ रहा है, लॉजिक क्या कहता है कि भाई फ्रंट जो है उसको यहाँ शुरू में होगा, रंट रियर जो है यहाँ पे शुरू में होगा। अगर ट्रैवल पॉसिबल होगा तो भाई रियर को आगे बढ़ा दूंगा, अगर नहीं होगा तो फ्रंट को मैं रियर वाले के एक आगे बढ़ा दूंगा। ठीक है, वहाँ से स्टार्ट कर लेंगे, वहाँ से स्टार्ट कर लेंगे। जैसे इस केस में हमने यहाँ से स्टार्ट कर लिया अब, ठीक है, तो जब मैंने फ्रंट को यहाँ पे आगे बढ़ा दिया, उसका मैंने रियर को भी सेम यहीं पे लगा दिया, रियर को भी मैंने सेम यहीं पे लगा दिया। यहाँ समझ में आ गई, ये बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। उसी प्रकार हम सेम लॉजिक लगा लगा के आगे बढ़ जाएंगे। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो अब अगर मुझे कोई बोले कि यार एल्गो साफ सुथरे तरीके से लिखो, तो मैं बोलूँगा ठीक है भाई सिंपल है। मैं बोलूँगा इफ वन ब्लॉक से दूसरे ब्लॉक का, या फिर मैं बोलूँ one block to its next block, या फिर वन ब्लॉक की जगह से कर दूँ इफ स्टार्टिंग ब्लॉक से उसके नेक्स्ट ब्लॉक का ट्रैवल पॉसिबल है, अगर ये ट्रैवल पॉसिबल है ठीक है, रियर प्लस प्लस कर देना। एल्स अगर ट्रैवल पॉसिबल नहीं है तो भाई ऐसा करो फ्रंट को रियर के आगे ले आना और वहाँ से स्टार्ट करेंगे, वहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। स्टार्ट को यहाँ पे इसके इक्वल कर देना कि मैंने कहाँ स्टार्ट करा, मैंने फ्रंट से स्टार्ट किया, रियर भी फ्रंट पे आ गई है, ठीक है, यहाँ स्टार्ट करेंगे। और मैंने बोला जब ये सब करते करते आप पहुँच जाओ इस कंडीशन पे, ये आपकी ब्रेकिंग कंडीशन है, if front is equal to equal to rear, तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, ये भाई साहब साइकिल कंप्लीट हो गई है, साइकिल कंप्लीट हो गई है। समझ में आ गई? इस प्रकार हमें चलना है, इस प्रकार हमें चलना है। समझ में आ गई ये चीज़ हमें, बहुत बढ़िया। इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, टेंशन ना लो, टेंशन ना लो, इम्प्लीमेंट करेंगे इस चीज़ को हम, ठीक है। तो छोटा मोटा आपको थोड़ा बहुत समझ में आएगा, अभी उतना समझ में नहीं आ रहा भैया, कोई बात नहीं, एक बार आपको मैं दोबारा से एल्गोरिथम लेता हूँ और अप्लाई करके दिखा देता हूँ। एक दो तीन चार, यहाँ पे आ गया आपका फोर कॉमा सिक्स, फिर आ गया आपका सिक्स कॉमा फाइव, फिर आ गया सेवन कॉमा थ्री और four comma five, zero one two three. चलो हमने बोला लेट से स्टार्टिंग हमने यहाँ से किया, यहाँ पे स्टार्ट पॉइंट कर रहा है, अब यहीं पे आपका फ्रंट लगा हुआ है अभी के लिए और यहीं पे आपका रियर लगा हुआ है, ठीक है। पहले मैं क्या करूँगा, मैं देखूंगा ट्रैवल पॉसिबल है या नहीं है, तो उसके लिए मैंने क्या किया, पेट्रोल माइनस डिस्टेंस कर दिया, greater than equal to zero check कर रहा हूँ। तो मैं बोला फोर माइनस सिक्स क्या आ रहा है, फोर माइनस सिक्स क्या आ रहा है, माइनस टू आ रहा है। ओ हो हो, नेगेटिव आ गया, लेस देन जीरो है, यानी कंडीशन जो है फॉल्स हो गई, कंडीशन फॉल्स हो गई। तो इस केस में क्या करना होता है, इस केस में फ्रंट को आगे लेके आना होता है। कहाँ आगे, रियर के एक आगे लेके आते हैं, ठीक है। रियर अभी यहाँ पे, तो फ्रंट आपका जो है यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि अब आप यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं। बढ़िया, ये पार्ट आपका हो गया। अब हमने क्या बोला, यहाँ से स्टार्ट करने के लिए मैंने अपनी कंडीशन चेक करी फटाफट कि P minus D greater than equal to zero होना चाहिए, ये कंडीशन है मेरी। मैंने किया six minus five is equal to one, that is greater than equal to zero. बहुत बढ़िया, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आ गया, यानी कि यानी कि ट्रैवल पॉसिबल है, और जब ट्रैवल पॉसिबल तो रियर को आगे बढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो रियर आपका यहाँ से हट के यहाँ पे आ गया। फिर दोबारा हमने इस पर चेक किया भाई, क्या यहाँ पे पॉसिबल है, पुराना आपका एक लीटर पेट्रोल बचा हुआ है भाई, बैलेंस आपका वन आ रहा है, बैलेंस आपका वन आ रहा है, ठीक है। तो बैलेंस अगर आपका वन आ रहा है, फिर आप नई जगह पहुंचे, नई जगह में पहले आपने बैलेंस में अपना नया पेट्रोल प्लस कर लिया, बैलेंस इक्वल्स टू क्या हो गया one plus seven that is eight, और फिर आपने इसमें जो भी आपका डिस्टेंस है वो माइनस कर दिया, क्या आ गया फाइव आ गया, that is greater than equal to zero. बहुत बढ़िया, कंडीशन ट्रू आ गई, फिर दोबारा ट्रू आ गई, तो इसका मतलब ट्रैवल पॉसिबल है, और ट्रैवल पॉसिबल है तो रियर को हटा के आगे ले जाओ, रियर यहाँ आ गया। अब यहाँ पे हम गए, यहाँ पेट्रोल कितना है फोर, तो बैलेंस में नया पेट्रोल डाल दो भाई, पुराना पेट्रोल है पाँच, नया पेट्रोल है चार, तो पेट्रोल क्या हो गया टोटल नौ, कितना डिस्टेंस है पाँच है, माइनस कर लो, कितना पेट्रोल बच गया चार, that is greater than equal to zero, equal zero है तो भाई ट्रू आ गई, ट्रू आ गई तो मतलब रियर को काट के मैं कहाँ ले गया, मैं रियर को काट के स्टार्टिंग में ले आया, अब रियर यहाँ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। ये सब तो हट चुका है पहले शुरू में क्योंकि फ्रंट यहाँ पे आ गया था। अब यहाँ पे पेट्रोल कितना है चार और डिस्टेंस का कितना है छः, तो मेरे बैलेंस में देखते हैं क्या आंसर आएगा। बैलेंस में पड़ा हुआ है पुराना चार, तो ये चार और जो नया पेट्रोल ये वाला चार है इसको प्लस कर लेते हैं और माइनस करते हैं छः, तो क्या आ गया आठ माइनस छः, that is two greater than equal to zero. Condition फिर दोबारा ट्रू हो गई भाई, यानी यहाँ से भी आगे जाना पॉसिबल है, यानी यहाँ से भी आगे जाना पॉसिबल है। रियर को काट के मैं यहाँ पर ले गया, ओ हो हो, अब फ्रंट भी यहीं पर है और रियर भी यहीं पर है, तो मेरी ये वाली कंडीशन रीच हो गई। तो जब front equal to equal rear दिखा दो तो बोल दो साइकिल कंप्लीट है, तो बोल दो साइकिल कंप्लीट है। समझ में आ गई चीज़, बहुत बढ़िया भैया। आपने स्टार्टिंग में भी तो फ्रंट और रियर एक, एक साथ स्टार्ट किया है, आप बोल रहे हो फ्रंट यहाँ पे है और आप बोल रहे हो रियर यहाँ पे है, तो यहाँ पे भी तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी, यहाँ पर भी तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी। मैंने बोला दोस्त कोड लिखोगे ना तो अपने आप समझ जाओगे ऑर्डर वाइज किस स्टेटमेंट को कहाँ पर लिख रहे हो, तो ये कंडीशन स्टार्टिंग में आप बचा लोगे बहुत प्यार से। कोड लिखने का तरीका लिखोगे सब समझ में आ जाएगा, हवा में बातें करेंगे तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो ये लॉजिक आपको समझ में आ रहा थोड़ा बहुत कि ठीक है इस प्रकार से मैं इसको सॉल्व कर सकता हूँ। ये एक लॉजिक मेरे पास बन गया, ये एक लॉजिक मेरे पास बन गया है, ठीक है। और मुझे एक चीज़ और समझानी है आपको, जहाँ पे एक और एग्जाम्पल की मुझे नीड पड़ेगी, वो एग्जाम्पल मैं लेके आता हूँ और फिर इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो फटाफट इसको समझते हैं। ये आपके सामने एक और एग्जाम्पल मैं लेके आया हूँ और इसको डिस्कस करते हैं और यहाँ पे ये समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले मुझे क्या पता है कि मेरा जो बैलेंस है, जो बैलेंस पेट्रोल है मेरे पास जेब में, वो कितना है गाड़ी में, जीरो है स्टार्टिंग में। अब मुझे एक नया बैलेंस निकालना होता है। लेट्स से कि मेरा स्टार्टिंग जो है मैंने फ्रंट यहाँ से कर दिया है और मेरा रियर भी स्टार्टिंग में यहाँ पर है और मेरा स्टार्ट भी यहाँ पर है। मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ स्टार्टिंग में। तो बैलेंस क्या हो गया भैया, बैलेंस हो गया आपका पुराने वाला बैलेंस प्लस नया वाला पेट्रोल माइनस डिस्टेंस जो ट्रैवल करना है। तो ये क्या हो गया, पेट्रोल छः है, पुराना बैलेंस जीरो है, पेट्रोल छः है, डिस्टेंस पाँच है। बहुत बढ़िया, आंसर क्या आ गया one, that is greater than equal to zero. भैया ट्रू आ गई कंडीशन, अगर ट्रू कंडीशन आती तो मैं क्या करता हूँ, रियर को आगे बढ़ा देता हूँ। तो रियर आपका यहाँ से हट गया और रियर आपका यहाँ पर आ गया। बहुत बढ़िया। अब हम फिर दोबारा आगे गए तो मेरा बैलेंस जो है वो क्या हो गया, पुराने वाला बैलेंस कितना है वन वन, नया पेट्रोल कितना है सेवन और डिस्टेंस कितना है छः, माइनस करते छः, क्या आ गया आठ माइनस छः दो, greater than equal to zero. फिर से ट्रू आ गया। जब ट्रू आता है तो क्या करते हैं, इसको काट देते हैं और आगे बढ़ा देते हैं। तो आपका रियर कहाँ आ गया, यहाँ पर आ गया। मैं फिर से बैलेंस निकालने गया, मैं फिर से बैलेंस निकालने गया, पुराना कितना है दो, नया पेट्रोल कितना है चार, माइनस करना है सात, that is six minus seven, that is minus one, greater than equal to zero. False आ गया भैया। जब फॉल्स आता है तो क्या करते हैं, फॉल्स वाले केस में फ्रंट को हटाकर रियर के एक आगे लगा देते हैं। फ्रंट यहाँ पर आ गया, यहाँ से हटा देता हूँ। समझ में आई, स्टार्ट भी हटाना पड़ेगा। अब मैंने स्टार्ट यहाँ पर कर दिया है और मैंने रियर भी यहीं पर कर दिया है। समझ में आई? तो मुझे क्या समझ में आया अब तक, जब मैं इसको फ्रंट को यहाँ पर लगाया तो मुझे ये समझ में आया कि यार इस वाले ब्लॉक से अगर मैं स्टार्ट करूँ ना यार, तो मैं ट्रक को पूरा circular tour नहीं करवा सकता। समझ में आई? एक प्यारी सी और लॉजिकल चीज़ आपको समझाता हूँ, इस पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने क्या बोला, अगर मैं इस वाले ब्लॉक से यहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा हूँ तो इस बात की गारंटी है कि भैया मैं इस वाले ब्लॉक से भी यहाँ तक नहीं पहुँच पाऊंगा और मैं इस वाले ब्लॉक से भी यहाँ तक नहीं पहुँच पाऊंगा। इन शॉर्ट क्या कहना चाह रहा हूँ, यानी अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूँ तो यहाँ पहुँचना नॉट पॉसिबल, या फिर अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता तो भी यहाँ पहुँचना नॉट पॉसिबल, अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करता तो भी यहाँ पहुँचना नॉट पॉसिबल। दैट्स वाई मैंने फ्रंट को प्लस प्लस नहीं करा और मैंने फ्रंट को सीधा रियर प्लस वन कर दिया। अगर आपकी किसी की रीजनिंग हो ना वाई भैया वाई ये क्यों नहीं किया, तो भाई इसलिए नहीं किया, इसलिए मैंने इसको सीधा रियर प्लस वन कर दिया कि जो जो जगह मैं ऑलरेडी ट्रैवल कर चुका हूँ, जैसे मैं ये तीन जगह ऑलरेडी ट्रैवल कर चुका हूँ तो मैं यहाँ नहीं पहुँच पाया, तो मैं दोबारा फ्रंट को इन पर लगा के अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। फ्रंट को मैं सीधा वहाँ लगा दूंगा जहाँ पे कंडीशन ब्रेक हो गई, यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच पाता ना, तो मैंने यहाँ इस तरह फ्रंट को लगा दिया। समझ में आई? अगर आपसे कोई बोले कि भाई फ्रंट प्लस प्लस क्यों नहीं किया, front equal to rear plus one क्यों किया, तो आप बोलोगे कि अगर मैं यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच पा रहा हूँ तो इसका मतलब है कि मैं यहाँ से भी नहीं पहुँच पाऊंगा और यहाँ से भी नहीं पहुँच पाऊंगा। कोई आपसे बोलेगा अच्छा वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, रट्टा मारना आसान है, बट वाई, क्यों नहीं पहुंच पाओगे भाई? मैंने सिंपल चीज बोली कि हर एक ब्लॉक ना अगले ब्लॉक को एक कंट्रीब्यूशन देता है पेट्रोल का, है ना, बैलेंस में पुराने वाला बैलेंस ऐड होता है ना, ये देख रहे हो आप यहाँ पे। तो हर पीछे वाला ब्लॉक ना आगे वाले ब्लॉक को एक कंट्रीब्यूशन देता है दोस्त, वो भी पॉजिटिव। तो हर पीछे वाला ब्लॉक आगे वाले ब्लॉक को greater than equal to zero एक कंट्रीब्यूशन देता है। समझ में आई? तो अगर पीछे वाला ब्लॉक नहीं होगा तो वो कंट्रीब्यूशन कम ही होने वाला है, समझ रहे हो? तो अगर ये कुछ कंट्रीब्यूशन नहीं देगा इसको तो इसकी हालत और ख़राब होगी, इसके पास और कम पेट्रोल हो सकता है। समझ में आ रही है? मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि इस वाले ब्लॉक ने इस वाले को एक लीटर पेट्रोल दिया था, अगर आपको याद हो तो। और फिर यहाँ से जब आप इस पे गए थे तो इसने दो लीटर पेट्रोल दिया था, अगर आपको याद हो तो। अगर मान लो ये होता ही नहीं तो ये एक लीटर पेट्रोल भी नहीं मिल पाता इसको। तो अब ट्राई करके देख लो भाई, यहाँ पे कितना पेट्रोल बच रहा है, यहाँ पे एक लीटर पेट्रोल बचेगा, इसको इससे माइनस करके फिर आप यहाँ चले जाओगे। फिर आप यहाँ जाने की कोशिश करोगे तो आपको पाँच में शायद माइनस करोगे, माइनस दो आ गया, पहुँच नहीं सकते यहाँ से यहाँ तक। समझ गए? लॉजिक समझने की कोशिश करो। लॉजिक मेरा ये है कि भाई मैं अगर इस ब्लॉक को हटा दूं तो मेरा यहाँ से यहाँ पहुंचना और मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि भाई इस ब्लॉक ने इस वाले ब्लॉक को पेट्रोल का एक कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है, जो कि फॉर्मूले में आप देख पा रहे हो। इसलिए वाई वाई वाला पार्ट क्लियर होना चाहिए हर जगह कि ये क्यों नहीं किया, या फिर हम सीधा आगे क्यों बढ़ गए, या फिर हम अगर बोलते हैं कि हम यहाँ से यहाँ नहीं पहुँच पाए तो हम यहाँ से और यहाँ से भी नहीं पहुँच पाएंगे, क्यों? सवा, सवाल बहुत प्यारा सवाल है, इसलिए मैं इसमें टाइम लगा रहा हूँ जानबूझ के, ताकि पूरी क्लैरिटी मिले आपको, ठीक है। तो अब हमें समझ में आ गया, अब हमें समझ में आ गया भाई कि हम शुरू करने वाले हैं इस वाले ब्लॉक से, यहाँ से, है ना, यहाँ से शुरू करने वाले हैं। फटाफट इसको साफ सुथरा कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा और अच्छा समझने में आ जाए, ठीक है। चलो अब मैंने बोला कि हम कहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, हम स्टार्ट कर रहे हैं इस वाले ब्लॉक से। तो चलो इस वाले ब्लॉक से स्टार्ट करते हैं। मैंने बोला बैलेंस कितना होगा, बैलेंस स्टार्टिंग में जीरो होगा, और अब नया बैलेंस निकाल लेते हैं। क्या हो गया, जीरो प्लस पेट्रोल है दस और आठ, दस माइनस आठ that is two greater than equal to zero, that is true. True के केस में क्या करते हैं, रियर को हटा देते हैं और अगले में लगा देते हैं। पेट्रोल है छः और डिस्टेंस है छः, तो आपका बैलेंस क्या आ गया, बैलेंस आ गया पुराना balance that is two minus छः प्लस छः, सॉरी प्लस छः, और फिर यहाँ पे आप माइनस छः, तो ये इससे कट गया, आंसर आ गया two, that is greater than equal to zero, यानी ट्रू, यानी ट्रैवल पॉसिबल है, यानी आप इससे काट के रियर को यहाँ आगे लगा सकते हैं। बहुत बढ़िया। फिर आ गया फाइव और फोर, तो आपका बैलेंस क्या है पुराना, two plus five minus four that is three minus six that is seven minus four three greater than equal to zero that is true, यानी ट्रैवल पॉसिबल है, यानी रियर को आप यहाँ से हटा के घुमा के यहाँ पर लगा सकते हैं। बहुत बढ़िया। ठीक है, सिक्स और फाइव, तो आपका बैलेंस क्या आ गया, पुराने वाला three plus six minus five that is nine minus five that is four that is true greater than equal to zero, right. तो इसका मतलब रियर को आगे लेके जा सकते हैं। ये आ गया सेवन और सिक्स, तो मेरा आंसर क्या आ गया, पुराना वाला बैलेंस है चार, नया पेट्रोल है सात और डिस्टेंस है छः, ग्यारह माइनस छः that is पाँच, यानी कि greater than equal to zero, यानी कि ट्रू आ गया। ट्रू आ गया तो मैं क्या करता हूँ, रियर को मैं आगे बढ़ा सकता हूँ। अब आ गया चार और सात, पुराना पेट्रोल है पाँच, नया पेट्रोल है चार, डिस्टेंस है सात, ये हो गया नौ माइनस सात, ये दो है, greater than equal to zero, फिर से ट्रू आ गया, यानी मैं रियर को आगे बढ़ा सकता हूँ। रियर को मैं यहाँ से हटा के यहाँ पर ले आया। अब अगर ध्यान से देखो तो फ्रंट भी यहीं पर है और रियर भी यहाँ पर आ चुका है, तो आपकी ये वाली कंडीशन जो है मीट हो गई, आपकी साइकिल जो है वो कंप्लीट हो गई। समझ में आया क्वेश्चन? समझ में आया क्वेश्चन? इस प्रकार हमने एक एल्गोरिदम Queue बेस्ड अप्रोच इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दिमाग में निकाल ली है फ्रंट और रियर का यूज करके, ठीक है। तो इस प्रकार आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, इस प्रकार आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। मैं बोलूंगा मेरे पास एक और अप्रोच है, मैं बोलूंगा कि मेरे पास ना यार यहाँ पे एक और अप्रोच है। इस केस के अंदर जो अप्रोच अभी हम डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पे वर्स्ट केस में ना यार मुझे हर ब्लॉक को दो बार विजिट करना पड़ सकता है। वर्स्ट केस में हर ब्लॉक को दो बार विजिट करना पड़ सकता है। मैं बोलूँगा कि मैं दो विजिट नहीं करना, मैं सिंगल विजिट में ख़त्म करना चाहता हूँ, मैं सिंगल विजिट में ख़त्म करना चाहता हूँ। कैसे करोगे भैया? मुझे क्या पता था यार कि माइनस वन यहाँ पे आ गया था। इन शॉर्ट ये वाली जो चीज़ थी ना यार, इसको दोबारा से एक बार आपके लिए बनाता हूँ अच्छे से, ठीक है। तो ये आपका वहाँ पे क्वेश्चन फिर दोबारा तैयार है। मैंने क्या बोला आपको, मैंने बोला कि शुरू के दिन का जो बैलेंस आया था वो माइनस वन आया था। क्या मतलब है इस बात का? इसका मतलब है कि यार यहाँ से यहाँ तक का जो टूर था ना यार, यहाँ से इन तीन ब्लॉक का, इसमें टोटल माइनस वन पेट्रोल बचा था बैलेंस में। जब मैंने यहाँ से फ्रंट स्टार्ट किया होगा, मैंने यहाँ से रियर स्टार्ट किया होगा और यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ बेसिकली, तो मुझे क्या पता लगा यार इतने डिस्टेंस को ट्रैवल करने में ना बैलेंस मेरा माइनस वन आ गया, तो मैं रुक गया था भाई, नहीं जा सकता ना आगे मैं, क्योंकि मेरा पेट्रोल ही माइनस वन में चला गया। लॉजिकल बात कर रहा हूँ बिल्कुल, है ना। तो इन तीनों को मैं एक एक बार ट्रैवर्स कर चुका हूँ। तो जब मैं इन तीनों को ट्रैवर्स कर चुका हूँ ना यार, मैं नहीं चाहता मेरे को दोबारा ट्रैवर्स करने आऊँ। समझ आ गई? मुझे इतना पता लग गया कि इनके पास जो डेफिसिट पड़ रहा है, जो कमी पड़ रही है, वो एक लीटर पेट्रोल की पड़ रही है। अगर मैं इसको स्टोर करा के आगे बढ़ जाऊँ, मतलब कि लेट्स से कि अब जब मैं आगे बढ़ गया, जब मेरा फ्रंट यहाँ पर आ गया था तो मैंने इसको विजिट किया, मुझे पता लग गया ठीक है आगे बढ़ सकता हूँ। फिर मैंने इसको विजिट किया था, मुझे पता लग गया आगे बढ़ सकता हूँ। मैंने इसको विजिट किया था, फिर मुझे पता लग गया था मैं आगे बढ़ सकता हूँ। ऐसे घूम के मैं यहाँ पे आया। बट यहाँ तो ऑलरेडी मुझे पता है माइनस वन का डेफिसिट है, है ना। तो अगर मैं सिंपल से यहाँ पे यहाँ पहुँच के पता लगा लूँ कि मेरे पास कितना पेट्रोल बचा है, अगर मैं सिंपल यहाँ पे देख लूँ कि यार पेट्रोल कितना बचा है, तो मेरा जो पुराना बैलेंस बचा हुआ है, साथ में ये जो मेरा कमी है, ये जो मेरी कमी है कम पड़ रहा है, तो बैलेंस प्लस कमी अगर greater than equal to zero आ गई तो मैं तो बोल दूंगा कि भाई आंसर तो पॉसिबल है। दोबारा समझाऊं क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि मैंने स्टार्ट तो यहाँ से किया था शुरू में, तो इन तीनों के अंदर मेरा जो बैलेंस आया माइनस वन आया था तो मैं रुक गया था। अगर मैं इस माइनस वन को स्टोर करा लूँ एक वेरिएबल में, जिसको मैं बोलूँ कमी या डेफिसिट, और फिर आगे अपनी एल्गोरिथम शुरू कर दूँ तो मुझे पता था कि मैं यहाँ से पॉसिबल है आगे ट्रैवल करना, तो फिर मैं यहाँ पहुँच गया। फिर यहाँ से पॉसिबल था आगे ट्रैवल करना, फिर मैं आगे पहुँच गया। पता कैसे चला भैया पॉसिबल था, क्योंकि बैलेंस में greater equal to zero आ रहा था। फिर मैं यहाँ पे गया, इसमें मतलब पॉसिबल आगे बढ़ना, तो मैं यहाँ से घूम के यहाँ पे आ गया। पर ये तो मैं ऑलरेडी ट्रैवल कर चुका हूँ ना, ये तो मेरे पास स्टोर्ड भी है माइनस वन। तो मैंने क्या बोला कि यार यहाँ से जब तुम यहाँ पे आ रहे हो ना, कितना पेट्रोल बचा तुम्हारे पास, इतना पेट्रोल बचा है, कमी कितने की है, इतने की कमी है भाई। अगर इनको प्लस करके तुम greater than equal to zero ला पा रहे हो तो तुम्हारा आंसर पॉसिबल है। खत्म खत्म। बहुत आसान क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन था। इंप्लीमेंटेशन और ज़्यादा आसान है, सॉल्व करके दिखाते हैं आपको। मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि मेरे पास ना एक डेफिसिट है, एक डेफिसिट है, कमी मेरे पास पेट्रोल की जीरो है, अभी स्टार्टिंग में जीरो है। फिर मतलब मेरे पास एक बैलेंस है, स्टार्टिंग में बैलेंस भी जीरो है। और मैं बोला मैं स्टार्ट कहाँ से कर रहा हूँ शुरू में, मैंने बोला स्टार्ट तो मैं स्टार्टिंग में जीरो इंडेक्स से कर रहा हूँ। तीन चीज़ें मेरे पास पड़ी हुई है। अब मैंने बोला मैं ट्रैवर्स कर रहा हूँ for int i equal to zero से आई लेस देन एन से आई प्लस प्लस। सबसे पहले ऐसा करो बैलेंस निकाल लो, बैलेंस निकाल लो, balance plus is equals to, कैसे निकलता है बैलेंस, पेट्रोल में से डिस्टेंस माइनस कर देते हैं। तो मैंने बोला P of I dot petrol minus P of I dot distance, balance निकल गया। चेक कर लो एक बार बैलेंस, बैलेंस कहीं नेगेटिव में तो नहीं आ गया। इफ बैलेंस इज नेगेटिव, अगर बैलेंस नेगेटिव होता तो क्या करते थे यार, अगर बैलेंस नेगेटिव होता तो क्या करते थे, याद करो याद करो। अगर बैलेंस नेगेटिव होता तो हम क्या करते थे, हम इस फ्रंट को हटा के यहाँ पे ले आते हैं ना, रियर प्लस वन कर दिया करते थे। इस केस में क्या करेंगे, यहाँ तो फ्रंट और कुछ रखा ही नहीं हमने। इस केस में क्या करेंगे सोचो, फटाफट सोचो। अगर बैलेंस नेगेटिव होगा तो हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहली चीज़ तो यार डेफिसिट में इसको स्ट्रॉन्ग, इस डेफिसिट में इसको ऐड कर लेते हैं कि यार इतनी कमी पड़ रही है, deficit plus is equals to balance. समझ में आ गई, इतने की तो कमी पड़ रही है भाई, इतने की कमी पड़ रही है। और फिर मैंने क्या बोला कि स्टार्ट को तो मुझे आगे बढ़ाना पड़ेगा भाई, अभी अगर मैं आईथ इंडेक्स पे हूँ तो नहीं, यहाँ तो नहीं बनेगी बात, है ना। इन शॉर्ट मैं बोलूँ कि आपका आई आप यहाँ पे थे, यहाँ पे थे, यहाँ पे थे, यहाँ पे आके आपका माइनस वन आ गया, तो स्टार्ट को आगे वाले से शुरू कर दो। मैंने बोला स्टार्ट को आगे वाले से शुरू कर दो, start is equals to I plus one. Front rear की नीड ही नहीं पड़ी आपको, आपने सीधा यहाँ पे आई प्लस वन कर दिया। और आपने बैलेंस को कि यार अब तो मैं यहाँ से नई जगह से स्टार्ट कर रहा हूँ तो बैलेंस को मैं जीरो कर देता हूँ, नई जगह स्टार्ट करूँ तो बैलेंस जीरो करना पड़ेगा भाई। हो गया, इतना काम कर लिया। फिर आप बाहर आ गए, आपने बोला कि यार अगर मेरी जो कमी है, यानी इफ डेफिसिट प्लस जो मेरा बैलेंस है अगर यहाँ greater than equal to zero आ गया तो मैं क्या बोला, इस केस में मेरा आंसर आप रिटर्न कर दो, रिटर्न स्टार्ट। एल्स इस केस में अच्छे से लिखते हैं इसको, इंडेंटेशन खराब हो गई है, एल्स मैंने बोला रिटर्न कर दो माइनस वन। बेसिकली मैंने बोला कि यार इसमें साइकिल कंप्लीट पॉसिबल ही नहीं है। समझ में आ गई, इतना ही कोड था भाई। इसको रन करके देख लेते हैं, इसको रन करके देख लेते हैं एक बार, इसको सबमिट करके देख लेते हैं एक बार, इसको सबमिट करके देख लेते हैं एक बार।
तो सारे टेस्ट केस पास हो चुके हैं। जानबूझ के मैंने आपको तीन अप्रोचेस बताई है इसको सॉल्व करने की, और लास्ट में जानबूझ के एक कोड किया है ताकि आपको लगे कि यार चीज़ तो बहुत आसान थी, फालतू की टेंशन ले रही थी। समझ में आई? इसमें कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है यार, दो पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपको नहीं समझ आया दोबारा बता देता हूँ। वो दो पॉइंट क्या है कि इस यहाँ पे जब हम करने गए थे ट्रैवल, तो हम देखा कि हम यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हैं, फिर हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ से यहाँ तक भी पहुँच सकते हैं, फिर हम यहाँ से जब यहाँ जाने का ट्राई कर रहे हैं तो हमें पता लगा कि अब मेरा पेट्रोल तो माइनस वन बच रहा है, यानी कि मुझे एटलीस्ट एक लीटर पेट्रोल की और नीड है यहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए। तो इन शॉर्ट मैं अगर यहाँ से स्टार्ट करूँ तो मैं इस ब्लॉक तक नहीं पहुँच पा रहा, मुझे ये दिख गया है ना, ये एक दो तीन कैलकुलेशन करके। तो अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करके इस ब्लॉक तक नहीं पहुँच पा रहा हूँ तो इस बात की गारंटी है कि बीच वाले जितने ब्लॉक है ना, ये और ये, इनसे भी मैं यहाँ तक नहीं पहुँच सकता। सवाल है क्यों नहीं पहुँच सकता? क्योंकि भैया हर एक पुराना ब्लॉक आगे वाले ब्लॉक को पेट्रोल का एक कॉन्ट्रीब्यूशन देता है, जो कि आपको इस फॉर्मूले में दिख गया होगा। अगर वो पुराना ब्लॉक ही हट जाए, यानी अगर मैं यहाँ से स्टार्ट कर लूँ तो पुराना ब्लॉक तो हट गया, क्योंकि मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ तो मेरे पास तो बैलेंस पेट्रोल कम ही होगा ना दोस्त, लॉजिकल बात है। तो इसलिए मैंने ये बात करी। अब मैंने बोला कि यार इस केस में मुझे दो बार ट्रैवर्स करना पड़ेगा हर ब्लॉक को, तो इसको मैं कैसे कम करूं, मैं सिंगल ट्रैवर्स करना चाहता हूं। तो मैंने बोला ठीक है, अगर मुझे कमी के बारे में पता हो कि यार इतने की कमी पड़ रही है इस पूरे एरिया की, तो, तो मैं सिंपल एक फॉर्मूला बनाता हूँ ना यार कि मेरा जो पेट्रोल बचा हुआ है और जो कमी पड़ रही है अगर वो प्लस करके ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आ गया तो भाई मैं तो आंसर पॉसिबल है, या फिर circular tour पॉसिबल है। समझ आई? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, जानबूझ के टाइम लगाया गया ताकि आपको क्लैरिटी मिल पाए, ठीक है। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है ये ऑनलाइन असेसमेंट के अंदर, तो भैया पढ़ना इसको ढंग से। तो टाइम क्या हो रहा है पूछ रहे हो, टाइम बताया तो तुम्हें, टाइम हो रहा है सुबह के एट फोर्टी सेवन, रात से हम शूट कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमें कहता है interleave first half of the queue with second half. Approach बताऊंगा सिर्फ और सॉल्व खुद करना ही, क्योंकि उतना ज़्यादा मुश्किल है नहीं। क्या मतलब है इस बात का, ध्यान से देखो, यहाँ पे आपकी Queue के अंदर वन टू थ्री फोर था, तो ये वाला एग्जाम्पल एक लेते हैं जहाँ पर हम बोला ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह। तो इसको इंटरलीव किस प्रकार करना है, सबसे पहले तो इसको दो हाफ में तोड़ दो भाई, ये पहला हाफ हो गया और ये आपका दूसरा हाफ हो गया। अब आंसर किस प्रकार बनाना है कि यार इसमें से एक एलिमेंट उठाओ इलेवन, फिर इसमें से एक एलिमेंट उठाओ फिफ्टीन, फिर इसमें से उठाओ ट्वेल्व, फिर इसमें से उठाओ सिक्सटीन, फिर इसको उठाओ थर्टीन, इसको उठाओ सेवनटीन, इसको उठाओ फोर्टीन और इसको उठाओ एटीन। बहुत बढ़िया। तो इसको हम कहते हैं interleaving first half with second half. जो भी आपके ये इस, इस केस में हमने Queue बोला हुआ है, ये Queue के अंदर ये सारे एलिमेंट मिले हुए हैं भाई, एक Queue है इस प्रकार की, मान लो यहाँ फ्रंट है, मान लो यहाँ रियर है, और इसमें आपने फर्स्ट और सेकंड हाफ को क्या करना है, इंटरलीव करना है। एक तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार, इसको बहुत प्यारा क्वेश्चन है और आसानी से किया जा सकता है। अप्रोच वन नंबर वन क्या कहती है मेरे को, अप्रोच नंबर वन क्या कहती है कि भाई fetch First half element from input queue, कि आप इनपुट Queue जो आपको ये दी हुई है उसमें से शुरू के हाफ का एलिमेंट उठा लो, ये उठा लो, and push into a new queue. Okay, तो इसका क्या मतलब हुआ कि आपने पुराने वाली Queue में क्या बचा, आपकी पुरानी वाली Queue में क्या बचा, सिर्फ इतना पार्ट बचा, क्योंकि ये वाला पार्ट तुमने न्यू Queue में डाल दिया होगा। तो इस पार्ट को लिख लेते हैं, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, और एक न्यू Queue होगी मेरे पास, एक नई Queue बना दी मैंने, उसमें क्या पड़ा है, उसमें फर्स्ट हाफ पड़ा है, ये वाले एलिमेंट ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। समझ में आ गई, समझ में आ गई? तो ये पहला स्टेप कहता है भाई। फिर मुझे क्या करना है सेकंड स्टेप के अंदर, ये मेरा पहला स्टेप है, सेकंड स्टेप क्या कहता है, तो सेकंड स्टेप कहता है कि भाई जब तक तेरी नई वाली Queue एम्प्टी नहीं होती ना, while not of new queue dot empty, तब तक खेलते हैं, चलो आ जाओ। तो हमने क्या बोला, पहले इलेवन का एलिमेंट डालना है, फिर ये वाला डालना है। तो हमने क्या बोला, चलो देखते हैं। तो हमने क्या बोला, ऐसा करो कि यार ये जो इलेवन है ना, इसको यहाँ से हटाओ और यहाँ पर लगा दो, समझ आई। फिर उन्होंने बोला ये जो फिफ्टीन है ना, इसको यहाँ से हटाओ और यहाँ पर लगा दो। फिर उन्होंने बोला ट्वेल्व है ना, उसको यहाँ लगा दो, सिक्सटीन को यहाँ लगा दो, मतलब यहाँ लगा दो का मतलब है सेम इसी वाली Queue वाली Queue के अंदर। फिर थर्टीन लगा दो, फिर सेवनटीन लगा दो, फिर फोर्टीन लगा दो और फिर एटीन लगा दो। अब ध्यान से देखो, ये तो बनाना था ग्यारह, पंद्रह, बारह, सोलह, तेरह, समझ आ गई। तो हमने कहा जब तक न्यू Queue एम्प्टी नहीं होती तब तक क्या करो, इसकी वैल्यू को निकाल लो, int value is equals to new queue dot front जो भी है निकाल लिया, ये वाले एलिमेंट निकल गया। फिर इसको पॉप कर दो न्यू Queue को एक बार, कि यार उसको आपने Queue से हटा दिया। फिर क्या करना है, जो आपकी Queue है उसके अंदर पुश कर दो उसको, Queue में पुश कर दिया आपने वैल्यू को, बहुत बढ़िया। तो आपने इस वाली वैल्यू को यहाँ पर डालने का काम कर लिया। अब जो यहाँ पड़ा हुआ है वो भी तो हटाना पड़ेगा, इस वाली को उठा के भी यहाँ डालना था, तो इसको कैसे निकालेंगे, बहुत बढ़िया, वैल्यू इज इक्वल टू जो भी आपकी Queue है उसका फ्रंट निकाल लो, Queue का पॉप कर दो और फिर आपके Queue में उसको पुश कर दो, Queue डॉट पुश वैल्यू। इस प्रकार आपने जो हमने ये वाली गेम खेली है ये अचीव कर ली। हो गया एक सोल्यूशन। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है भैया, मैंने बोला ऑफ एन है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है भैया, मैंने बोला एक नई Queue यूज़ करी हुई है भाई तुमने, जो कि आपकी एन बाई टू साइज की है, तो ऑफ एन मान लो। समझ आ गई। सवाल ये नहीं था, बट ध्यान से देखो सवाल क्या कहता था, सवाल कहता था only a stack can be use in auxiliary space. तो इस Queue की जगह जो नई Queue हमने बनाई है इसको हम यूज नहीं कर सकते, अलाउड ही नहीं है। भैया बताइए क्यों? अरे पता होना चाहिए ना थोड़ा बहुत, क्या करना नहीं होता ये तो क्या करते, स्टैक यूज करना है, स्टैक यूज करके सॉल्व करो। मैंने बोला ठीक है, आपने ये वाला क्वेश्चन तो अब तक होमवर्क में कर लिया होगा ना, जब मैंने आपको स्टैक का होमवर्क दिया था, implement इम्प्लीमेंट स्टैक यूजिंग Queue, और इसी का उल्टा इम्प्लीमेंट Queue यूजिंग स्टैक। अगर नहीं किया दोस्तों तो फटाफट कर लो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ठीक है, फटाफट कर लो। अब जो हम करने वाले हैं बहुत ही बेवकूफ़ी लगेगी आपको, बट सोल्यूशन यही है, क्योंकि स्टैक का यूज़ करना पड़ रहा है। ये हमें हार्ड कंस्ट्रेंट दिया हुआ है यहाँ पे सिर्फ स्टैक का यूज़ करना। दोबारा देखते हैं क्या हुआ। हमारे पास इनपुट में इस प्रकार एलिमेंट पड़े हैं, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, ये एलिमेंट पड़े हुए हैं। मैंने बोला मेरे पास स्टैक तुम दे दोगे, तो अगर मैं यहाँ पे इसको दो हाफ में डिवाइड कर दूँ ना यार, तो स्टैक में ये चार एलिमेंट आ जाएंगे। कैसे? ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये Queue में से हट गए। तो पहला स्टेप क्या कहता है, फर्स्ट हाफ ऑफ Queue को कहाँ डाल दो, स्टैक के अंदर डाल दो, ठीक है। तो ये वाला पार्ट यहाँ से हट गया, Queue के अंदर सिर्फ इतना ही पार्ट बचा हुआ है। समझ में आ गई? बहुत बढ़िया। स्टैक इस प्रकार का है। अब मैंने क्या बोला कि स्टैक में से वापस Queue में डाल दो, ठीक है। तो अब Queue किस प्रकार दिख रही है, तो अब Queue कुछ इस प्रकार दिख रही है भाई, यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो Queue में क्या पड़ा है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, फोर्टीन, थर्टीन, ट्वेल्व और इलेवन। ये बात समझ में आ गई। अब मुझे तो भाई इनको सीधा करना है ना पहले, मुझे तो इस पार्ट को सीधा करना है पहले, तो मैं इस पार्ट को सीधा कर लेता हूँ। तो मैंने क्या बोला कि यार चलो आ, ये वाला पार्ट तो मुझे स्टार्टिंग में चाहिए, तो थर्ड स्टेप में क्या बोला मैंने कि इस वाले पार्ट को ना यार, इस वाले पार्ट को पीछे लेके जाना है। तो मैंने क्या बोला, फर्स्ट हाफ ऑफ Queue को पॉप करो एंड पुश करो, मतलब फिफ्टीन पॉप किया पीछे डाल दिया, सिक्सटीन पॉप किया पीछे डाल दिया, इस प्रकार। तो आपकी Queue अब क्या हो जाएगी, आपकी कुछ इस प्रकार Queue हो जाएगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। यहाँ पर एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, एलिमेंट आ गए भाई fourteen, thirteen, twelve, eleven, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. बहुत बढ़िया। मैंने क्या बोला कि यार पहले पार्ट को दोबारा स्टैक में डाल दो। भैया क्यों कर रहे हैं इतना, देखो अभी समझ जाओगे कहानी बहुत, मुझे पता है सोल्यूशन बहुत घटिया लग रहा है आपको, बट एक तरीका है इसका। तभी तो मैंने आपको सीधा पहले Queue वाला सोल्यूशन बताया जहाँ के जहाँ पे सब कुछ सिंपल सॉर्टेड आपको दिख रहा है कि इस प्रकार हो जाएगा। अब इस पार्ट को मैंने दोबारा स्टैक में डाल दिया। फोर्थ को मैंने बोला कि यार फर्स्ट हाफ ऑफ Queue दोबारा स्टैक में डाल दिया हमने, क्या आ गया फोर्टीन, थर्टीन, ट्वेल्व, इलेवन।
क्या हुआ है, क्या फ़र्क पड़ा है इतने स्टेप लेने से? मुझे ये फ़र्क पड़ा है कि भाई जिस ऑर्डर में Queue में ये पड़ा हुआ था ना, अब मेरे को स्टैक से उसी ऑर्डर में मिल जाएगा, इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन। अच्छा, इसलिए बार बार स्टैक में डाल रहे हैं, क्योंकि जब मैंने पहली बार स्टैक में डाला था तो उसने इस ऑर्डर को Reverse कर दिया था, और जब मैंने दूसरी बार स्टैक में डाला है तो उसने फिर से Reverse किया और ये ओरिजिनल ऑर्डर में आ गया। तो ओरिजिनल ऑर्डर की वजह से मैंने दो बार स्टैक में डाला, ठीक है। तो अब मैं स्टैक से एलिमेंट जब निकालूंगा तो मुझे वो ओरिजिनल ऑर्डर में मिलेंगे। तो इन शॉर्ट मैं सिंपल सा एक लूप लिख देता हूँ भाई, while not S dot empty. इस केस में क्या करना है भाई, वैल्यू निकालो फटाफट से स्टैक के अंदर से, वैल्यू क्या निकलेगी तुम्हारी, एस डॉट टॉप निकल गई, एस में से पॉप कर दो भाई, फिर एस में से पॉप कर दो भाई फिर, ठीक है। अब क्या करना है, अब हम क्या करेंगे, इसको पुश कर देंगे भाई Queue के अंदर, Queue डॉट पुश, जो भी आपका वैल्यू आई है कर दी। तो इन शॉर्ट अब क्या हो जाएगा, तो इन शॉर्ट आपकी Queue में अभी तक सिर्फ चार एलिमेंट पड़े थे, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, हमने ग्यारह निकाल के यहाँ लगा दिया, ग्यारह निकाल के हमने यहाँ लगा दिया, बहुत बढ़िया। फिर मैंने क्या बोला, ग्यारह के बाद तो मुझे पंद्रह चाहिए, तो मैंने सिंपल सा बोला, जैसे ऊपर हमने देखा था ना जस्ट अभी ये वाला लॉजिक, जहाँ पे दो Queue में हमने ये लूप लगाया था, वही चीज़ कर रहे हैं। एक स्टैक है हमारे पास और एक Queue है, हमने क्या बोला, ये वैल्यू क्या हो गई, queue dot front queue dot pop, और फिर इसको पुश कर दो Queue के अंदर। तो इन शॉर्ट हमने ये वैल्यू उठा के यहाँ लगा दी पंद्रह। फिर हम वापस आए लूप में, हमने बारह उठाया, हमने बारह लगा दिया। फिर हम यहाँ पे गए, हमने सोलह उठाया, हमने सोलह लगा दिया। फिर हम वापस टैग में आए, हमने तेरह उठा लिया, हमने यहाँ तेरह लगा दिया, ठीक है। फिर हम यहाँ सत्रह उठाए, हमने यहाँ सत्रह लगा दिया, ठीक है। फिर हम यहाँ पे हमने चौदह लगा दिया सत्रह के बाद, ठीक है। फिर हम यहाँ पे गए, हमने अठारह लगा दिया, ठीक है। तो ध्यान से देखो तो आंसर क्या बन रहा है, ग्यारह पंद्रह बारह सोलह तेरह सत्रह चौदह अठारह। अगर आंसर ऊपर देखने जाओगे तो ग्यारह पंद्रह बारह सोलह तेरह सत्रह चौदह अठारह, तो आंसर सही निकल गया। तो दोबारा लिखता हूँ आपको दिखाएं, तो पहले फर्स्ट हाफ ऑफ Queue को स्टैक में डाला तो वो Reverse हो जाएगा जब निकालूंगा तो। स्टैक से क्यों वापस डाल तो आपको Reverse ऑर्डर मिल गया भाई, देख रहे हो Reverse हो गया पूरा का पूरा। बट मुझे तो ओरिजिनल ऑर्डर में चाहिए, तो मैंने क्या किया, मैंने इस वाले पार्ट को पीछे डाल दिया। क्यों डाला, ताकि ये वाला पार्ट स्टार्टिंग मिल जाए। मिल गया, वापस स्टैक में डाल देता हूँ। क्यों डाला, क्योंकि मुझे ओरिजिनल ऑर्डर में मिल जाएगा सब कुछ। अब ओरिजिनल ऑर्डर मिल गया, फिर मैंने अपना ये लॉजिक लगाया जहाँ पे मैं एक एलिमेंट स्टैक से उठाता हूँ और एक एलिमेंट Queue के फ्रंट से उठाता हूँ, मेरा काम हो जाता है। भैया बहुत बहुत बकवास था, बट यही तरीका सॉल्व करने का इसको, और ऑप्टिमल तरीका मैंने Queue से आपको बता दिया, सिंपल स्ट्रेट Queue लगाया और आंसर निकाला, ठीक है। तो स्टैक के द्वारा करना तो ये घुमा के कान पकड़ने वाली बात हो जाती है और कुछ भी नहीं है, है ना। होमवर्क आपके लिए, जो सोल्यूशन स्टैक वाला है इसका आप फटाफट से स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी दोनों मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। जिस प्रकार हमने एक क्वेश्चन किया था कुछ वीडियोस पहले, जहाँ पे हमने बोला कि यार n stacks in an array, एक एरे का यूज करके आप एन नंबर ऑफ स्टैक्स को इंप्लीमेंट करो। उसी प्रकार का एक और ये क्वेश्चन है, ठीक है। आ, ये कहता है कि यार k queues in an array, या फिर हम कह सकते हैं इन Single एरे। आपको एक Single एरे गिवन है, आपको एक Single एरे गिवन है। लेट्स से कि हम एक Single एरे इस प्रकार दिया हुआ है, इसके अंदर ये कुछ कुछ ब्लॉक्स हैं। हमें उसने बोला कि आपके पास के की वैल्यू जो है वो थ्री है, तो इस Single एरे का यूज़ करके तीन queue, Q one, Q two, Q three implement करके दिखाओ। मैं पुश करना चाहूँ तो मैं इन तीनों में से किसी एक में कर पाऊँ या किसी में भी कर पाऊँ, मैं पॉप करना चाहूँ तो मैं किसी के अंदर भी पॉप कर पाऊँ, ठीक है। पर आप यूज़ करेंगे सिर्फ Single एरे का, कुछ नहीं कहता है। अगर आप already N stacks in an array वाली वीडियो देख चुके हैं तो आपको बहुत सहायता मिलने वाली है और आसान हो जाएगी आपके लिए चीज़ें बहुत ज़्यादा। इसको सॉल्व किस प्रकार करना है, अप्रोच वन सोचते हैं, ब्रूट फोर्स। हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या बोला होगा, यार क्या है, कितनी क्यूज़ है, टोटल नंबर ऑफ क्यूज़ कितनी, के है, पर मेरे पास तो Single एरे है। तो अगर मैं इस प्रकार इस एरे को, अगर मैं इस एरे को के भागों में तोड़ दूं, अगर मैं इस एरे को के पार्ट्स में तोड़ दूं, मैं बोलूं कि यार ये एक के हो गया, ये दूसरा के हो गया और ये तीसरा के हो गया, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका किस लेंथ का हो जाएगा, अगर ये टोटल लेंथ आपकी एन है तो ये पार्ट आपके एन बाई के का हो जाएगा, एन बाई के का हो जाएगा, एन बाई के का हो जाएगा। तो इस प्रकार आपने क्या बोला कि यार जो इतना एरिया आ रहा है ये मेरा क्यू वन का हो गया, इसमें मैं क्या करूँगा, फ्रंट यहाँ लगा दूंगा और रियर यहाँ लगा दूंगा, और अपना नॉर्मल जैसे मैंने लास्ट वीडियो में सीखा था ना यार कि Queue को एरे से किस प्रकार इंप्लीमेंट करते हैं, उस प्रकार इसमें पुश पॉप ऑपरेशन चलेंगे। फिर मैंने क्या बोला कि यार यहाँ से लेके यहाँ तक जो एरिया आ रहा है इसमें भाई क्यू टू चलेगा, इसमें फ्रंट यहाँ लगा दूंगा और रियर यहाँ लगा दूंगा, और सेम जो मैंने लास्ट लेक्चर में सीखा Queue एरे से Queue कैसे इंप्लीमेंट करते हैं वो वाला लॉजिक लगा दूंगा। उसी प्रकार मैंने बोला यहाँ से लेके यहाँ तक ये मेरा क्यू थ्री का एरिया हो गया, इसमें मेरा क्यू थ्री जो है वो पुश पॉप करेगा, ठीक है। तो इसमें फ्रंट इसका यहाँ लगा दूंगा, रियर इसका यहाँ लगा दूंगा और पुश पॉप आप कर पाएंगे। तो ये आपकी एक अप्रोच हो गई जहाँ पे आप क्या करते हो, एरे को बेसिकली के पार्ट्स में तोड़ देते हो। हर एक पार्ट की लेंथ जो होती है वो कितनी होती है, एन बाई के होती है। एन का मतलब है एरे का साइज, ठीक है। तो आप क्या करते हो, इस प्रकार इसको सॉल्व करते हो। बट इसमें सेम वही दिक्कत है जो हमने स्टैक वाले क्वेश्चन में देखी थी कि मान लो मैंने यहाँ पर कुछ एलिमेंट पुश कर लिए, मान लो मैंने यहाँ पे कुछ डाल दिया, वन डाल दिया, टू डाल दिया, थ्री डाल दिया, अब मैं फोर डालना चाहता हूँ, मैं क्यू टू के अंदर ही फोर डालना चाहता हूँ, तो बोलेगा कि नहीं भाई स्पेस नहीं है, ओवरफ्लो हो गया। तो आपका कोड बोलेगा कि ओवरफ्लो हो गया। बट अगर कायदे से हम देखें तो भाई साहब ये स्पेस भी खाली पड़ा हुआ है और ये स्पेस भी खाली पड़ा हुआ है। तो ये अप्रोच से आप सॉल्व तो कर सकते हो इस क्वेश्चन को, बट आप स्पेस को ऑप्टिमली यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं। आपका जो सोल्यूशन है ना यार, वो स्पेस को ऑप्टिमली यूटिलाइज नहीं कर पा रहा है। इसमें यही एक ड्रॉबैक है इस सोल्यूशन का। अप्रोच वन क्या कहती है कि भाई मेरे पास एक Single एरे है, मुझे कितनी Queue इंप्लीमेंट करनी है, मुझे k Queue इंप्लीमेंट करनी है, तो Single एरे के पार्ट में तोड़ दो भाई, टोटल के नंबर ऑफ पार्ट्स में तोड़ दो, हर एक पार्ट एक Queue को दे दो, समझ गए। तो इस प्रकार की चीज़ें चल रही हैं। बट इसमें इशू ये है कि यहाँ पे स्पेस ऑप्टिमली यूटिलाइज नहीं हो रहा है, स्पेस ऑप्टिमली यूटिलाइज नहीं हो रहा है। ये बात समझ में आ रही है। अब हम बात करेंगे हमारी अप्रोच टू के बारे में, ठीक है भैया, अगर इस प्रकार नहीं तो फिर किस प्रकार करना है। मैंने बोला सेम जैसे हमने स्टैक वाले क्वेश्चन में किया था ना, हमने एक नेक्स्ट एरे बनाया था जो हमें बताता है कि यार फ्री स्लॉट की लिस्ट कि यार इस ब्लॉक के बाद अगला फ्री स्लॉट कहाँ मिलेगा, उसके बाद अगला फ्री स्लॉट कहाँ मिलेगा, है ना।
और हमने बोला था कि हमारा फ्री स्लॉट होना चाहिए, बता दो कि करंट फ्री स्लॉट कौन सा अवेलेबल है। उस प्रकार हमने खुद को स्टैक में सीखा था, वही चीज़ हम यहाँ पे करने वाले। तो हमने क्या बोला कि मुझे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या क्या चाहिए। पहले तो मुझे एक एरे चाहिए भाई, पहले मुझे एक एरे चाहिए जिसके अंदर मैं अपना डेटा जो है वो स्टोर करूंगा, है ना। उसने बोला Single एरे में इंप्लीमेंट करना, तो मैंने बोला मेरे को सबसे पहले तो एरे चाहिए। समझ में आ गई ये चीज़, ठीक है। एन साइज का मैंने ये एरे बना दिया, ये एन माइनस वन इंडेक्स हो गया, जीरो इंडेक्स हो गया, बढ़िया। अब मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि यार मुझे ना, अब मैं Queue इंप्लीमेंट करने जाता हूँ तो मुझे एक फ्रंट का एरे चाहिए होगा और एक रियर का एरे चाहिए होगा। भैया क्यों चाहिए ये? जैसे स्टैक वाले क्वेश्चन में देखा कि हमें एन स्टैक्स इंप्लीमेंट अगर करने हैं तो मुझे उन सबके टॉप चाहिए थे, तभी तो मैं ट्रैक कर पाऊंगा ना कि पहला स्टैक कहाँ पे है, दूसरा स्टैक कहाँ पे है। उसी प्रकार Queue को ट्रैक करने के लिए क्या चीज़ें होती हैं, उसका फ्रंट और रियर एलिमेंट, ठीक है। तो उसी प्रकार मैंने ये किस साइज़ के, मुझे टोटल k Queue बनानी है ना, k Queue बनानी है, तो मैंने के साइज़ के फ्रंट बना लिया और के साइज़ का रियर बना दिया। समझ में आ गई ये चीज़? तो मैंने बोला अगर के की वैल्यू थ्री है तो ऐसा करो फ्रंट में तीन साइज़ का एरे बनाओ और इसके अंदर सबको इनिशियल कर दो स्टार्टिंग में माइनस वन से, स्टार्टिंग में माइनस वन से कर रहे हैं जैसे लास्ट वाले वीडियो में देखा। उसी प्रकार मैंने क्या बोला कि रियर में भी सेम तीन साइज़ का एरे बनाओ और उसको भी तुम इनिशियलाइज कर दो माइनस वन से स्टार्टिंग में, ठीक है। तो इसको हम स्टार्टिंग में माइनस वन से इनिशियलाइज कर देते हैं, ठीक है। और ऊपर वाले को साफ तरीके से बनाते हैं, थोड़ा सा अच्छे से बनाते हैं, इसको हम साफ कर देते हैं। ये दो चीज़ें हो गई। फिर मैंने क्या बोला, मुझे एक लिस्ट चाहिए जिसका नाम मैंने रखा है वो नेक्स्ट, या फिर मैंने बोला मुझे एक एरे चाहिए, एक डेटा स्ट्रक्चर चाहिए जिसमें मैं इसका नाम रख दिया नेक्स्ट, इसका साइज है एन। ये टोटल बेसिकली जो भी आपका इनपुट एरे का साइज है। ये क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है भाई कि करंट ब्लॉक के बाद नेक्स्ट फ्री ब्लॉक कौन सा होगा, सिर्फ इतना ही। स्टैक के अंदर हम दो चीज़ें देखी थी यार, कि हमने बोला था अगर एरे ऑफ आई, यानी अगर ये एलिमेंट जो है, अगर एरे ऑफ आई में आपका कोई एलिमेंट स्टोर्ड है तो उस टाइम पे दर्शाएगा नेक्स्ट ऑफ आई क्या दर्शाएगा कि भाई अगला एलिमेंट स्टैक में कौन सा होगा। अगर एरे ऑफ आई जो है वो एम्प्टी है तो उस टाइम पे नेक्स्ट आपको दर्शाएगा कि अगला फ्री स्लॉट कौन सा होगा। दो काम थे उसके वहाँ पे, ठीक है। तो वो चीज़ वहाँ पे थी। यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, यहाँ पर नेक्स्ट का काम ये है भाई, ये दर्शा रहा है करंट ब्लॉक के बाद अगला फ्री ब्लॉक कौन सा होने वाला है। एक तरीके से आपको एक लिस्ट पड़ी हुई है जो कि आपको फ्री स्लॉट के बारे में दर्शा रही है। एक ऐसी लिस्ट पड़ी हुई है जिसको देख के आप पता लगा सकते हैं कि फ्री स्लॉट्स कैसे कैसे अवेलेबल हैं, ठीक है। तो मैं आपको बना के दिखाता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। हो सकता है कि आपको अभी समझ में ना आया कि मैंने क्या बोला है ना, एक बार समझा देता हूँ, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम यहाँ पे देखें, एग्जाम्पल के लिए अगर हम मान लो, चलो कुछ भी मान लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब मैंने क्या बोला कि मैंने क्या बोला कि भाई zero index, first index, second index, third index, fourth index, fifth index, six index.
तो मैंने क्या बोला यार जीरो वाले ब्लॉक के बाद अगला वाला ब्लॉक कौन सा फ्री है, तो इनिशियली, इनिशियली तो मैं देखूँ तो पूरा का पूरा एरे एम्प्टी है। जीरो के बाद कौन सा फ्री है, जीरो के बाद ये वाला फ्री है जिसका इंडेक्स वन है, तो यहाँ वन आ गया। मतलब फर्स्ट वाले ब्लॉक के बाद यानी फर्स्ट इंडेक्स वाले ब्लॉक के बाद अगला कौन सा फ्री है, तो फर्स्ट के बाद कौन सा फ्री है, ये वाला फ्री है। तो स्टार्टिंग में तो इस प्रकार चलेगा, टू के लिए थ्री फ्री है, थ्री के लिए फोर फ्री है, फोर के लिए फाइव फ्री है, फाइव के लिए सिक्स फ्री है, इसके लिए सेवन फ्री है। सेवन के लिए मान लो अगर ये इंडेक्स सेवन है तो सेवन के बाद तो कोई ब्लॉक अवेलेबल ही नहीं है, तो कोई फ्री ही नहीं है, तो आपने माइनस वन डाल दिया, ठीक है। और चौथी चीज़ हमारे पास क्या होती थी, चौथी चीज़ हमारे पास होती थी फ्री ब्लॉक, या हम कह सकते हैं फ्री स्पॉट। तो एक वेरिएबल था जो कि मैं दर्शाता था कि भाई अभी करंट अवेलेबल नियरेस्ट आपका फ्री स्लॉट कौन सा है। तो स्टार्टिंग में तो हम क्या बोलेंगे यार सबसे पहला फ्री स्लॉट कौन सा है, भाई जीरो है, तो हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में जीरो डाला होता था। तो ये वो चार चीज़ें जो कि हमें रिक्वायर्ड होती है के क्यूज इंप्लीमेंट करने में सिंगल एरे के अंदर, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, इसको फटाफट साफ सुथरा कर दोबारा से। चलो हम आते हैं फटाफट पुश पे कि भैया पुश किस प्रकार करना है। मैंने बोला सिंपल है यार, आराम से सोचते जाओ क्यू किस प्रकार काम करती है और काम आपका हो जाएगा। सबसे पहले जब हम पुश करते हैं पहली कंडीशन क्या चेक करते हैं, पहली कंडीशन हमारी ये चेक होती है कि भाई ओवरफ्लो तो नहीं हो गया, ओवरफ्लो चेक कर लेना भाई। भाई ओवरफ्लो कैसे चेक करते हैं, ओवरफ्लो होता क्या है, मतलब ओवरफ्लो का मतलब है कि जो एरे आपको दिया हुआ इसमें आप डेटा पुश कर रहे हैं, मान लो भर जाए, मान लो उसका साइज पूरा हो गया, वहाँ पे सारे एलिमेंट डल चुके हैं, खाली स्पेस ही नहीं है, तो उस केस में आप और नए एलिमेंट से पुश नहीं कर पाओगे, तो आप क्या बोलोगे कि भाई ओवरफ्लो हो गया। समझ में आई, आप क्या बोलोगे ओवरफ्लो हो गया। तो ओवरफ्लो कब होता है भाई, जब आपका फ्री स्लॉट जो है माइनस वन हो जाए, है ना। अभी तो फ्री में आपको कोई ना कोई आंसर दिखा रहा है, जब फ्री के अंदर माइनस वन आ जाएगा तो आप बोलोगे ओवरफ्लो हो गया, ठीक है। तो आपने ये काम कर लिया, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद मुझे जहां पर एलिमेंट पुश करना है मुझे वो इंडेक्स तो पता हो, एरे के अंदर मैं कहाँ पुश करना है मुझे इंडेक्स पता होना चाहिए। तो मैंने एक इंडेक्स निकाल लिया, मैंने बोला कि यार find index, find index where we want to insert. तो इंडेक्स कैसे निकलेगा, इंडेक्स कैसे निकलेगा, इंडेक्स निकालने का सिंपल तरीका है, मैंने एक इंडेक्स बना लिया, इंट इंडेक्स, कहाँ डालोगे, जो भी सबसे पहला फ्री स्लॉट अवेलेबल होगा वो कैसे मिलता है, वो तो भाई इस वेरिएबल से मिलता है फ्री स्पॉट से, तो आपने लिख दिया फ्री स्पॉट। हमने क्या बोला यार इस जगह पे तो हम अब कुछ पुश करने वाले हैं, तो मुझे इस फ्री स्लॉट को अपडेट करना पड़ेगा। तो अगला स्टेप क्या हो गया, अपडेट करना है मुझे, किसको अपडेट करना है, फ्री स्पॉट को। क्या, क्योंकि यहाँ इस पर तो कुछ डलने वाला ना, इस वैल्यू पे कुछ ना कुछ डलने वाला है, तो मुझे इसको अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट कैसे करेंगे, मैंने बोला सिंपल है भाई, मैं नेक्स्ट वाले से पूछ लूंगा भाई जीरो के बाद अगला आंसर क्या होगा, तो बोलेगा जीरो के बाद अगला आंसर जो है वन होगा, ठीक है, सिंपल है। तो मैंने क्या बोला, फ्री स्पॉट को अपडेट कर दो। फ्री स्पॉट कैसे अपडेट होता है, नेक्स्ट ऑफ इंडेक्स। समझ में आ गई इतनी बात, ये हो गया। अब मैंने आगे क्या बोला कि यार हो सकता है कि मैं पहला एलिमेंट पुश करने आया हूँ, भैया पहला एलिमेंट अलग से चेक क्यों कर रहे हो, मैंने बोला सिंपल लॉजिक है भाई, हमने फ्रंट और रियर माइनस वन से स्टार्ट किए हैं, तो जब मेरा पहला एलिमेंट आएगा तो मुझे उसको अलग से हैंडल करना पड़ जाएगा। समझ रहे हो इस बात को, हमने जैसे पुरानी वाली वीडियो में किया था, आपको पता होना चाहिए कि हमने फ्रंट और रियर माइनस वन क्यों लिए थे। मैं जब भी पढ़ाता हूँ क्यों वाला पार्ट क्लियर करता हूँ ताकि आपको आने वाली वीडियो में चीज़ें क्लियर होती जाएं। तो इसलिए हम यहाँ पे अलग से हैंडल कर रहे हैं हमारा फर्स्ट एलिमेंट। फर्स्ट एलिमेंट आया अगर, If first element, अगर आप किसी भी Queue पुश करना है और ये पहला एलिमेंट है तो पहला एलिमेंट कैसे पता लगता है? सिंपल यार चेक कर लो ना यार कि आपका अगर फ्रंट जो है आपकी क्यू एन का, क्यू एन मतलब टोटल कितनी Queue बनानी है, Q one Q two Q three इस प्रकार बनानी है। तो मैंने बोला कोई एंथ Queue है उसका अगर front is equal to equal to minus one है, अगर उसका फ्रंट माइनस वन है तो इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं डाला अब तक, तो उस केस में क्या करेंगे, फ्रंट को अपडेट कर देंगे भाई। मैंने बोला इसके फ्रंट को अपडेट कर दो भाई, फ्रंट को अपडेट कर कहाँ लगाओगे, जो करंट इंडेक्स है वहीं पता लगाओगे। समझ में आ गई चीज़। इसका एक एल्स पार्ट होगा, अगर फर्स्ट एलिमेंट नहीं है तो ये बड़ा प्यारा समझने में यार, इसको समझते हैं कैसे होगा। इसका मतलब ये है, मान लो कि ये आपकी Queue थी, मान लो आपकी Queue थी, आपने यहाँ पे Q1 जो है, मैं Q1 को यहाँ पे येलो कलर से दर्शा रहा हूँ, ठीक है, और Q2 को मैं यहाँ पे व्हाइट कलर से दर्शाऊंगा। तो मैंने बोला मान लो Q1 के लिए आपने एलिमेंट पुश कर दिया यहाँ पे थ्री और यहाँ पर फाइव, फिर क्या हुआ आपका, किसी ने बोला कि Q2 का एलिमेंट पुश करो तो आपने Q में पुश कर दिया थ्री और यहाँ पे एट बना लो इसको, इसको नाइन बना लो, ठीक है। अब आपको किसी ने फिर दोबारा बोला कि यार Q1 के लिए मुझे पुश करना है सेवनटीन, तो आप सेवनटीन पुश करने आओगे, ठीक है। बट आपकी Q1 किस प्रकार चल रही है, आपकी Q1 इस प्रकार चल रही है, Q1 के अंदर पहले ये एलिमेंट होगा, फिर ये एलिमेंट होगा और उसके बाद ये एलिमेंट होगा। इसका मतलब ये वाला एलिमेंट इस वाले एलिमेंट से लिंक्ड होना चाहिए किस प्रकार, किसी ना किसी प्रकार होना चाहिए। तो मैं जब भी कोई एलिमेंट पुश करता हूँ इस Queue के अंदर, I make sure कि भाई ये वाला एलिमेंट पुराने वाले एलिमेंट से लिंक्ड हो। वो कैसे करूंगा भाई, नेक्स्ट वाले एरे का यूज करके। मैं क्या बोलूंगा, अगर मैं मान लो कि 17 पुश करने वाला था तो रियर यहाँ पे होता है इस Queue का, Q N, rear of Q N. मैं क्या बोलता कि यार नेक्स्ट ऑफ इसका, नेक्स्ट ऑफ इस रियर का कहाँ पे होना चाहिए, इस पर होना चाहिए। इसका नाम क्या है, इसका नाम ही तो इंडेक्स है। तो मैंने बोला next of rear of Q N is equals to index. क्या मतलब है इस बात का, इसका मतलब सिर्फ ये है कि मैं जो नई नया एलिमेंट डाल रहा हूँ ना यार, मैं जो नया एलिमेंट डाल रहा हूँ, अच्छे से एक बार आपको समझाऊँ, इसका मतलब एक बार समझा देता हूँ आपको किस प्रकार होगा। मैंने बोला कि मैं Q1 के एलिमेंट को दर्शाऊंगा इससे और मैं Q2 के एलिमेंट को दर्शाऊंगा इससे, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, अगर मान लो ये मेरा एक एरे है, अगर मान लो ये मेरा एक एरे है, इसके अंदर कुछ ब्लॉक्स हैं, ठीक है। तो मैंने बोला Q1 में मान लो दो एलिमेंट पुश करने आए हैं, एक थ्री और एक फाइव, तो आपने यहाँ पे थ्री पुश कर दिया और आपने यहाँ पे फाइव पुश कर दिया। अभी चलो कॉन्टिन्यूस है तो आपको दिमाग में उतना हिट नहीं कर रहा कि भैया लॉजिक क्यों लगाना पड़ रहा है। लेट से अब मान लो कि Q2 के कुछ एलिमेंट आ गए, कि किसी ने बोला कि भाई Q2 के अंदर आप सेवन डालो और नाइन डालो, अभी भी आपको सही लग रहा है कि ठीक है कॉन्टिन्यूस है, क्या दिक्कत आ रही है। बट अगर आप दोबारा कोई आके बोल दे कि भाई Q1 के अंदर मुझे फिफ्टीन डालना है, तो फिफ्टीन तो आप यहाँ पर डाल दोगे, बट इस फिफ्टीन को मुझे पुराने वाले एलिमेंट से कनेक्ट भी तो करना पड़ेगा, ताकि जब मुझे कोई बोले कि यार Q1 के सारे एलिमेंट बताना, तो आप बोलो कि पहले थ्री था, फिर फाइव था, फिर फिफ्टीन था। तो फाइव के बाद जो फिफ्टीन बताओगे ना, आप कैसे बताओगे, कोई ना कोई एक लिंक तो होना चाहिए। वो लिंक किस प्रकार होगा, वो आपके नेक्स्ट एरे के द्वारा होगा। पहले आपका रियर यहाँ पॉइंट कर रहा होगा, फिर जब आप यहाँ पुश करना चाहते थे तो आपने रियर को आगे बढ़ाया और यहाँ पुश कर दिया। समझ गए मेरी बात? तो हमने बेसिकली क्या बोला, हमने ये बोला कि स्टार्टिंग के अंदर आपका रियर यहाँ पॉइंट कर रहा होगा, इसको हम बोलेंगे रियर ऑफ किसका, कौन सी Queue का, इस वाली Queue का, यहाँ पॉइंट कर रहा होगा यहाँ पर क्यू एन के लिए। जब आपने बोला तो इसको हम क्या बोलेंगे, किसका रियर है ये, मैंने बोला ये रियर है किसका, कौन सी Queue का, क्यू वन का, तो मैंने बोला रियर ऑफ क्यू वन है ये। जब किसी ने बोला कि यार फिफ्टीन पुश करना है, तो आपने इस रियर को यहाँ से हटा के यहाँ पे लगाया और यहाँ फिफ्टीन पुश कर दिया, ऐसे कुछ किया होगा ना।
तो हम किस प्रकार ट्रैक रखें कि यार फाइव के बाद ना मुझे यहाँ पर जाना है क्यू वन के लिए। अगर मैं पॉप करने जाऊँ तो मुझे पता है पहले मैं ये पॉप करूँगा, फिर मैं ये पॉप करूँगा, फिर मैं ये पॉप करूँगा दोस्त, ये नहीं करूँगा, क्योंकि भाई ये क्यू वन का पॉप करने जा रहा हूँ मैं Q one Q one Q one और ये जो एलिमेंट है ये क्यू टू का है। तो मुझे बेसिकली मैं क्या चाहता हूँ, बेसिकली मैं ये चाहता हूँ कि मैं किसी प्रकार इस फाइव को इस फिफ्टीन से लिंक कर दूँ। तो उसके लिए मैं क्या बोलूँगा, ये फाइव कैसे दर्शा रहा हूँ मैं, ये फाइव इससे दर्शा रहा हूँ। तो मैंने बोला इस फाइव का नेक्स्ट जो है ये इस प्रकार कि इस रियर का जो नेक्स्ट आ रहा है उसको लिंक कर दो, इसको जहाँ पे पुश करने वाले इंडेक्स हम ऑलरेडी निकाल चुके थे यहाँ पे, ठीक है, इंडेक्स, तो इसको आपने इंडेक्स में डाल दिया। तो इन शॉर्ट आपने क्या किया, आपने इसको इस पे एक तरीके से पॉइंट करवा दिया यूजिंग नेक्स्ट एरे। समझ में आ गई चीज़? इस प्रकार आपने नेक्स्ट एरे को एक और तरीके से यूटिलाइज कर लिया। ये चीज़ हमने सीख ली। तो हमने क्या देखा, ये वाला पार्ट भी हो गया। अब अगला पार्ट क्या कहता है, अब अगला पार्ट क्या कहता है, अगला पार्ट ये कहता है कि जो करंट इंडेक्स है ना यार, ये वाला, यहाँ पे कोई ना कोई वैल्यू डालने वाले हैं हम, है ना, इसमें कोई वैल्यू डालने वाले हैं तभी तो पुश ऑपरेशन बोल रहे हैं इसको। तो इसका नेक्स्ट को माइनस वन करना पड़ेगा यार, क्या इसका नेक्स्ट जो है इसमें हमने कोई वैल्यू डाल दिया तो इसको कोई फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, इसको माइनस वन कर दो, ठीक है। आगे क्या होगा, मैंने बोला आगे बहुत सिंपल है भाई, मैं जब भी किसी Queue में इंसर्ट करता हूँ तो कहाँ करता हूँ, रियर में करता हूँ। तो रियर को मुझे आगे लेके जाना पड़ेगा कि भाई रियर ऑफ क्यू एन कहाँ पर जाना है मुझे, मुझे कहाँ पर जाना है, मुझे इंडेक्स में जाना है। मैंने बोला इंडेक्स में ले जाओ। अब क्योंकि मुझे पता है पुश कहाँ करता हूँ, हमेशा रियर में करता हूँ। फिर मैंने क्या बोला कि A R R of I index is equals जो भी आपको इनपुट में दिया हुआ है डेटा उसको डाल दिया। यहाँ पे आपने क्या किया, पॉइंट कर दिया रियर को, पॉइंट रियर टू इंडेक्स, ताकि यहाँ, क्योंकि हम यहाँ पुश करने वाले हैं। और यहाँ पर हमने क्या किया, पुश कर दिया, पुश एलिमेंट। समझ में आई ये चीज़? तो इस प्रकार हमने एक एल्गो तैयार कर ली है। ड्राई रन करेंगे, टेंशन लेनी, हम स्टेप बाय स्टेप फिर दोबारा समझ लेते हैं। पर हुआ क्या, हमने क्या बोला सबसे पहले कि सबसे पहले यार ओवरफ्लो चेक कर लो, अगर free equal to to minus one है, कोई फ्री स्लॉट अवेलेबल ही नहीं है तो इसका मतलब ओवरफ्लो हो चुका है। फिर हमने क्या बोला कि इंडेक्स फाइंड करो जहाँ हम पुश करना चाहते हैं। मुझे क्या पता है कि यार वो तो कहाँ मिलेगा, इस फ्री स्पॉट में मिलेगा। तो मैंने इंडेक्स फ्री स्पॉट निकाल लिया। फिर मैंने बोला इस पर तो जो फ्री स्पॉट में वैल्यू थी यहाँ पर तो मैं कुछ पुश कर दूंगा, तो इसमें फ्री स्पॉट को अपडेट करना पड़ेगा। अपडेट कर दो। अपडेट कैसे करोगे, नेक्स्ट एरे का यूज़ करके कर दिया। फिर क्या हो सकता है, जो एलिमेंट पुश करने आया वो पहला एलिमेंट हो सकता है, तो अगर वो पहला एलिमेंट है तो फ्रंट को अपडेट कर दो, अगर वो पहला एलिमेंट नहीं है तो भैया जो नया एलिमेंट आया उसको पुराने वाले एलिमेंट से लिंक करा दो। लिंक करा दिया। फिर हम आगे गए, हमने क्या बोला कि भाई जो करंट एलिमेंट है वहाँ पे तो कुछ इंसर्ट करोगे आप, अगर आप वहाँ कुछ इंसर्ट करने वाले हो इसका मतलब है कि उसका कोई फ्री स्लॉट अवेलेबल ही नहीं है, तो आपने उसके फ्री स्लॉट को माइनस वन कर दिया कि भाई इसका फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, सॉरी भाई, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बोला कि जब मैं किसी Queue में कुछ पुश करता हूँ, रियर में पुश करता हूँ, तो रियर को मुझे आगे बढ़ाना पड़ेगा, तो रियर को मैंने आगे बढ़ा दिया, रियर इस Queue को मैंने अपने जहाँ पुश करना चाहता हूँ वहाँ पे लेके आ गया, है ना, और मैंने अपने एलिमेंट को पुश कर दिया। बहुत बढ़िया। इसको हम ड्राई रन करेंगे, चिंता ना करें, एक बार फटाफट समझ के देखते हैं किस प्रकार इसको ड्राई रन करने वाले हैं। चलो, मैंने क्या बोला कि मैं पुश करना चाहता हूँ, मैं पुश करना चाहता हूँ फाइव फॉर फर्स्ट Queue. चलो समझ में आई चीज़, सोचते हैं किस प्रकार करना है। मैंने बोला पहले तो भाई अपना इंडेक्स निकालो जहाँ पुश करना है। मैंने बोला इंडेक्स निकाल लो, कहाँ पुश करना है। मैंने बोला स्टार्टिंग में फ्री स्पॉट में जीरो पड़ा हुआ है तो इंडेक्स से आ गया जीरो आ गया। फिर मैंने क्या बोला फ्री स्पॉट को अपडेट कर दो। फ्री स्पॉट क्या होता है, is equal to next of index.
ठीक है, तो फ्री स्पॉट क्या हो गया, नेक्स्ट ऑफ इंडेक्स की वैल्यू क्या है, जीरो, तो free spot next of zero की वैल्यू क्या है, वन, तो ये जीरो हट गया और इसके अंदर वन आ गया। बहुत बढ़िया। इतना होने के बाद क्या होगा, इतना होने के बाद क्या होगा, अगला स्टेप क्या होता है, हम चेक करते हैं क्या हम फर्स्ट एलिमेंट पुट कर रहे हैं। तो हमने फर्स्ट एलिमेंट चेक करने क्या, क्या चेक किया कि भाई सिंपल चेक कर लो पहली वाली Queue के लिए, ये आपकी क्यू वन है, ये आपकी क्यू टू है, ये वाली क्यू थ्री है। हमने सिंपल चेक करो कि पहली वाली Queue के लिए फ्रंट माइनस वन है, अगर माइनस वन है तो हाँ भाई आप पहले एलिमेंट पुश करो, तो इस केस में फ्रंट माइनस वन है तो आप पहले एलिमेंट पुश कर रहे हो, तो आप क्या करते हो, फ्रंट को आप इक्वल कर देते हो किसके, फ्रंट ऑफ जो भी आपका क्यू वन है उसको इक्वल कर देते हो आप इंडेक्स के। इंडेक्स की वैल्यू क्या थी, इंडेक्स की वैल्यू निकाली थी पहले जीरो थी, तो आपने यहाँ पे जीरो मार्क कर दिया, ये भी हो गया। अब मैंने क्या बोला कि यार हमें पता है कि हम यहाँ पे जीरो इंडेक्स पे कुछ डालने वाले हैं, तो नेक्स्ट वाले को ना यार नेक्स्ट वाले को जीरो कर दो, क्योंकि वह फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, हमने डेटा डाल दिया, तो इसको हमने काटा और यहाँ माइनस वन कर दिया। फिर हमने क्या बोला कि भाई ऐसा करो रियर को अपडेट करो, भाई रियर भी तो अपडेट करना है क्योंकि वहीं पे तो पुश करने वाले हैं, तो रियर हम कैसे अपडेट करते हैं, rear of Q one is equal to index, तो हमने यहाँ पर भी जीरो कर दिया। और फिर मैंने क्या बोला पुश कर दो भाई, A R R of I is equal to जो भी आपकी वैल्यू थी इनपुट में आई थी, कितनी आई थी, पाँच आई थी, तो मैंने A R R of I, I मतलब बेसिकली इंडेक्स, तो जीरो मैंने क्या डाल दिया, ये फाइव डाल दिया, फाइव यहाँ पर आ गया। बहुत बढ़िया। इस प्रकार आपने इंसर्ट कर लिया। अगर मैं ऐसे ही आपको ले जाऊँ आगे और बोलूँ मुझे एक और पुश करना है, बट वो सेकंड Queue में करना है, मुझे टेन पुश करना है सेकंड वाले Queue में, कैसे होगा, पहले इंडेक्स निकालेंगे, फ्री इंडेक्स कौन सा है, वन है भाई, वन आ गया। फिर मैंने बोला फ्री स्पॉट का अपडेट कर देंगे, फ्री स्पॉट कैसे होगा, नेक्स्ट ऑफ वन यानी कि टू, तो ये हट के टू आ गया यहाँ पे, तो फ्री स्पॉट आपका टू हो गया। फिर क्या करेंगे, चेक करेंगे क्या मैं पहले एलिमेंट पुश कर रहा हूँ, क्या मैं पहला एलिमेंट पुश कर रहा हूँ, तो आप चेक करोगे यार ये क्यू टू में अपडेट करना चाहता हूँ, क्यू टू के अंदर फ्रंट माइनस वन है, हाँ भाई आप पहले एलिमेंट पुश कर रहा हूँ। अगर पहला पुश कर रहे हो तो आप फ्रंट को क्या कर दोगे, फ्रंट को आप इंडेक्स इक्वल कर देते हो, आपने इसको इंडेक्स इक्वल कर दिया, इंडेक्स वन है, तो यहाँ पर ये सब हट के वन आ गया भाई। समझ में आ रही है? मैंने क्या बोला कि यहाँ पर फर्स्ट इंडेक्स पे कुछ ना कुछ पुश करने वाला हूँ, तो भाई इसको हटा के माइनस वन कर दो, ये भी हो गया। फिर मैंने क्या बोला कि मुझे पुश करना है तो रियर को अपडेट कर दो, रियर ऑफ क्यू टू को मुझे अपडेट किया कहाँ पे, जो मेरा इंडेक्स होगा, तो ये रियर था, इसमें इंडेक्स की वैल्यू वन मैंने डाल दी, तो यहाँ पर भी वन आ गया। फिर मैंने क्या बोला कि एरे में पुश कर दो, A R of index is equal to X, जो भी आया टेन आया, तो मैंने फर्स्ट इंडेक्स पे क्या डाल दिया, फर्स्ट इंडेक्स में मैंने टेन डाल दिया, तो मेरा आंसर यहाँ पे टेन आ गया। ये जो एलिमेंट है ये क्यू टू का है, ये जो एलिमेंट है ये क्यू वन का है, ठीक है। अब लेट्स से मैं आया हूँ और मैंने बोला है कि मुझे फिर दोबारा पुश करना है, मुझे पुश करना है कहाँ पर, मुझे फिफ्टीन पुश करना है क्यू वन के अंदर ही, दोबारा क्यू वन के अंदर पुश करना चाहता हूँ मैं। चलो देखते हैं कैसे होगा। मैंने बोला पहले फ्री इंडेक्स निकालो, फ्री इंडेक्स निकाला क्या है, टू है भाई, टू आ गया। और फिर मैंने बोला फ्री स्पॉट को अपडेट करो, फ्री स्पॉट को अपडेट करा next of two, next of two क्या है, थ्री है, तो ये कट के थ्री आ गया, फ्री स्पॉट थ्री हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बोला कि क्या मैं पहला एलिमेंट इंसर्ट कर रहा हूँ क्यू वन के अंदर, क्या मैं क्यू वन के अंदर यहाँ पर पहला एलिमेंट इंसर्ट कर रहा हूँ, भाई ये माइनस वन के इक्वल नहीं है, तो आप पहला एलिमेंट इंसर्ट नहीं कर रहे हैं। एल्स कंडीशन क्या कहती है कि भाई नेक्स्ट ऑफ रियर नेक्स्ट ऑफ रियर अब जो भी आपकी Queue है, हमारे केस में यहाँ पे क्यू वन है, उसको इक्वल कर दो इंडेक्स के। तो मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, अभी तो रियर मेरा इसको दर्शा रहा है, अभी तो रियर ऑफ क्यू वन जो है वो इसको दर्शा रहा है, है ना। देखो रियर ऑफ क्यू वन यहाँ पे दिख रहा है आपको, जीरो इंडेक्स पे है, जीरो को दर्शा रहा है। मैंने क्या बोला, नेक्स्ट ऑफ रियर ऑफ ये, तो इन शॉर्ट क्या हो गया, next of rear of Q one की वैल्यू क्या है जीरो, नेक्स्ट ऑफ जीरो क्या आ गया, नेक्स्ट ऑफ जीरो आ गया इंडेक्स, इंडेक्स की वैल्यू क्या है टू, तो यानी कि ये जो है अब इस वाले इंडेक्स को पॉइंट कर रहा है। In short next of zero में टू डाल दो, तो ये हट के यहाँ पर टू आ गया, ये इसको पॉइंट कर रहा है, यहाँ पे क्यू वन का एलिमेंट आएगा इसका मतलब, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला कि भाई नेक्स्ट ऑफ इंडेक्स जो करंट एलिमेंट जहाँ पुट कर रहे हैं आप उसको माइनस वन करो भाई, फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, तो यानी यहाँ पर नेक्स्ट ऑफ टू में काट के आपने माइनस वन कर दिया। फिर मैंने क्या बोला कि भाई रियर को अपडेट करो, रियर ऑफ जो भी आपकी Queue है क्यू वन, क्या अपडेट करोगे, इंडेक्स जहाँ पे आप पुट कर रहे हो। तो आपने रियर को यहाँ से हटाया और यहाँ पर लगा दिया कि भाई रियर यहाँ पे होगा, इन शॉर्ट यहाँ पर टू आ गया। फिर मैंने क्या बोला, वैल्यू पुश कर दो, A R of I is equal to जो भी आपकी वैल्यू आई है, वैल्यू क्या है फिफ्टीन, तो आपने फिफ्टीन डाल दिया, ठीक है। इस प्रकार आपका पुश ऑपरेशन चल रहा है। अगर मुझे आपको इंप्लीमेंट करके दिखाना हो तो इस प्रकार कहानी चलने वाली है। मैंने क्या बोला, एक क्लास बनाते हैं, एक क्या क्लास बनाते हैं k Queue, ठीक है। और इसके अंदर मैंने क्या किया, कुछ डेटा मेंबर बनाए, कुछ डेटा मेंबर बनाए। डेटा मेंबर क्या क्या होंगे, एक तो भैया एन होगा, फिर एक हमारा के होगा, फिर उसके बाद एक हमारा फ्रंट का एरे होगा, उसके बाद एक मेरा रियर का एरे होगा, उसके बाद मेरा एक सिंपल जो Single एरे दिया गिवन वो होगा, एक फ्री स्पॉट होगा और एक मेरा नेक्स्ट का एरे होगा, ठीक है। इस प्रकार मुझे इन सबको इनिशियलाइज करना है जैसे हमने पढ़ा था अभी। तो मैंने कहा चलो इनिशियलाइज करते हैं। कंस्ट्रक्टर बनाया, इनपुट में यहाँ पे एन आ रहा होगा और के आ रहा होगा, ठीक है। तो मैंने बोला दिस का n is equals to n, उसी प्रकार बोला दिस का k is equal to k। फिर मैंने क्या बोला कि फ्रंट को मुझे के साइज का एरे बनाना है, तो मैंने बोला front is equals to new int k size का एरे बना दिया। फिर बोला रियर को मुझे के साइज का एरे बनाना है, न्यू इंट के साइज का एरे बना दिया। नेक्स्ट को मुझे एन साइज का एरे बनाना है, न्यू इंट एन साइज का एरे बना दिया। ए आर आर को मुझे फिर दोबारा एन साइज का एरे बनाना है, बना दिया, ठीक है। और फ्री स्पॉट को मुझे फ्री स्पॉट को मुझे स्टार्टिंग में जीरो रखना है। अब एक बार मैं फ्रंट को इनिशियलाइज कर देता हूँ। तो फ्रंट को इनिशियलाइज कैसे करना है, मैंने बोला कि मुझे के वैल्यूज में सब में माइनस वन डालना है। For int i is equal to zero, i less than k, i plus plus. मैंने बोला यार ये सेम काम तो मुझे रियर में भी करना है, तो फालतू में अलग से लूप लिखने का फ़ायदा नहीं है, रियर के अंदर भी ये काम कर ही लेंगे। तो मैंने बोला यहाँ पे क्या करेंगे, Front of i is equal to minus one, rear of i is equal to minus one. इसी प्रकार मैं आगे गया, मैंने एक लूप चलाया जिसमें मुझे नेक्स्ट को अपडेट करना है, जिसमें मुझे नेक्स्ट को अपडेट करना है, तो मैंने नेक्स्ट को अपडेट कर दिया। यहाँ पे मैंने बोला एक लूप चलाते हैं for int i is equal to zero से लेके आई लेस देन एन से लेके आई प्लस प्लस। क्या करना होता है इसमें, मैंने बोला बस हर किसी एलिमेंट के अंदर आपको अगला वाला एलिमेंट डालना होता है। इन शॉर्ट आपने क्या बोला कि next of i is equals to i plus one और लास्ट वाले माइनस वन डालना होता है कि next of n minus one is equal to i minus, हाँ बेसिकली माइनस वन, ठीक है। इस प्रकार चलना है। तो आपने ये इनिशियलाइज कर लिया सब कुछ, ठीक है। ये आपका कंस्ट्रक्टर हो गया। आगे बढ़ते हैं, भैया मुझे पुश करना है या फिर मेरा जो एन क्यू ऑपरेशन है उसकी बात करते हैं। मैंने बोला वॉइड एन क्यू, इसमें आपको क्या पुश करना है, कोई डेटा होगा और कौन से क्यू नंबर में होगा ये भी दिया होगा, है ना, कोई क्यू नंबर में होगा इंट क्यू एन, ठीक है। तो मुझे ये डेटा पुश करना है इस वाली क्यू के अंदर, इस प्रकार होगा। मैंने क्या बोला, मुझे ये डेटा पुश करना है इस वाली क्यू के अंदर, किस प्रकार होगा। मैंने बोला कोड लिखते हैं, हमें क्या पता है पहले ओवरफ्लो कंडीशन चेक करनी होती है। ओवरफ्लो ओवरफ्लो चेक करने के लिए आप सिंपल चेक करते हो if free is equal to equal to minus one, यानी कोई फ्री स्लॉट अवेलेबल ही नहीं है, यानी सारी स्पेस भरा हुआ है। तो इसमें हम क्या बोलते हैं भाई, C out no empty space is available is present, ठीक है, और रिटर्न कर जाओ। क्या समझ में आ गई? इसका नाम है फ्री स्पॉट। आगे गए, अगली कंडीशन क्या कहती थी कि यार इंडेक्स फाइंड आउट करो, फाइंड फर्स्ट फ्री इंडेक्स। तो मैंने क्या बोला, int index is equals to जो भी आपका फ्री स्पॉट होगा। फिर मैंने क्या बोला कि यार अपडेट कर दो फ्री स्पॉट को, यानी कि free spot equals to next of जो भी आपका इंडेक्स है, ठीक है। फिर मैंने क्या बोला, चेक वेदर, स्पेलिंग गलत है, फर्स्ट एलिमेंट, तो मैंने बोला if front of Q N minus one, zero based indexing है इसलिए माइनस वन कर रहा हूँ, minus one is equal to is equal to minus one, यानी कि फर्स्ट एलिमेंट है, तो इस केस में हम फ्रंट को सही कर देते हैं। हम बोलते हैं front of Q N minus one को हम कहाँ पर ले जाएंगे, हम इसे ले जाएंगे इंडेक्स पर। एल्स इसमें हमें बेसिकली लिंक करना होता है, link new element to the previous element. कैसे लिंक करोगे कि next of rear of Q N minus one is equals to is equals to index is equals to index हो गया। उसके बाद मैंने बोला अपडेट करो नेक्स्ट को एक बार, ठीक है। आपने बोला कि नेक्स्ट ऑफ जो भी करंट इंडेक्स है is equal to minus one, क्योंकि वहाँ पे फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है। अब मैंने केवल आगे क्या करना है, आगे मुझे क्या करना होता है, अपडेट करना होता है रियर को, अपडेट करना रियर को क्यों करना होता है? क्योंकि मैं हर बार Queue में ऐसे तो करता हूँ, रियर को आगे बढ़ाता हूँ पुश करता हूँ एलिमेंट, फिर रियर को आगे बढ़ाता हूँ पुश करता हूँ एलिमेंट, तो वही कर रहे हैं, रियर को आगे बढ़ा रहे हैं, rear of Q n minus one is equal to index. और हमने क्या बोला, उसके बाद मुझे पुश करना element, push element, push element क्या हो गया, A R of I is equal to जो भी आपका डेटा आया, डेटा क्या आया, ये रहा डेटा भाई, खत्म। तो इस प्रकार आई की वैल्यू तो खैर है नहीं, इंडेक्स, ठीक है। तो इस प्रकार आपने पुश वाला फंक्शन लिख लिया, एकदम क्लीन कोड आपके सामने लिखा गया और आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो ये पुश वाली चीज़ हो गई। अब पॉप की बात करते हैं, पॉप और भी ज़्यादा आसान है, समझते हैं किस प्रकार पॉप की एल्गोरिथम क्या कहती है, ठीक है। तो देखिए फटाफट, हमने बोला पॉप करना है, ध्यान से सोचो पॉप में सबसे पहली कंडीशन क्या होती है कि चेक कर लो एम्प्टी तो नहीं है। अगर आपकी Queue ही एम्प्टी और आप पॉप करने चल पड़े हो तो आपका अंडरफ्लो हो जाएगा भाई, तो आपका अंडरफ्लो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, सबसे पहले देख लो भाई कौन से इंडेक्स पॉप करना है। मैंने बोला इंडेक्स फाइंड आउट कर लो, सबसे पहले इंडेक्स फाइंड आउट कर लो। हमें क्या पता पॉप हमेशा कहाँ से करते हैं, पॉप हमेशा फ्रंट से करते हैं। तो इंडेक्स फाइंड आउट जब मैं कर रहा हूँ, मैंने बोला कौन से का पॉप करना है भाई, उसने बोला भाई फ्रंट वाले को, फ्रंट वाला पॉप करना है, कौन सी Queue का, इस वाले Queue का। अभी तो यहाँ पे क्यू वन लिख रहा हूँ, जब कोड करेंगे क्यू वन माइनस वन लिखेंगे, क्योंकि जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग है यार। बेसिकली मैं क्यू वन को कैसे दर्शा रहा हूँ, मैं जीरो इंडेक्स से दर्शा रहा हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे क्यू वन माइनस वन लिखता हूँ फटाफट, समझ आई। अब मैंने क्या बोला, अगली चीज़ क्या होती है, मुझे पता है यार जब भी मैं डिलीट करता हूँ Queue के अंदर तो मैं फ्रंट को प्लस प्लस करता हूँ, फ्रंट को आगे बढ़ाता हूँ। आगे कैसे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वाले एरे से। तो मैंने बोला फ्रंट को आगे बढ़ाना है, तो फ्रंट ऑफ क्यू वन आगे कैसे बढ़ेंगे, मैंने बोला नेक्स्ट एरे से, नेक्स्ट ऑफ व्हाट इंडेक्स. तो आपने फ्रंट को आगे बढ़ा दिया, फ्रंट को आगे बढ़ा दिया। इन शॉर्ट अब समझते हैं दोबारा क्या हुआ है, समझते हैं दोबारा क्या हुआ है कि मान लो यहाँ पे आपका क्यू वन का एलिमेंट है, ये क्यू वन का एलिमेंट है और ये क्यू टू का एलिमेंट है, फिर दोबारा क्यू वन का एलिमेंट है। यहाँ पे आपका डेटा जो पड़ा है वो पड़ा थ्री फाइव सेवन और नाइन, समझ में आ रही है। तो हमने क्या बोला कि यार मुझे पॉप करना है, तो पॉप तो हमेशा फ्रंट से होता है, यानी यहाँ से फ्रंट से पॉप होगा। तो हमारा फ्रंट यहाँ पे है, तो फ्रंट को ऐसा करो, यहाँ से हटा के आगे बढ़ा दो, यहाँ से हटा के आगे बढ़ा दो, इसको रख लो, कुछ भी मन करे तो उसको माइनस वन कर देना, आपकी मर्जी है, ठीक है। फ्रंट आपका आगे बढ़ गया, आपकी Queue जो है यहाँ से यहाँ तक आ गई है, समझ में आ गई। अब मैंने क्या बोला, इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए, इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए भाई, मुझे इसका नेक्स्ट बिट तो अपडेट करना पड़ेगा ना, नेक्स्ट एरे में। अभी तो माइनस वन डाला होता कि भाई फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, अभी तो फ्री स्लॉट अवेलेबल नहीं है, इस बार कुछ चीज़ हमने कर रखी होती है ना। तो हमने क्या किया, इसको मुझे अपडेट करना है, फ्री स्लॉट मुझे बताना कि भाई फ्री स्लॉट है। बट दोबारा समझते क्या हुआ। अभी तक फ्री स्लॉट के अंदर क्या था, जो फ्री वाला डब्बा था वो किसको दर्शाता था, इसको दर्शाता, जब इसको डिलीट नहीं किया था कि यार फ्री जो चीज़ है ना अगली ये वाली है, बट अब आपने इसको डिलीट कर दिया तो ये भी एक फ्री स्लॉट हो गया। दोबारा समझ में आई? हाँ, दोबारा समझाऊं तो दोबारा समझाते हैं आपको। मैंने क्या बोला कि आपके पास ये एक Queue थी, यहाँ एक एलिमेंट पड़ा, यहाँ एक एलिमेंट पड़ा, यहाँ एक एलिमेंट पड़ा, यहाँ एक एलिमेंट पड़ा और ये डब्बे हैं। अभी तक जो आपका फ्री वाला स्लॉट था वो किसको दर्शाता, इस केस में इसको दर्शाता है ना कि यार ये डब्बा फ्री है। बट आपने क्या किया, आपने तो इस वाले डब्बे को डिलीट कर दिया। आपने जब इस वाले डब्बे को डिलीट किया तो फ्रंट जो है यहाँ से हटके यहाँ पे आ गया, फ्रंट यहाँ पे आ गया। अब ये भी एक फ्री स्लॉट है भाई, ये भी एक फ्री स्लॉट है, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने क्या बोला कि दोस्त बहुत आसान है, फ्री का मतलब क्या होता है, जो पहला अवेलेबल फ्री स्पॉट हो। तो फ्री को तो मुझे पता है कि मुझे फ्री को यहाँ लेके आना पड़ेगा, बट इस डब्बे के बाद यहाँ भी तो पहुँचना, ये तो लिंक होना चाहिए। ये लिंक कहाँ पे होता है, फ्री स्लॉट की लिस्ट में होता है। फ्री स्लॉट की लिस्ट कौन सी है, नेक्स्ट वाली। तो मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने बोला कि नेक्स्ट को अपडेट कर दो पहले। मैंने बोला next of index is equals to free. समझ में आई ये चीज़, next of index is equal to free. तो इसका मतलब मैंने क्या बोला, मैंने क्या बोला कि जो नेक्स्ट वाली लिस्ट है ना वो इसको ट्रैक कर रही है, नेक्स्ट वाले किसको ट्रैक कर रही है, फ्री वाले भाई तू हट जा, तू वापस यहाँ आ जा। तो फ्री भाई तू यहाँ पे आ जा। और इसका नाम क्या था, इसका नाम क्या था, इंडेक्स, है ना भाई। इसी को तो मुझे पॉप करना था ना, इसका नाम इंडेक्स रखा था हमने। दोबारा समझते क्या हुआ, हमने बोला जब भी आप पॉप करने आएंगे, जब भी आप पॉप करने आएंगे सबसे पहली चीज़ क्या करेंगे, अंडरफ्लो चेक कर लेना भाई। अंडरफ्लो चेक कर लिया, बहुत बढ़िया। फिर चेक करो कौन से इंडेक्स को पॉप करना है, निकाल लिया इंडेक्स पॉप कैसे पता लगेगा भाई, फ्रंट को पॉप करते हैं हमेशा, तो फ्रंट से आपने इंडेक्स निकाल लिया भाई यहाँ पॉप करना है। फिर करते हैं फ्रंट को आगे बढ़ाते हैं, तो फ्रंट को आपने बढ़ा दिया आगे, आगे कैसे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एरे का यूज़ करके। भैया मतलब मैं सीधा आगे क्यों नहीं बढ़ रहा हूँ, मतलब फ्रंट प्लस प्लस क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि देखो दोस्त ये क्यू वन का था और ये क्यू टू का था। अगर आप यहाँ पे फ्रंट प्लस प्लस कर दें तो आप फ्रंट यहाँ पे आ जाएगा, जो कि गलत हो जाएगा क्योंकि एलिमेंट क्यू टू का। मैं तो अगर फिर इस फ्रंट को हटाता हूँ तो मुझे सीधा यहाँ पहुँचना चाहिए, और यहाँ से यहाँ पहुँचने का तरीका क्या है, नेक्स्ट है। समझ में आई? तो फ्रंट को मैंने आगे बढ़ा दिया, यहाँ पर लिख देता हूँ आपको, फ्रंट को आगे बढ़ाओ, ठीक है। उसके बाद दो चीज़ें हैं भाई, आपको फ्री स्लॉट संभालने हैं, कोई भी फ्री स्लॉट खराब नहीं होना चाहिए। आपका दो फ्री स्लॉट बन गए हैं, एक ये वाला, एक ये वाला फ्री स्लॉट और एक ये वाला फ्री स्लॉट। इसको स्टार्टिंग में फ्री दर्शा रहा था, तो मैंने क्या बोला कि यार इस वाले को तो नेक्स्ट वाली लिस्ट देख लेगी, फ्री वाले भाई तेरे को तो इसको देखना था, तो सबसे पहले मुझे पहला बताता ना, फर्स्ट फ्री स्लॉट अवेलेबल बताता है, तो ये मुझे फ्री नेक्स्ट ऑफ इंडेक्स को मैंने लगा दिया यहाँ पे कि भाई ठीक है, next of index is equal to free. जब मैं लिखता हूँ, क्या मतलब है इस बात का, जब मैं लिखता हूँ कि यार next of index is equals to free, क्या मतलब है इस बात का, इसका मतलब है कि यार इंडेक्स जिसको पॉइंट कर रहा है ना, उसके बाद फ्री स्लॉट कौन सा है, उसके बाद फ्री स्लॉट सीधा फ्री ये वाला है, ये वाला यहाँ पे, तो मैंने ऐसे कर दिया कि इसके बाद ये आएगा, ठीक है। तो जब मैं पूरी कहानी लिख देता हूँ कि यार next of index equal to free, तो इन शॉर्ट आपकी ये मैपिंग हो जाती है फ्री लिस्ट में, फ्री लिस्ट में ये मैपिंग हो जाती है। और अब फ्री आपका इसको अभी तक इसको दर्शा रहा था, तो मैंने बोला इसको काट भाई और सीधा यहाँ पहुँच जा। तो मैंने क्या बोला फ्री भाई तू ऐसा कर यहाँ से हट और इंडेक्स पे निकल, खत्म। इतना ही करना पॉप करने के लिए। दोबारा एक बार कोड करके देखते हैं, तो आपको ड्राई रन भी करके दिखाएंगे, डर नहीं आप। तो मैंने क्या बोला वॉइड डी क्यू, और इसमें मैंने बस क्यू का नंबर दिया होगा मुझे कि यार इस क्यू में से पॉप कर देना। तो मैंने क्या बोला सिंपल है भाई, पहले मैं क्या करूँगा, पहले मैं अंडरफ्लो वाली कंडीशन चेक कर लूँगा। तो मैंने बोला if underflow कैसे पता लगेगा भाई, बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल है। अगर आपकी क्यू एम्प्टी है आपका अंडरफ्लो है, और क्यू एम्प्टी कैसे पता लगेगी, अगर आपका फ्रंट माइनस वन है तो क्यू एम्प्टी है। समझ में आ गई? तो मैंने बोला if front of Q one minus one is equals to is equals to minus one, तो इस केस में आपकी क्यू एम्प्टी है। आपने बोला C out, C out queue underflow और आप रिटर्न कर गए। अगला क्या होगा, मैंने बोला find index, find index to pop, int index is equal to जो भी आपका फ्रंट है क्यू एन माइनस वन। फिर मैंने क्या बोला कि फ्रंट को आगे बढ़ाओ, तो मैंने बोला front of Q N minus one is equal to next of, next of what, next of index. फिर मैंने क्या बोला कि फ्री स्लॉट को मैनेज करो, फ्री स्लॉट्स को मैनेज करो, ठीक है। तो कैसे होंगे, आपने बोला next of index is equals to free. इससे क्या होगा, इससे बेसिकली आपने ये बना दिया है, इससे बेसिकली आपने ये बोल दिया कि इस फ्री वाले स्लॉट के बाद अगला फ्री स्लॉट ये आएगा, ये कर दिया आपने, ठीक है। और फ्री इसका नाम है फ्री स्पॉट। और फिर आपने बोला कि अब फ्री स्पॉट, नया वाला फ्री स्पॉट कौन सा है, इंडेक्स वाला है। इससे क्या हुआ भैया, इससे ये हुआ फ्री स्पॉट की डेफिनेशन क्या कहती है कि मुझे पहला पॉसिबल फ्री स्पॉट बताओ। जो फ्री स्पॉट यहाँ पे लगा हुआ था वो यहाँ से हटके यहाँ पर आ गया, इस लाइन से ये हो गया, ठीक है। इतना हो चुका है, मैंने बोला इतना था भाई, इतना ही कोड में था, खत्म। मैंने बोला इतना ही कोड था। या फिर अगर चाहो, अगर आप चाहो तो आंसर में इसको रिटर्न कर सकते हो कि भाई ये एलिमेंट मैंने पॉप किया, इसको रिटर्न कर दिया आपने भाई, return A R R of index, समझ गए। तो आपकी ये दो चीज़ें हो गई हैं। एक बार इसको रन करके देखें। मान लो, मान लो अगर मैं ऊपर जाऊं और मैं ऊपर जाके बोलूं कि भाई ये जो एग्जांपल हमने किया था इसको साफ करते हैं फटाफट पहले। मैंने बोला ठीक है, इस चीज़ में आ गया। अब मैंने बोला पॉप करो दोस्त, कहाँ से, मुझे ऐसा करो Q2 से पॉप करके दिखाओ, अब मजा आएगा। तो इन शॉर्ट मुझे ये Q2 का एलिमेंट है, इसको पॉप करना होगा। ये तो हमें दिख रहा है ना, कोड कैसे करेगा। कोड को पॉप करने के लिए पहली लाइन क्या कहती है भाई, अंडरफ्लो चेक करो। अंडरफ्लो के लिए मैंने बोला क्या इसका फ्रंट जो है वो माइनस वन के इक्वल है, तो फ्रंट ऑफ Q2 में गया, वो तो वन पड़ा हुआ है, ठीक है, अंडरफ्लो तो नहीं है। फिर आगे मैं गया इंडेक्स निकालो जहाँ पॉप करना है, तो इंडेक्स निकाला, index equal to front of जो भी आपकी Queue है, तो फ्रंट ऑफ Queue में वन पड़ा हुआ है, तो ये वाले इंडेक्स यानी इंडेक्स नंबर वन पे मुझे पॉप करना है। बहुत सही, सही चल रहा है। फिर मैंने क्या बोला, फ्रंट को आगे बढ़ा दो, तो फ्रंट को आगे बढ़ा दो, फ्रंट अभी कहाँ पर है, front of Q two one पे है। आगे कैसे बढ़ेगा, आगे के लिए मैंने बोला यार फ्रंट ऑफ जो भी आपका Queue है ना उसको नेक्स्ट के इक्वल कर दो, नेक्स्ट ऑफ इंडेक्स, इंडेक्स की वैल्यू क्या है, इंडेक्स की वैल्यू क्या थी हमारे केस में, वन, वन। तो फ्रंट ऑफ क्यू एन जहाँ वन पड़ा हुआ था उसमें नेक्स्ट ऑफ वन जो कि माइनस वन पड़ा था, आपने इसको हटा के माइनस वन डाल दिया, इसका मतलब कि Queue एम्प्टी हो गई, बिल्कुल सही चल रहा है। फ्रंट माइनस वन का मतलब क्या होता है, Queue एम्प्टी हो गई, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। फिर हमने क्या बोला कि फ्री स्लॉट का मैनेज कर लो, जिसमें हमने बोला next of index equal to free spot, यानी कि next of one is equal to free spot, क्योंकि मुझे पता ना भाई नेक्स्ट तो फ्री हो गया। तो ये जो माइनस वन था इसको आपने हटाया और इसमें आपने जो भी अवेलेबल फ्री स्पॉट था उसको डाल दिया थ्री। तो बेसिकली आपने क्या बोला कि दोस्त इसको ऐसे, ये फ्री लिस्ट बन जाएगी इन शॉर्ट कि भाई जब अब कोई वेरिएबल डालना हो तो वन में डाल देना और वन के बाद कहाँ डालोगे? वन के बाद थ्री में डाल देना, ये भी सही चल रहा है। और मैंने बोला फ्री स्पॉट को अपडेट कर देना, फ्री स्पॉट को अपडेट कर देना कहाँ? इंडेक्स में। इंडेक्स की वैल्यू क्या है? वन है। तो फ्री स्पॉट थ्री से हट के वन में आ गया, यानी इन शॉर्ट फ्री जो है अब इसको पॉइंट कर रहा है। बहुत बढ़िया। यानी पहला जो एलिमेंट फ्री, मतलब कोई भी एलिमेंट पुश करने का आएगा तो पहले यहाँ डाल देना क्योंकि स्लॉट अवेलेबल है, फ्री है। और उसके बाद अगला कहाँ जाओगे? अगला नेक्स्ट वाले नेक्स्ट वाली लिस्ट से आप यहाँ पहुँच जाओगे, इसको नहीं छेड़ोगे। तो इस प्रकार हमने लॉजिक लिख लिया पॉप का। एक बार इसको रन करके देख लेते हैं, चलता भी है बस ऐसे ही, है ना। तो फटाफट से k Queue बनाते हैं, k Queue बनाते हैं, k Queue Queue. मैंने बोला Queue डॉट, मैंने बोला Queue डॉट एन Queue, इसमें पुश करना चाहता हूँ मैं टेन पहली वाली Queue में, ठीक है। क्या गड़बड़ है इसमें? No default constructor for class. ये मुझे यहाँ पे साइज़ देना है, मैंने बोला एन का साइज़ जो है वो टेन है और के का साइज़ जो है वो थ्री है, थ्री है, ठीक है। यहाँ पे एन कॉमा के दिया है मैंने कंस्ट्रक्टर के अंदर इस प्रकार। मैंने बोला मुझे टेन पुश करना है, फिर मैंने बोला मुझे मुझे फिफ्टीन पुश करना है क्यू वन के अंदर ही, फिर मैंने बोला कि मुझे Queue डॉट एन Queue मुझे ट्वेंटी पुश करना है, किसमें? Queue टू के अंदर, सेकंड Queue के अंदर। फिर मैंने क्या बोला कि मुझे एक और पुश करना है पहले Queue के अंदर ट्वेंटी फाइव कॉमा वन, ठीक है। तो कैसे बन जाना चाहिए? इस प्रकार बनना चाहिए भाई, इस प्रकार बनना चाहिए कि अगर ये आपका एरे है, अगर ये आपका एक एरे है तो क्या होगा, तो क्या होगा, यहाँ पे आपका टेन डला हुआ है जो कि क्यू वन का है, फिर यहाँ पे आपका फिफ्टीन डला हुआ है जो कि क्यू वन का है, फिर उसके बाद यहाँ पे आपका ट्वेंटी डला हुआ है जो कि क्यू टू का है, उसके बाद यहाँ पे आपका ट्वेंटी फाइव डला है जो कि क्यू वन का है। बहुत बढ़िया, ये आपका एरे है। अब अगर मैं बोलूँ, अब अगर मैं बोलूँ कि दोस्त मुझे ना डी Queue करना है, मुझे डी Queue करना है क्यू वन से, अगर क्यू वन से मुझे डी Queue करना है या पॉप करना है तो मुझे क्या आंसर मिलेगा? फ्रंट से होता है, यानी कि आपका आंसर टेन आने वाला है। या फिर अगर मैं बोलूँ कि मुझे डी Queue करना है इसके बाद क्यू टू से, तो मेरा आंसर क्यू टू में ट्वेंटी आना चाहिए, तो इसका आंसर टेन आएगा, इसका आंसर ट्वेंटी आएगा। अगर बोलो क्यू वन से मुझे फिर दोबारा डी Queue करना है तो यानी ये तो डिलीट हो चुका था, अब आपका आंसर फिफ्टीन आ जाएगा, ये भी हट गया। फिर अगर मैं दोबारा बोलूँ क्यू वन से फिर से डी Queue करना है तो क्या आंसर आएगा? ये क्यू वन का लास्ट एलिमेंट बचा ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव आएगा। तो इन शॉर्ट मेरा ten twenty fifteen twenty five इस प्रकार आंसर आना चाहिए। तो देखते हैं इसको एक बार लिख के ये सही चलेगा भी या नहीं, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, ये सी आउट क्या प्रिंट करना है, Queue डॉट डी Queue, कौन सी Queue से, वन फर्स्ट Queue से, ठीक है। इसी प्रकार मैं इसको चार बार लिख देता हूँ, तो फटाफट कॉपी पेस्ट कर देते हैं। फर्स्ट से करना है, फिर फर्स्ट से, फिर सेकंड से करना है, और फिर बाकी दोनों में फर्स्ट से करना है। इसको फटाफट चला के देखते हैं। आंसर आंसर दस बीस पंद्रह पच्चीस, कहीं पर एक छोटी सी गड़बड़ है, एट एन माइनस वन, तो आंसर क्या आ गया? दस, बीस, पंद्रह, पच्चीस। लेट से मैं थोड़ा सा पागल आदमी हूँ, मैंने इसको एक बार और पेस्ट कर दिया। तो Queue एम टी है, अगर Queue एम टी है और मैं पॉप करने का ट्राई करूँगा तो मेरा आंसर क्या आएगा? माइनस वन आना चाहिए तो मेरा आंसर है दस, बीस, पंद्रह, पच्चीस और लास्ट में माइनस वन। Queue अंडरफ्लो हो गया, माइनस वन आ गया। बहुत बढ़िया। तो कोड मेरा बिल्कुल सही चल रहा है। अगर मुझसे आप कोई बोले या आपसे आप कोई बोले कि भाई k Queue या एन Queue इंप्लीमेंट कर दो इन अ Single array, तो आपके लिए वो करना बिल्कुल मजाक होना चाहिए, आपके लिए वो करना बिल्कुल मजाक होना चाहिए। एक बार फिर भी आपको मैं कोड वॉक थ्रू कराता हूँ, क्योंकि मेरे को सेटिस्फेक्शन मिलनी चाहिए कि भाई लड़कों को समझ में आ गया। जानबूझ के धीरे कर रहे हैं ताकि आपको कॉम्प्लेक्स ना लगे ये सोल्यूशन, ठीक है। अगर लग रहा है तो एक बार वीडियो रिपीट करना, आ जाएगा समझ में। जब हम पुश करने जा रहे हैं, एनक्यू करने जा रहे हैं, हमने क्या बोला, पहले चेक कर लो ओवरफ्लो, ये ना हो कि स्पेस अवेलेबल नहीं और तुम पुश करने पहुंच गए हो, तो इस केस में वापस आ जाना, वापस आ गए। फिर मैंने बोला पहले चेक करो कि कौन सी जगह तुम्हारी फ्री है, ठीक है, वो इंडेक्स फाइंड आउट करके लाओ, कहाँ से मिलेगा, फ्री स्पॉट से मिलेगा। तो यार अगर तुम्हें ये वाली जगह फ्री मिल गई तो तुम्हें फ्री स्पॉट को अपडेट करना पड़ेगा, है ना, क्योंकि वो तुम यूज़ कर लेंगे, अपडेट कर दिया। फिर मैंने बोला चेक करो एक बार कि यार पहला एलिमेंट पुश कर रहे हैं क्या, पहले एलिमेंट क्यों चेक कर रहे हैं भैया, क्योंकि हमने फ्रंट और रियर माइनस वन में कर रखा है स्टार्टिंग में। अगर हम लोग सीधे जीरो स्टार्ट कर रखा होता तो हम चेक ही नहीं करते। चेक कर लो, अगर तुम्हारा पहला एलिमेंट है तो फ्रंट को सही जगह पर ले आओ, एल्स यानी तुम कोई फर्स्ट एलिमेंट के बाद या फिर सेकंड थर्ड फोर्थ कोई भी एलिमेंट डाल रहे हो, डाल रहे हो तो उसको पुराने वाले एलिमेंट से लिंक करवा देना, लिंक करवा दिया। अब क्या करो, जो फ्री स्लॉट था ना करंट इंडेक्स का, वो तो यार माइनस वन डाल देना उसमें, क्योंकि भाई वहाँ तो भर चुका है, ठीक है। फिर हमने क्या बोला कि अब Queue में पुश करते हो तो रियर में डालते हो हमेशा, तो रियर को आगे बढ़ा दो, रियर को आपने आगे बढ़ा दिया और अपना आंसर को पुश कर दो, पुश कर दिया। सेम अगर पॉप की बात करें या डी Queue की बात करें, पहले अंडरफ्लो चेक कर लो, ये ना हो तुम्हारी Queue एम्प्टी और तुम पॉप करने चल पड़े या डी Queue करने चल पड़े हो, पॉसिबल नहीं है, रिटर्न कर जाना, कर दिया। फिर चेक करो कहाँ पे यार, कहाँ कहाँ पे पॉप करना चाहता हूँ, इंडेक्स फाइंड आउट कर लो, कर लिया। अब जब पॉप करता हूँ फ्रंट को आगे बढ़ा देता हूँ, तो मैंने फ्रंट को यहाँ पे आगे बढ़ा दिया, तो उसका मैंने क्या बोला यार फ्री स्लॉट अवेलेबल हो गया, क्योंकि फ्रंट आगे बढ़ चुका तो पुराने वाला ब्लॉक है जो फ्री हो गया, तो उसको मैनेज कैसे करेंगे, उसको इस प्रकार मैनेज कर लेंगे आप, और आंसर रिटर्न कर दिया, ठीक है। ड्राई रन नहीं करोगे इस क्वेश्चन को तो बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, हो सकता है अभी भी आप पचास परसेंट मान के चलो, पचास परसेंट बच्चों के साथ अभी भी समझ में ना आओ, जब तक इसको खुद ड्राई रन नहीं करोगे दोस्त तब तक समझ में नहीं आएगा, ठीक है। जी एफ जी पे यहाँ पे जाओ और ये एग्जाम्पल पकड़ो, ठीक है, ये एग्जाम्पल पकड़ो और इसके हिसाब से ड्राई रन करो लॉजिक को कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा। हर लाइन को ऐसे पकड़ के सोचो कि भाई क्यों, why, why this, why this, why minus one, why minus one, why front minus one हो तो एम्प्टी मानूंगा, वाई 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 करके जब कोड समझने चल पड़ोगे ना यार तो कर लोगे। जब आपको किसी को समझाना होता है तो भी आपको वाई पता होना चाहिए, तो बच्चा पूछेगा वाई और आप बोलोगे नहीं आता, बेवकूफ़ी हो जाएगी। तो आपको वाई पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। मेरे केस में बच्चा पूछेगा, आपके केस में इंटरव्यू पूछेगा, ठीक है। तो वाई शुड बी क्लियर कि भाई क्यों लिखा है, क्यों लिखा है, क्यों करूँ माइनस वन, क्यों ना करूँ माइनस वन, हर चीज़ का पता होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको पता है तो आप बिल्कुल सही राह पर चल पड़े हैं। अब चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, इसका नाम है sum of maximum and minimum elements of all subarrays of size K, ठीक है। समझते हैं क्वेश्चन क्या कहता है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है।
ठीक है, ऐसा सेम टू सेम कभी नहीं आता ये, पर इसका जो कॉन्सेप्ट है वो आप किसी भी क्वेश्चन में रिलेट कोई आसपास का क्वेश्चन आएगा तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो उन्होंने क्या बोला कि आपके पास ना स्टार्टिंग में एरे पड़ा हुआ है two five minus one seven minus three one minus one minus two, इस प्रकार आपको एक विंडो साइज दिया हुआ k is equal to four. तो हमने क्या बोला, आपको हर एक विंडो में मैक्सिमम और मिनिमम एलिमेंट फाइंड आउट करके उनका सम रिटर्न करना है। आपको हर एक विंडो में मैक्सिमम और मिनिमम एलिमेंट निकाल के उनका सम रिटर्न करना है। विंडो वाला क्वेश्चन याद आ रहा है, थोड़ी देर पहले क्वेश्चन किया था जहाँ पर हमने एक विंडो के अंदर फर्स्ट नेगेटिव एलिमेंट निकाला था, सेकंड या थर्ड क्वेश्चन किया था इसी वीडियो में हमने, वही लॉजिक लगने वाला है, देखते हैं। तो पहली विंडो क्या होगी फोर साइज की, पहली विंडो फोर साइज की होगी ये, इसके अंदर मैक्सिमम एलिमेंट क्या है, इसके अंदर मैक्सिमम एलिमेंट आएगा भाई सेवन और मिनिमम क्या आ रहा है माइनस वन, इनका सम क्या हो गया सिक्स। आपका पहला आंसर क्या हो गया सिक्स हो गया। अगली विंडो क्या होगी, अगली विंडो जो होगी ये होगी, इस विंडो में क्या आ रहा है मैक्स, मैक्स आ रहा है सेवन, मिन क्या आ रहा है, मिन आ रहा है माइनस थ्री, आंसर क्या आ गया, आ, मतलब सम क्या आ गया, सम आ गया मेरा seven plus minus three that is four. चलो अब अगली चार की विंडो, अगली चार की विंडो इस प्रकार होगी, ठीक है। यहाँ पे मैक्स क्या आ रहा है सेवन, मिन क्या आ रहा है माइनस थ्री, आंसर क्या आ गया फोर। इस प्रकार आपको चलते हैं ना आंसर निकालता जाना है। अप्रोच किस प्रकार सॉल्व करना है इसको समझते हैं। अप्रोच पहली चीज़ क्या हो सकती है भैया, मैंने एक लूप लगा देता हूँ बाहर जो कि हर एक सिंगल एलिमेंट के ट्रैवर्स करेगा, हर एक सिंगल एलिमेंट ट्रैवर्स करेगा फ्रॉम आई जीरो से लेके आपका लेस देन एन, और फिर एक अंदर लूप लगा देता हूँ जो कि के टाइम चलेगा, अंदर लूप लगाऊँ जो कि के टाइम चलेगा। जैसे मैं इस वाले एलिमेंट पे हूँ तो इसकी विंडो मैंने देख ली है ना, के टाइम्स में जाके इसमें मैक्सिमम फाइंड आउट कर लूँगा, मिनिमम फाइंड आउट कर लूँगा, और जब बाहर आऊँगा तो सम निकाल के स्टोर कर लूँगा। मैंने बोला दोस्त वाह क्या बात है। तो इन शॉर्ट आपने यहाँ पे गए, फिर आपने इसकी विंडो पूरी चेक करी, फिर आप यहाँ पे गए, फिर आपने इसकी विंडो पूरी चेक करी, फिर आप यहाँ पे गए, आपने इसकी विंडो पूरी चेक करी, तो आपकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, ये एन बार चल रहा है के बार चल रहा है, आपकी कॉम्प्लेक्सिटी होगी ओ ऑफ एन स्टार के, इस प्रकार की हो गई, इस प्रकार की हो गई। सॉल्व तो आपने कर लिया, ब्रूट फोर्स है, बट कॉम्प्लेक्सिटी आपकी ऑफ एन स्टार के की हो गई है ना, समझ में आई। तो ये एक अप्रोच है भाई, इसके द्वारा आप सॉल्व कर सकते हैं, आपकी कॉम्प्लेक्सिटी पर ऑफ एन स्टार के हो जाएगी। क्या मैं इसको और ऑप्टिमाइज कर सकता हूँ? लेट्स से मुझे कोई पूछे कि भैया अप्रोच टू मुझे ऑफ एन में करके दिखा सकते हो, भैया ऑफ एन में करके दिखा सकते हो, मैंने बोला ट्राई कर लेते हैं, हो जाना चाहिए, ट्राई कर लेते हैं, हो जाना चाहिए, ठीक है। हमने अभी क्वेश्चन किया थोड़ी देर पहले, इसका नाम था find first negative integer in window of size K. हमने पहला नेगेटिव इंटीजर निकालते थे एक के साइज विंडो के अंदर पूरे एरे के लिए, ठीक है। वहां पे हमने डबली एंडेड Queue यूज करी थी, सेम लॉजिक यहाँ पर लगने वाला है, ज़्यादा चीज़ें डिफरेंट नहीं होंगी, सेम ही चीज़ें होने वाली है। तो हमने क्या बोला, मेरी एल्गोरिदम क्या कहती है, फटाफट पहले यहाँ पे इनपुट लिख लेता हूँ मैं। इनपुट है।
ठीक है? मैंने क्या बोला, बहुत सिंपल है। मैंने क्या बोला, बहुत सिंपल है भाई, बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं एक डबल एंडेड Queue बनाता हूँ, किसको ट्रैक करने के लिए, मैक्सिमम एलिमेंट को ट्रैक करने के लिए। ये जो होगी के साइज़ की होगी, मैक्सिमम एलिमेंट को ट्रैक करने के लिए। तो जैसे मैंने फाइंड First Negative Integer वाली क्वेश्चन में किया, हमने एक डबल एंडेड Queue बनाई नेगेटिव इंटीजर को ट्रैक करने के लिए, वैसे यहाँ पर मैंने डबल एंडेड Queue बनाई मैक्स इंटीजर को ट्रैक करने के लिए के साइज़ विंडो में। उसी प्रकार मैंने एक और Queue बना दी भाई, मैंने उसी प्रकार एक डबल एंडेड Queue दोबारा बना दी जो कि मिनिमम एलिमेंट को ट्रैक करती है। ठीक है, तो दो डबल एंडेड Queue हो गई, एक आपका मैक्सिमम एलिमेंट निकालेगी, एक आपका मिनिमम एलिमेंट निकालेगी। जैसे उसमें हम नेगेटिव एलिमेंट निकालते हैं, इसमें मैक्सिमम निकाल रहे हैं, कुछ भी डिफरेंट नहीं है भाई। वहाँ पे लेस देन जीरो चलता होगा, यहाँ पे मैक्स चलता जाएगा और कुछ भी नहीं होगा, सिंपल है। ठीक है, तो अब मैंने क्या कहा, मैंने कहा जो आपकी मैक्स वाली ये डबल एंडेड Queue है, इसका नाम अच्छे से रख देते हैं, इसका नाम रखते हैं मैक्सी, और नीचे वाले का नाम मिनी रख देते हैं। तो अगर ध्यान से देखें, ये वाली आपकी मैक्सिमम एलिमेंट का ट्रैक रखती है। इन शॉर्ट मैं कहता हूँ कि हमेशा आपकी मैक्सी डॉट फ्रंट में उस के साइज विंडो का मैक्सिमम एलिमेंट पड़ा होगा। तो मैक्सी के अंदर डिक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में एलिमेंट्स होंगे, डिक्रीजिंग ऑर्डर में एलिमेंट होंगे। ठीक है, जैसे मैंने बोला के जो था वो चार था, तो इस केस में क्या हुआ, इस केस में पहले आपने इसमें टू डाला होगा, फिर आपको माइनस फाइव आया, माइनस फाइव तो छोटा है तो आपने माइनस फाइव नहीं डाला, फिर आपको माइनस वन आया, वो भी छोटा है टू से, वो भी आपने नहीं डाला, फिर सेवन आया तो सेवन आ गया तो भाई इससे तो बड़ा ही है सेवन, इसको हटाओ, समझ में आई। तो आपके सिर्फ के सेवन में सिर्फ सेवन पड़ा होगा इस प्रकार। उसी प्रकार सेम जो मिनी वाला डबल एंडेड Queue है उसमें क्या होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सब कुछ होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सब कुछ होगा। इन शॉर्ट आपके मिनी डॉट फ्रंट में हमेशा स्मॉलेस्ट वैल्यू मिलेगी उस के साइज विंडो की, इंक्रीजिंग ऑर्डर में एलिमेंट होंगे, एलिमेंट होंगे। मैं ऐसे लिख सकता हूँ यहाँ पे कि maxi dot front, maxi dot front क्या देता है ये, ये आपको देता है maximum element in K size window. उसी प्रकार यहाँ पे जो आपका मिनी डॉट फ्रंट है ये आपको देता है minimum in K size window. समझ में आई? तो पहला स्टेप तो आपका ये हो गया, पहला स्टेप तो आपका ये हो गया, आपके ये डबल एंडेड Queue मैक्सी में और मिनी में सिर्फ रेलेवेंट एलिमेंट पड़े होंगे, जो एलिमेंट रिक्वायर्ड है वही पड़े होंगे। इन शॉर्ट उनका इंडेक्स पड़ा होगा, एलिमेंट तो हम नहीं रखेंगे, उनका इंडेक्स पड़ा होगा। इंडेक्स क्यों रख रहे हो भैया, एलिमेंट क्यों रख रहे हो? क्योंकि मैं चाहता हूँ वो जो आपको याद है कंडीशन जब मैंने आपको बोला था कि यार आप इंडेक्स को माइनस करके चेक करोगे कि ये पर्टिकुलर करंट एलिमेंट के साइज की विंडो में आता भी या नहीं आता। ऐसा होता है ना कि हम एक विंडो बनाते हैं, फिर जब हम अगली विंडो में जाते हैं तो एक रिमूवल हो रहा होता है और एक एडिशन हो रहा होता है। तो रिमूवल की एक कंडीशन होती है ना, रिमूवल की कंडीशन मुझे इंडेक्स की नीड होती है, आपने देखा होगा सेकंड क्वेश्चन के अंदर जब हमने अभी किया था। इसलिए वाई शुड बी क्लियर भाई, वाई पता होना चाहिए क्यों चाहिए, इंडेक्स क्यों रख रहे हो भैया, एलिमेंट क्यों रख रहे हो, वो इंपॉर्टेंट है, है ना। ये बात समझ में आ गई मुझे। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे आंसर निकालना है। तो अगर मैं फटाफट यहाँ पे ये बना दूँ कि भाई ये हो गया two five minus one seven minus three minus one minus two.
तो अब मैंने क्या किया, मैंने पहली जो विंडो है ना वो तो अपनी डबल हंड्रेड Queue में रिलेवेंट एलिमेंट पड़े हुए हैं, रिलेवेंट एलिमेंट पड़े हुए हैं। इन शॉर्ट मुझे अगर मैक्सिमम मिनिमम निकालना होगा तो मुझे पता है मैं उस फ्रंट से आंसर निकाल लूँगा। तो मैंने क्या बोला, चलो स्टार्ट करते हैं भाई लूप को, चलो लूप को स्टार्ट करते हैं। और मैंने क्या बोला, तो मैंने एक लूप चला दिया भाई, कहाँ से शुरू करना है, मैंने बोला स्टार्ट करो I is equal to के से और लेस देन एन तक चले जाओ, ठीक है। सबसे पहले तो सम निकाल लो भाई, सम निकाल लो। सम कैसे निकलता है, उसके लिए मुझे मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू पता होनी चाहिए। तो मैंने बोला मैक्सिमम वैल्यू कहाँ से आएगी, मैक्सिमम वैल्यू आएगी मैक्सी डॉट फ्रंट से, और इसी प्रकार मिनिमम वैल्यू कहाँ से आएगी, मिनिमम वैल्यू आएगी आपकी मिनी डॉट फ्रंट से, ठीक है। तो मैंने बोला sum plus is equals to आपका जो मैक्सिमम नंबर आया और आपका जो मिनिमम नंबर आया, ठीक है। समझ में आ गई चीज़। तो आपने यहाँ पर एक सम निकाल लिया, जिस भी आप करंट विंडो बैठे होगे वहाँ का आपने सम निकाल लिया। स्टार्टिंग में हम पहली वाली विंडो में बैठे हुए थे तो आपने इसका सम निकाल लिया, आपका आंसर क्या आ गया, ये सेवन और ये आपका मिनिमम माइनस वन, तो इन आपका सम जो है वो सिक्स हो गया स्टार्टिंग में, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू सेवन थी, मिनिमम वैल्यू माइनस वन थी, सिक्स हो गया। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद मुझे कॉमन सेंस वाली बात, अगली वाली विंडो पे जाना होगा, मुझे अगली वाली विंडो पे जाना होगा, राइट। तो अगली वाली विंडो में जाते हैं भाई, इसके बाद मुझे नेक्स्ट विंडो में जाना होगा ना, नेक्स्ट विंडो, क्योंकि इस विंडो का तो आंसर निकाल लिया मैंने, तो नेक्स्ट विंडो में चलते हैं भाई। नेक्स्ट विंडो में जाते टाइम मुझे क्या पता है, अगर मैं अगली विंडो में जाता हूँ तो क्या होता है भैया, ये तो रिमूवल होता है, ये रिमूव हो गया और ये एडिशन हो गया, ठीक है। तो एक रिमूवल होता है और एक एडिशन होता है। So let's talk about removal first. Removal, तो रिमूवल के लिए सोचते हैं, रिमूवल के लिए मुझे याद है वो इंडेक्स के द्वारा कंपेयर करूंगा, ग्रेटर देन इक्वल टू के हुआ तो भैया आप लिस्ट से बाहर है तो आपको हटाना पड़ेगा। तो मैंने क्या बोला कि वाइल जो भी आपका एलिमेंट स्टार्टिंग में पड़ा हुआ है, लेट्स से उसका नाम है क्यू डॉट फ्रंट, या फिर हमने तो मैक्सी नाम रखा हुआ है, हमने बोला वाइल मैक्सी डॉट फ्रंट जो कि एक इंडेक्स होगा, यहाँ पर मैक्सी डॉट फ्रंट हमने स्टार्टिंग में लिखा था ना, इसको बेसिकली हमें एरे के अंदर यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि इंडेक्सेस हैं, ठीक है। हमने बोला while maxi dot front minus जो भी आपका करंट इंडेक्स है is greater than equal to K, तब तक पॉप मारो भाई, रिमूवल करो, रिमूवल करो, ठीक है। सेम चीज़ मिनी के साथ करना भाई, सेम चीज़ मिनी वाले के साथ कर लेना, वहाँ भी पॉप कर देना। तो हमने रिमूवल वाला पार्ट कर लिया। अब बात है एडिशन की, भैया एडिशन कैसे करना है, मैंने बोला एडिशन का लॉजिक ऑलरेडी लिख चुके हैं ना हम पहले, क्या लिखा हुआ यहाँ पे लिखा हुआ नहीं एडिशन का लॉजिक, उसे कॉपी पेस्ट कर देना भाई। एडिशन का लॉजिक को जो हमने ऊपर लिखा था उसी कॉपी पेस्ट करना है, ठीक है। कॉपी पेस्ट कर दिया ऊपर से एडिशन का लॉजिक, तो ये भी हमने कर दिया, ठीक है। तो आपने एडिशन कर दिया, तो इतना पार्ट आपका हो गया। तो आप क्या कर रहे हो, हर विंडो में जा रहे हो, हर विंडो में जाके सम निकाल लेते हो और उसके बाद कुछ रिमूवल करते हो और कुछ एडिशन करते हो, तो आपका काम हो जाता है। इतना काम हो गया। अब जब आप बाहर आओगे, जब आप इस लूप से बाहर आओगे तो आपकी एक लास्ट विंडो बची हुई होगी, एक विंडो लास्ट वाली पेंडिंग होगी, है ना, ये वाली लास्ट वाली विंडो आपने प्रोसेस नहीं की होगी ना अब तक, तो समझते हैं क्या कह रहा हूँ मैं। मैंने बोला जो लास्ट वाले एलिमेंट लास्ट के चार हैं, वो प्रोसेस नहीं किए होंगे। भैया क्यों नहीं किए होंगे? क्योंकि आप लूप के अंदर आए होगे, आपने ये रिमूवल किया होगा, आपने एडिशन किया होगा, और फिर जब उसको प्रोसेस करने तो अगली बार आओगे ना एडिशन किया होगा, और उसके बाद आप जब अंदर आने की ट्राई करोगे तो ये कंडीशन फॉल्स आएगी कि यार आप तो लोग बाहर हो चुके हो। तो लास्ट लूप का आंसर एक बार निकाल लेना यार, कि लास्ट लूप के लिए sum plus is equal to जो भी हमने ऊपर लिखा था वही प्लस कर देना और आंसर रिटर्न कर देना भाई। समझ में आ गई? दोबारा समझाते हैं लॉजिक क्या हुआ था। मैंने क्या बोला, सबसे पहले आपको दो डबल एंडेड Queue तो चाहिए भाई। भैया क्यों चाहिए डबल एंडेड Queue? मैं तो नहीं बना रहा, क्यों भाई बताओ। मैंने बोला ताकि मैं मैक्सिमम एलिमेंट को और मिनिमम एलिमेंट को ट्रैक कर पाऊँ एक पर्टिकुलर के साइज विंडो के अंदर। जैसे मैंने सेकंड क्वेश्चन में किया था जहाँ मैंने निकाला था find first negative integer in window of size K. तो वाई वाला पार्ट क्लियर हो गया, क्यों चाहिए भाई? क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुझे ये मैक्सी डॉट फ्रंट और मिनी डॉट फ्रंट से अपना मैक्सिमम और मिनिमम एलिमेंट मिल जाए। मैक्सी डॉट फ्रंट जो है इंडेक्स दिखाता है बेसिकली, आपको यहाँ पे ऐसे एरे ऑफ ये लिखना पड़ेगा तो आपका मैक्सिमम एलिमेंट आ जाएगा। समझ गए, बात समझ गए आप, ये समझ गया हूँ मैं। उसके बाद क्या हुआ, मुझे हर विंडो को प्रोसेस करना है, हर विंडो को प्रोसेस करने आया, उसका आंसर निकाल लिया, प्लस कर लिया सम के अंदर। फिर जब मैं कोई नई विंडो में जाता हूँ तो एक रिमूवल होता है और एक एडिशन होता है, तो ये रिमूवल का लॉजिक लिख दिया, लिख दिया, और एडिशन होता है, एडिशन लॉजिक मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लिखा ही होगा शुरू में कहीं ना कहीं, तो उसको मैं यहाँ पे चिपका दूंगा। और जब बाहर आऊँगा तो लास्ट वाली विंडो प्रोसेस नहीं होगी, तो इसके लिए मैंने आंसर दोबारा लिख लिया, लिख लिया, आंसर भेज दिया वापस। तो इस प्रकार ये चीज़ें चल रही हैं, इसको एक बार कोड करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि मेरे पास एक एरे पड़ा हुआ है, इंट ARR ऑफ सेवन, क्या पड़ा है इसके अंदर, दो कॉमा माइनस पाँच comma minus one comma seven comma minus three comma minus one comma minus two, ऐसा, ठीक है। अब मैंने एक फंक्शन बना दिया सॉल्व नामक, जो कि इसको सॉल्व करेगा भाई। इसके अंदर मैंने एरे पास कर दिया और इसका साइज पास कर दिया, और ये मुझे एक आंसर रिटर्न कर देगा, उसका मैं प्रिंट करा दूंगा, ठीक है। मैं यहाँ पे फटाफट अपना सॉल्व फंक्शन लिख लेता हूँ, जहाँ पे मेरे पास एक एरे आ रहा है और उसका साइज आ रहा है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, पहले तो मुझे डबल एंडेड Queue चाहिए दो, और वो भी के साइज विंडो की। तो मैंने क्या बोला कि यार ऐसा करो, डबल एंडेड Queue बनाओ, डी क्यू यू ई इस टाइप की, मुझे इंट टाइप की चाहिए। इसका नाम क्या रखूँगा, एक का नाम मैक्सी रखूँगा, के साइज की चाहिए। फिर उसके बाद बोला एक और बनाओ, इसका नाम मिनी रखूँगा, के साइज़ की चाहिए। और मैंने बोला कि इंक्लूड भी करनी पड़ेगी Queue, तभी चलोगे, नहीं तो चल नहीं पाओगे। इतना काम हो गया आपका। अब हमने क्या बोला, अगला पार्ट के मुझे पास करना पड़ेगा यार, के पास करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर हम देखूँ तो के की वैल्यू क्या है, के की वैल्यू चार है, तो यहाँ के पास कर देते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब सबसे पहले एडिशन देखते हैं। पहला स्टेप क्या है, addition of first K size window, ठीक है। ये वाला पार्ट कर लेते हैं। हमने कहा for int I is equal to zero से लेके आई लेस देन के, इस केस में क्या करना पड़ेगा? सिंपल चीज़ है यार, एकदम सिंपल सी चीज़ है। आप सिर्फ वही एलिमेंट इसके अंदर डालेंगे जो कि ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा हो कि भाई डिक्रीजिंग ऑर्डर में जाना है इसमें और इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर जाना है, ठीक है। तो आपने क्या बोला, पहले एक लूप चला दिया आपने आ, आपके मैक्सी के लिए, वाइल मैक्सी डॉट बैक जो है, यानी ये ये वाला जो इंडेक्स है इसकी वैल्यू कैसे निकलेगी, यहाँ पे आपका ए आर आर लगा के, जब तक ये वैल्यू जो है आपके एरे की वैल्यू से छोटी है तब तक भाई पॉप मार देना, पॉप कर देना भाई, मैक्सी डॉट पॉप बैक, ठीक है। सेम चीज़ आपने लिखी कि वाइल आपका ए आर आर ऑफ मैक्सी की जगह मिनी डॉट बैक यहाँ पे greater than equal to A R R of I, तब इसमें पॉप मार देना भाई, मिनी डॉट पॉप बैक। यहाँ पर अपना पुश करते चलो कि भाई maxi dot push back I mini dot push back I, ठीक है। तो इन शॉर्ट आपने यहाँ पे एडिशन वाला लॉजिक लिख लिया, आपको थोड़ा बहुत समझ में आया कि ठीक है इस प्रकार करना है। एक गलती यहाँ पे ये है कि हो सकता है कि आपकी जो डब्ल्यू हंड्रेड के हो वो एम्प्टी हो और तब हम ये मेथड कॉल करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो एक चीज़ चेक करनी पड़ेगी, नॉट मैक्सी डॉट एम्प्टी, अगर एम्प्टी नहीं है तो ही मैं कंडीशन चेक करूँगा, नहीं तो वापस आ जाऊँगा। इसी प्रकार यहाँ पर भी not mini dot empty and and, ठीक है। तो इस प्रकार आपने addition of first K size window कर लिया। इसके बाद अगला स्टेप हमें क्या कहता है, अगला स्टेप कहता है कि भाई लूप में ट्रैवल करो, आके सारी विंडो को चेक करो। मतलब इंट आई को स्टार्ट किया हमने के से, आई लेस देन एन हो गया, आई प्लस प्लस हो गया। एक आंसर मैंने स्टार्टिंग बना रखा इसका नाम होगा answer is equal to zero. और मैंने क्या बोला कि जब भी मैं अंदर आऊँगा तो सबसे पहले आंसर निकालूंगा भाई, answer is equals to answer plus is equals to क्या होगा, A R R of maxi dot front plus A R R of mini dot front. तो मैक्सिमम वैल्यू मिनिमम वैल्यू आपने प्लस करवा ली अपने आंसर के अंदर, समझ गए। ये वाला काम आपने कर लिया। फिर आपने क्या बोला कि अगली विंडो में जाते हैं, नेक्स्ट विंडो में चलते हैं, नेक्स्ट विंडो में चलते हैं। नेक्स्ट विंडो में जाके आपने दो काम करने होते हैं, पहले तो रिमूवल करना होता है। तो हमने क्या बोला कि वाइल आई क्योंकि बड़ा होने वाला है minus maxi dot front is greater than equal to K, अगर ये ग्रेटर देन इक्वल टू के है तो सिंपल सी चीज़ है यार, आपको रिमूवल करना है। रिमूवल के आपने बोला मैक्सी डॉट पॉप फ्रंट, ठीक है। इसी को मैंने एक बार फिर दोबारा कॉपी पेस्ट कर दिया। रुको यहाँ पे मैक्सी डॉट फ्रंट चेक कर रहा हूँ, तो एक बार चेक करना कि आपका मैक्सी जो एम्प्टी ना हो, इस प्रकार। इसको आपने कॉपी कर लिया और यहाँ पेस्ट कर दिया। अब इसका पूरे कॉपी करो, आगे आओ, फिर दोबारा पेस्ट करो और इसको मिनी के लिए लिख लो, मिनी के लिए लिख लो। मैंने बोला जो भी चीज़ आप करोगे मैक्सी के लिए वो मिनी के लिए भी कर लेना, है ना? सेम चीज़ रहेगी। इसके बाद अगला लॉजिक क्या होगा? मैंने बोला एडिशन का लॉजिक है भाई इसके बाद। एडिशन का लॉजिक है। एडिशन लॉजिक मैंने क्या बोला था ऊपर वाली आप लिख चुके हो जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ लिखा तो हुआ यार। तो ये आपने एडिशन का लॉजिक भी उठाया और यहाँ पर चिपका दिया। ठीक है एडिशन भी कर लिया। फिर आप बाहर आओगे। बाहर आके आपने बोला make sure to consider last वाली विंडो लास्ट विंडो कर दिया। फिर लास्ट विंडो को कंसिडर कर लेते हैं। ऐसा नहीं कि आपको हमेशा लास्ट विंडो कंसिडर करनी है। आ, हम एक और तरीके से इस कोड को लिख सकते थे कि हम मान लेते हैं कि हमने पहली विंडो यहाँ पर अलग से कंसिडर कर ली ठीक है? पहली विंडो यहाँ पे अलग से कंसिडर कर ली और उसके बाद हम हमेशा नेक्स्ट विंडो पे जाते हैं और हमेशा अगले आइट्रेशन पे जाने से पहले हम यहाँ पे भी अपना आंसर निकाल लेते हैं। तो इस प्रकार हमें यहाँ पे कोड लिखने की नीड नहीं पड़ती ठीक है? बट अगर हम इस प्रकार चल रहे हैं तो हमें इस प्रकार यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि हमने यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया और यहाँ पर हम सेम चीज़ लास्ट विंडो के लिए रेप्लिकेट कर रहे हैं। समझ में आई? दो तरीके हैं। दो तरीके हैं। पहला तरीका, अगर आप यहाँ पर लिखते हैं सीधा तो आप लास्ट विंडो भी यहाँ पर कंसिडर करनी पड़ेगी, या फिर आप मान लो पहली विंडो खत्म होने के बाद ही यहाँ पर आंसर कैलकुलेट करते तो आपको ये आंसर जो है नीचे की तरफ़ शिफ्ट करना पड़ता। ठीक है? अगली विंडो बेसिकली अगली विंडो निकालने के बाद। बढ़िया। तो ये बात हमें समझ में आ रही है। और एक छोटी सी गलती दिखी मुझे यहाँ पे, ये जो ब्रैकेट है ये इस प्रकार होगा, ये गलत लिखा हुआ है, ठीक है, ये बताया क्यों तुम लोगों ने मुझे। तो फटाफट देखते हैं क्या हुआ, अब तक हमने क्या किया, अब तक हमने पहले केस विंडो हमने क्रिएट कर ली, उसके बाद हमने उसका आंसर निकाल लिया और फिर हमें बाकी सारी की सारी विंडोज़ को हम ट्रैक करते जा रहे हैं, राइट। हर एक विंडो को जब हम ट्रैक करते हैं, नई विंडो पे पहुंचते हैं तो एक रिमूवल होता है और एक एडिशन होता है, वो चीज़ हमने कर ली यहाँ पे, यहाँ पर भी सेम गलती करी हुई है, ठीक है। आंसर निकाल लिया, आंसर को रिटर्न कर देते हैं। इसका आंसर क्या आना चाहिए, आंसर इस केस में अठारह आना चाहिए। तो रन करते हैं और बारह आ रहा है, तो हमने कहीं ना कहीं छोटी सी मिस्टेक कर रखी होगी। एक बार हम टेस्ट केस मिला लेते हैं। दो माइनस पाँच, ओ सॉरी यहाँ पर माइनस पाँच नहीं है, सिर्फ पाँच है। इसको रन कर लेते हैं दोबारा, अठारह आ गया, बहुत बढ़िया। एक टेस्ट के नीचे भी दे रखा होगा, आई थिंक वो माइनस पाँच वाला नीचे से देखा होगा, नहीं ये भी पाँच ही है सेम, इसमें चौदह आ रहा है, ऐसा क्यों? दो पाँच माइनस एक सात माइनस तीन, ठीक है। तो हम अपने हिसाब से देख लेते हैं कि यहाँ पे आंसर अठारह क्यों आया, क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है मुझे इनके अंदर। तो मैं आपको फटाफट यहाँ पे दिखा देता हूँ आंसर अठारह आता है या नहीं आता है। हमारा जो इनपुट है वो है दो पाँच माइनस एक सात माइनस तीन माइनस एक दो। यहाँ पहली विंडो है ये, इसका आंसर क्या आएगा, मैक्सिमम है सात और मिनिमम है ये तो आंसर आ गया छः। फिर अगली विंडो ये है, इसमें मैक्सिमम क्या आ गया? सात, मिनिमम आ गया ये, आंसर आ गया चार। फिर अगली विंडो ये है, इसमें मैक्सिमम है सात, मिनिमम है, फिर दोबारा वही चार आ गया। फिर अगली विंडो है ये, इसके अंदर भी सेम मैक्सिमम है सात, मिनिमम है तीन, माइनस का, तो आंसर आ गया चार। तो क्या आंसर होगा? छः प्लस चार प्लस चार प्लस चार, that is अठारह। ठीक है, तो हमारा आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, एटीन ही आना चाहिए, एटीन ही आ रहा है। लॉजिक वाइज अगर ध्यान से देखें तो क्या हो रहा है, पहले हम पहली केसेस विंडो बनाते हैं और लेट से मैं चाहता हूँ कि भैया मुझे ये लास्ट विंडो वाली चीज़ जो आप कर कर रहे हो ना, मुझे समझ में नहीं आ रही। मैंने बोला ठीक है चलो भूल जाओ इसको, ऐसा कुछ है ही नहीं, भूल जाओ। तो मैंने आपको क्या बोला कि यार आपने पहले केसेस विंडो बना ली, बना ली केसेस विंडो, इस केसेस विंडो का आंसर निकाल लो, निकाल लिया, बहुत बढ़िया, इतना काम आपने कर लिया, बहुत बढ़िया। आंसर को शुरू में रखना पड़ेगा इसके ऊपर, ठीक है, आपने इसका आंसर निकाल लिया केसेस विंडो का। फिर मैंने क्या बोला, अब बाकी जो बचे रिमेनिंग विंडोज है ना, बाकी जो रिमेनिंग विंडोज है उनको प्रोसेस कर लो, रिमेनिंग विंडोज को प्रोसेस करो। उसके लिए हम क्या करेंगे, हम हमेशा आगे वाली विंडो पे जाते हैं, हमेशा आगे वाली विंडो पे जाते हैं, एक रिमूवल करते हैं और एक एडिशन करते हैं, ठीक है, इतना बात कर लिया और फिर हम आंसर निकाल लेंगे। आंसर निकाल लिया, बढ़िया, इतना ही करना है। दोबारा ट्राई कर लो रन करके एक बार, आंसर क्या आ रहा है, आंसर अठारह आ रहा है। तो ये एक और तरीका है इसको सॉल्व करने का, अगर आप लास्ट वाली विंडो नहीं समझ पा रहे तो आप इस प्रकार भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपने एक हार्ड लेवल क्वेश्चन, आपने एक हार्ड लेवल क्वेश्चन जस्ट अभी खत्म कर दिया। और मैं कहूँगा इसमें भी आप टाइम लगाएं क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये हो सकता है आपको दोबारा एक बार रिपीट करके देखनी पड़े, ठीक है। इन शॉर्ट मैंने बोला टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस सोल्यूशन की क्या है, ओ ऑफ एन है, ठीक है, ऑफ एन के अंदर हम इस सोल्यूशन को कंप्लीटली कर पा रहे हैं। उसके बाद स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, मैंने बोला एक बार फटाफट से इसका होमवर्क मिलो और देखो मुझे बताओ क्या है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने बहुत सारे क्वेश्चन किए यार, Queue को Reverse करने वाले बेसिक क्वेश्चन से लेके इस वाले हार्ड क्वेश्चन तक, circular tour वाली फेमस प्रॉब्लम तक, बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने इस वीडियो में किए हैं। और Queue की मैं यहाँ पर समाप्ति करता हूँ कि यार Queue में सिर्फ इतना ही हम करने वाले हैं, इससे ज़्यादा की आपको नीड नहीं पड़ेगी, आपको बस Love Babbar फोर फिफ्टी सर्च करना है अब, और आप इस वीडियो पर जाएंगे। इस वीडियो पर जाने के बाद पहले तो ऐड देख लेना, एल्गो एक्सपर्ट की ऐड आजकल बहुत आती है इस वीडियो के ऊपर, ऐड को देख लेना, स्किप कर लेना, अगर मन करता है यहाँ पे क्लिक कर लेना, पैसे मिल जाएंगे, मतलब मुझे आपको नहीं। तो यहाँ इस वीडियो में जाके आप इस शीट में जाएंगे, आपकी प्रैक्टिस के लिए बता रहा हूँ कि आपको क्या करना है। इस शीट में जाएंगे और यहाँ पे फटाफट जाके अपना स्टैक्स और क्यूज वाला सेक्शन पकड़ेंगे, कहाँ पर है, कहाँ पर है, कहाँ पर है। तो आप स्टैक्स और क्यूज वाले सेक्शन में आ गए। तो बहुत सारे क्वेश्चन हमने यहाँ से ऑलरेडी कर लिए हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कहाँ है हमारा क्वेश्चन जो हमने अभी किया, ये रहा, sum of min and max element of all subarray of size k, ये हमने जस्ट अभी कर लिया है ना। फिर circular tour वाला है वो हमने कर लिया, इंप्लीमेंटेशन सर्कुलर को ये भी हमने कर लिया, ठीक है। और Reverse अक्यूजिंग रिकर्जन ये भी कर लिया, interleave find the first circular tour ये भी कर लिया है ना। तो बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी इसमें हम कर चुके हैं, आपको बचे हुए क्वेश्चन खुद से करने हैं, खुद कंप्लीट करने हैं, आपकी स्टैक्स और क्यूज वाला पार्ट एकदम डन डन खत्म हो जाएगा। इसमें इनफिक्स पोस्टफिक्स वाला और evaluation of postfix expression वाला ये वाली चीज़ें मैंने नहीं की है जानबूझकर, या आप आराम से खुद करना, ठीक है। बहुत बहुत ही ज़्यादा बेसिक चीज़ें हैं, कुछ इसमें दिमाग लगाने की नीड नहीं है, आपके करिकुलम में भी आपको सिखाया गया होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।